नमस्कार, आपका Abhay Study में स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे GS सामान्य अध्ययन, जो कि ghatna chakra से होगा। यह 2022 का न्यू एडिशन का बुक है और इस बुक की खास बात यह है कि इसमें वन लाइनर दिए गए हैं सभी विषय के और यह काफ़ी महत्वपूर्ण है, ध्यान रखेंगे। इसमें तथ्यात्मक विषय जो दिए गए हैं, इसमें अध्ययनवार दिए गए हैं, जिसमें आपको भारतीय इतिहास, राज्य व्यवस्था, सामान्य भूगोल, कृषि, सामान्य विज्ञान, पर्यावरण, परिस्थितिकी। तो इसमें आज हम लोग पढ़ेंगे सामान्य विज्ञान में आपको भौतिक विज्ञान यानी कि physics पढ़ेंगे, जो कि प्रत्येक exam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसमें जो physics का है सभी चैप्टर, जो सभी चैप्टर है बारीकी ढंग से जो प्रश्न पूछे जाने योग्य हैं परीक्षा में, केवल उसी प्रश्नों का संकलन इसमें किया गया है और यह प्रत्येक exam के दृष्टिकोण से काफ़ी ही महत्वपूर्ण है। इस बात को आप ध्यान रख सकते हैं। यह रेलवे के exam के लिए तो यह बुक जो रामबाण है। तो आइए इसमें हम लोग देखते हैं पहला चैप्टर। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। निश्चित रूप से आप कमेंट कीजिएगा कि आपको यह भौतिक विज्ञान का वीडियो कैसा लगा। तो इसमें हम शुरुआत करते हैं और भौतिक विज्ञान में सबसे पहले हम इसमें पढ़ते हैं आधारभूत समझ विकसित करने के लिए मात्रक एवं इकाई। तो ध्यान दीजिए, बल, वेग, विद्युत धारा और कार्य में से मूल भौतिक राशि है। तो जो विद्युत धारा है ध्यान रखेंगे मूल भौतिक राशि है और इनकी संख्या कितनी होती है, सात होती है। शक्ति का मात्रक है तो शक्ति का मात्रक सभी जानते हैं वाट होता है। विद्युत शक्ति की इकाई है तो विद्युत शक्ति का इकाई भी वाट ही होता है। बल का मात्रक क्या होता है और न्यूटन होता है। बल का मात्रक न्यूटन। और सीजीएस पद्धति में बल का मात्रक क्या होता है तो डाइन होता है और एक डाइन बराबर कितना होता है तो दस पर घात पाँच न्यूटन होता है। अब नेक्स्ट देखते हैं कार्य का मात्रक, तो कार्य का मात्रक इसमें जूल होता है और आवृत्ति को मापा जाता है तो आवृत्ति को हर्ट्ज में मापा जाता है। एक ही वीडियो में सारे प्रश्नों को physics के समाप्त कर दिया जाएगा ताकि आपको पढ़ने में आसानी हो। चालक की वैद्युत प्रतिरोधकता की इकाई है तो ओम मीटर ध्यान रखेंगे। प्रकाश वर्ष इकाई मात्रक है तो दूरी का, और एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना होता है तो नौ दशमलव चार छः गुणे दस पर घात आपको पंद्रह मीटर होता है और इसी को किलोमीटर में बदलिएगा तो दस पर घात बारह किलोमीटर हो जाएगा। ये सारे डाटा यहाँ रहेगा। अब नेक्स्ट देखते हैं प्रकाश वर्ष है तो वह दूरी जो प्रकाश वर्ष एक वर्ष में तय करती है उसी को प्रकाश वर्ष कहते हैं। और प्र, प्रकाश की दूरी की चाल कितना होता है तो तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकेंड या कह सकते हैं तीन गुणे दस पर घात आठ किलोमीटर प्रति सेकेंड होता है। एक पारसेक तारों संबंधी दूरी मापने का मात्रक क्या है तो तीन दशमलव ध्यान रखेंगे तीन दशमलव जीरो आठ गुणे दस पर घात सोलह मीटर होता है एक पारसेक बराबर, या कह सकते हैं तीन दशमलव दो छः दो प्रकाश वर्ष होता है। दोनों डाटा को हंड्रेड परसेंट याद रखिएगा। यदि ज़्यादा डीप में पूछेगा तो इसे याद रखना है, क्योंकि लूसेंट में देखिएगा शुरुआती दौर में तो यही दिया है। ग्राउंड फीडर में, ग्राउंड फिगर में आप कह सकते हैं कि इतना होगा।
अब नेक्स्ट देखते हैं, पारसेक मात्रक है तो दूरी का मात्रक है। माप की वह इकाई जिसे जीरो दशमलव तीन नौ से गुणा करने पर इंच प्राप्त होगा, ध्यान रखेंगे सेंटीमीटर होगा। छः फीट लंबे व्यक्ति की ऊंचाई नैनोमीटर में व्यक्त की जाएगी तो एक सौ तिरासी गुणे दस पर घात सात नैनोमीटर में व्यक्त की जाएगी। यह लूसेंट में भी ऑब्जेक्टिव में दिया हुआ है प्रश्न, लास्ट में देखिएगा तो। अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें, यह बुक बार बार कह रहे हैं बहुत ही महत्वपूर्ण है रेलवे exam के लिए और प्रत्येक वनडे exam के लिए। एक नैनोमीटर होता है तो दस पर घात माइनस नौ मीटर या दस पर घात माइनस सात मीटर के बीच में होता है। मेगावाट बिजली के नापने की इकाई है जो उत्पादित की जाती है, ध्यान रखेंगे बिजली उत्पादित की जाती है किससे, नाभिकीय रिएक्टर से भी, विद्युत कोयला से भी। एम्पियर इकाई है तो विद्युत धारा मापने की एम्पियर इकाई है। प्रतिबल, बल, विकृति, दाब में से वह राशि जिसका कोई मात्रक नहीं है तो विकृति का कोई मात्रक नहीं होता है, तो बल, प्रतिबल और दाब का मात्रक होता है। अब नेक्स्ट देखिए, सुमेलित कीजिए तो भौतिक राशियां और इकाई दिया हुआ है। तो त्वरण का त्वरण का जो एसआई मात्रक है क्या होता है, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है। बल का क्या होता है, न्यूटन। कृत कार्य या ऊर्जा का क्या होता है, तो जूल होता है। आवेग, तो आवेग का न्यूटन सेकेंड होता है। द्रव्यमान का किलोग्राम होता है और दाब का पास्कल। सभी को याद रखना है क्योंकि exam में पूछ दिया जाता है, ऑप्शन देने के बाद आदमी भ्रम पैदा करने लगता है। सही सुमेलित है तो इकाई और प्रचाल। तो इसमें देखते हैं वाट का, तो वाट का जो मात्रक होता है शक्ति बटा में सामर्थ्य होता है। नॉट, नॉट बराबर समुद्री जहाज की गति मापी जाती है नॉट में। नॉटिकल मील, तो नॉटिकल मील जो होता है समुद्र में नौ संचालकों में प्रयुक्त दूरी की इकाई है और एक नॉटिकल मील बराबर कितना होता है, अठारह सौ बावन मीटर होता है। अगर किलोमीटर में बदलिएगा तो यहाँ पॉइंट बैठा दीजिएगा तो क्या हो जाएगा, किलोमीटर। और भूमि पे यदि मील बराबर कहा जाए तो मील में सोलह सौ आपको दस मीटर होता है। अगर यहाँ बैठा दीजिएगा तो एक दशमलव छः एक आपको क्या हो जाएगा, मीटर हो जाएगा। कैलोरी, कैलोरी उष्मा का प्रचाल है और वोल्ट विभवांतर होता है। अब नेक्स्ट देखते हैं इधर, सारे के सारे प्रश्न इसमें इंपॉर्टेंट हैं और परीक्षा में पूछे जाने योग्य हैं, ज़्यादा प्रश्न इसमें नहीं दिए गए हैं। उच्च वेग, तो उच्च वेग का क्या होता है, मैक होता है, ध्यान रखेंगे मैक, मैक बराबर क्या होता है, तो एक मैक बराबर होता है तीन सौ बत्तीस मीटर होता है। और इसमें चार मैक कहेगा तो इसमें चार का गुणा कर दीजिएगा, उतना मैक हो जाएगा। एंगस्ट्रम, तो एंगस्ट्रम बराबर होता है प्रकाश के तरंगदैर्ध्य की इकाई होता है एंगस्ट्रम, ध्यान रखेंगे। एक हॉर्स पावर बराबर होता है तो सात सौ छियालीस वाट, और जो इसकी खोज की थी आपको ध्यान रखेंगे जेम्स वाट ने की थी, इसी के नाम पर रखा गया है। जूल ऊर्जा से उसी तरह संबंधित है जैसे पास्कल तो दबाव से, यानी कि जूल ऊर्जा की क्या है, इकाई है, तो उसी तरह आपको ध्यान रखेंगे दबाव का, दाब का क्या होता है, पास्कल। एक माइक्रोन बराबर होता है तो एक बटा में एक हज़ार मिलीमीटर होता है, इसे ध्यान रखना है, कई exam में पूछ लिया गया है।
अब नेक्स्ट देखिए, एक माइक्रोन प्रदर्शित करता है दस पर घात माइनस छः मीटर से दस पर घात माइनस चार सेंटीमीटर की लंबाई। सुमेलित है तो ध्यान रखेंगे ध्वनि की प्रबलता की इकाई क्या होती है, डेसिबल, और पंचानवे डेसिबल से जो अधिक ध्वनि होता है व्यक्ति के लिए हानिकारक होता है। शक्ति की इकाई क्या है, अश्व शक्ति सात सौ छियालीस वाट जानते ही हैं। तापमाप की इकाई है तो सेल्सियस तापमाप की इकाई है। नौ संचालन में दूरी की इकाई है तो समुद्री मील होता है, अठारह सौ बावन मीटर तो आप जान ही गए हैं। कैलोरी, किलो कैलोरी, किलो जूल या वाट में से ऊष्मा की इकाई नहीं है तो ध्यान रखेंगे जो ऊष्मा की इकाई वाट नहीं है, तो कैलोरी, किलो कैलोरी और किलो जूल क्या है, ऊष्मा की इकाई है। इस तरह के प्रश्न देने का मुख्य उद्देश्य यही है कि अधिक से अधिक आपको जानकारी देना। सेंटीग्रेड, कैलोरी, अर्ग, जूल में से ऊष्मा की इकाई नहीं है तो सेंटीग्रेड क्या है, ऊष्मा की इकाई नहीं है, यह आप कह सकते हैं कि छोटी लंबाई का मात्रक हो सकता है। अब देखिए कैलोरी, अर्ग, जूल जो है ऊष्मा की इकाई है, ध्यान रखेंगे। एक किलोमीटर दूरी से तात्पर्य है एक हज़ार मीटर, सभी जानते हैं। एक पिकोग्राम बराबर होता है तो दस पर घात माइनस बारह ग्राम के बराबर होता है एक पिकोग्राम। दाब की इकाई है तो न्यूटन, न्यूटन या वर्ग मीटर क्या है, दाब की न्यूटन प्रति वर्ग मीटर दाब की इकाई है, ध्यान रखेंगे। दाब का मात्रक तो किलोग्राम बल प्रति वर्ग सेमी होता है, ध्यान रखेंगे किलोग्राम बल प्रति वर्ग सेमी होगा। एक किलोग्राम बल प्रति सेमी स्क्वायर दाब समतुल्य होता है तो एक बार के होता है, ध्यान रखेंगे। परिस्थितिकी दाब इकाई है तो बार का, परिस्थितिकी दाब किसकी इकाई है तो बार का। अब नेक्स्ट देखिए, बल, दाब, वेग, त्वरण में से अदिश राशि है तो अदिश राशि आपको दाब हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। उसके बाद बल, वेग, त्वरण क्या है, सदिश राशि है। तेल एक बैरल होता है तो लगभग एक सौ उनसठ लीटर होता है, ध्यान रखेंगे। एक बैरल में कितना होता है, एक सौ उनसठ लीटर। माइक्रोन, नैनोमीटर, एंगस्ट्रम तथा फर्मी, फर्मी को कहा जाता है फेमटोमीटर भी, में लंबाई की न्यूनतम इकाई है तो फर्मी फेमटोमीटर, यानी कि एक फर्मी बराबर होता है दस पर घात माइनस पंद्रह मीटर। एक फर्मी याद रखिएगा, कई एग्जाम में इसे पूछा गया है। सुमेलित है तो जल प्रवाह की दर जो मापी जाती है क्यूसेक में मापी जाती है। कंप्यूटर जो गति मापी जाती है कंप्यूटर की वो बाइट, बाइट में मापी जाती है। और भूकंप की तीव्रता का परिणाम यानी इकाई होता है रिक्टर। और सिस्मोग्राफ में क्या होता है इसका अध्ययन किया जाता है सिस्मोलॉजी में भूकंप का, और सिस्मोग्राफ पैमाना होता है इसका। दाब, दाब का इकाई क्या होता है, बार होता है। अब नेक्स्ट देखिए, क्यूसेक में मापा जाता है तो वही हो जाएगा जल का प्रवाह, जल का प्रवाह या बहाव वही बात है। नॉट, डॉब्सन, पॉइज, मैक्सवेल में वायुमंडल की ओजोन परत की मोटाई मापने वाली इकाई है, यानी ओ थ्री की मापने वाली इकाई है तो डॉब्सन। सड़ी मछली की तरह गंध आता है, सभी जानते हैं ओजोन परत से। अब नेक्स्ट देखिए, सभी के सभी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अब नेक्स्ट पर आ गया इसमें आपको मापक यंत्र एवं पैमाने जो कि परीक्षा में पूछे जाते हैं। सोनार प्रयोग में लाया जाता है तो नौ संचालकों द्वारा समुद्र में।
महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए प्रयोग किया जाता है। सोनार एक प्रकार का तरंग निकलता है जिससे वस्तु की स्थिति का पता चलता है। सोनार सोनार में हमें उपयोग करते हैं तो पराश्रव्य तरंगों का, इसी से वस्तु का पता लगाया जाता है। ध्वनि की तीव्रता को मापने वाला यंत्र है ऑडियोमीटर, ध्यान रखेंगे। बैरोमीटर, एनेमोमीटर, हाइड्रोमीटर तथा विंड वेन में से वायु की गति मापी जाती है तो एनीमोमीटर से वायु की गति मापी जाती है, ध्यान रखेंगे। और सबसे ज़्यादा जो पवन ऊर्जा है दक्षिण भारत में विकसित हुआ है, आप मूवी में भी देख सकते हैं। सुमेलित तो वो विद्युत धारा मापी जाती है एमीटर से, और क्षैतिज दूरियों, लंबवत उन्नयन एवं दिशाओं का मापन होता है टैकियोमीटर से, इसे ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्षैतिज दूरियों, लंबवत उन्नयनों एवं दिशाओं का माप होता है टैकियोमीटर में। पायरोमीटर प्रयोग किया जाता है तो उच्च ताप के मापन में, जैसे सूर्य का ताप मापने के लिए पायरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। और सूर्य का ताप कितना है, सतह का आपको हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, सतह का हो जाएगा 6000 डिग्री सेल्सियस और उसके सेंटर का यानी केंद्र का तापमान हो जाएगा 15 मिलियन सेंटीग्रेड हो जाएगा, ठीक है, इसे दोनों को ध्यान रखेंगे। ताप विद्युत तापमापी, विकिरण तापमापी, गैस तापमापी, द्रव तापमापी तापमापी में से पायरोमीटर कहा जाता है तो विकिरण तापमापी से, और सूर्य द्वारा जो ऊष्मा आती है पृथ्वी पर विकिरण के माध्यम से ही आती है। वह थर्मामीटर जो 2000 डिग्री सेल्सियस मापने हेतु उपयुक्त होता है वह है पूर्ण विकिरण पायरोमीटर। पायर पायर हीलियोमीटर का प्रयोग किया जाता है तो सोलर रेडिएशन को मापने के लिए, ध्यान रखेंगे, पायर हीलियोमीटर का प्रयोग किया जाता है। मैनोमीटर के द्वारा मा मैनोमीटर के द्वारा माप की जाती है तो गैसों की दाब की माप की जाती है, इसे ध्यान रखेंगे। एक एक प्रश्न इसमें इंपॉर्टेंट है। अब देखिए सुमेलित है तो उपकरण यंत्र और मापन की राशि। अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें तो हाइग्रोमीटर, तो सापेक्ष आर्द्रता जो वायुमंडल में मापा जाता है हाइग्रोमीटर से मापा जाता है, और भार जो होता है स्प्रिंग तुला से मापा जाता है, ध्यान रखेंगे हाइग्रोमीटर। और हाइड्रोमीटर से जो होता है अपेक्षित घनत्व मापा जाता है हाइड्रोमीटर से। हाइग्रोमीटर से आप अपेक्षिक, सापेक्षिक चाहे अपेक्षिक आर्द्रता मापा जाता है। सुमेलित है तो ओडोमीटर वाहनों के लिए पहियों द्वारा तय की गई दूरी मापने वाला यंत्र है ओडोमीटर। ओंडोमीटर, तो देखिए ओंडोमीटर और ओडोमीटर में बहुत कम का फर्क है, इसलिए ध्यान रखेंगे। ओंडोमीटर से होता है विद्युत चुंबकीय तरंगों की आवृत्ति मापने का यंत्र है ओंडोमीटर, और ओडोमीटर से वाहनों के पहियों द्वारा तय की गई दूरी मापी जाती है, जो कि आपको मोटरसाइकिल में, गाड़ी में, प्रत्येक चीज़ में लगा रहता है। वायुमंडलीय दाब को मापने में उपयोग किया जाता है बैरोमीटर का। साधारणतः बैरोमीटर में प्रयोग होता है पारे का, ध्यान रखेंगे, पारे आप चमकीला जो होता है ध्यान रखेंगे। और NCERT ध्यान रखेंगे, NCERT का जो सार संग्रह है महेश वर्णवाल जी का, प्रत्येक बुक को एक एक विषय का मास्टर वीडियो बना दिया गया है, चैनल पर उपलब्ध है, प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। वह बहुत ही काफ़ी उपयोगी साबित होगी आपके लिए। बहुत कम समय में उसको मास्टर वीडियो एक एक विषय का अलग अलग बनाया गया है, चाहे वो physics हो, केमिस्ट्री हो, बायोलॉजी हो, हिस्ट्री हो। दूध का अपेक्षित घनत्व ज्ञात किया जाता है लैक्टोमीटर से।
वायु की आर्द्रता मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है हाइग्रोमीटर, ध्यान रखेंगे हाइग्रोमीटर। थर्मोरेसिस्टी, थर्मोरेसिस्टर एक उपकरण है जो कार्य करता है इलेक्ट्रॉनिक थर्मामीटर की भांति, ध्यान रखेंगे थर्मोरेसिस्टर एक उपकरण है जो कार्य करता है इलेक्ट्रॉनिक थर्मामीटर की भांति। सही सुमेलित है तो स्टेथोस्कोप हृदय की ध्वनि सुनने के लिए डॉक्टरों द्वारा प्रयोग की जाती है। आप देखे होंगे जो गले में मतलब गर्दन पर लटकाए हुए रहते हैं। स्फिग्नोमैनोमीटर रक्तचाप मापने के लिए प्रयोग किया जाता है स्फिग्नोमीटर का। कैरेटोमीटर, तो कैरेटोमीटर सोने की शुद्धता पता लगाने के लिए किया जाता है और 24 कैरेट का सोना क्या होता है, शुद्ध होता है। लक्स मीटर प्रकाश की तीव्रता मापने की लक्स मीटर से प्रयोग किया जाता है। रक्तदाब नापने का यंत्र का नाम है तो स्फिग्नोमैनोमीटर रक्तदाब मापने का यंत्र है। रडार उपयोग में आता है तो रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की स्थिति ज्ञात करने में, जैसे जहाज से फाइटर प्लेन से ज्ञात किया जाता है। रडार का फुल फॉर्म क्या होता है, रेडियो डिटेक्शन एंड रेजिंग होता है, ध्यान रखिएगा इसके भी। अब नेक्स्ट देखते हैं, सभी के सभी प्रश्न इसमें बहुत ही उपयोगी साबित होंगे exam के लिए आपके। हिमनदी की चाल, हिमनदी की चाल, जनसंख्या वृद्धि, भूकंप की तीव्रता, पृथ्वी के अंदर का तापमान में से रिक्टर पैमाने में मापी जाती है तो भूकंप की तीव्रता। भूकंप जानते ही आप तीन प्रकार का होता है, पी एस एल होता है, प्राइमरी यानी कि प्राथमिक तरंग आठ किलोमीटर प्रति सेकंड होता है, इसका चार किलोमीटर प्रति सेकंड होता है। और लो वेव्स जो कि सबसे विनाशकारी होता है, इसका होता है आपको एक दशमलव डेढ़ किलोमीटर से तीन किलोमीटर इसका चाल होता है प्रति सेकंड, सबसे विनाशकारी यही होता है, सतही तरंग भी इसे कहा जाता है। रिक्टर पैमाने में मापने के लिए प्रयोग होता है तो भूकंपीय लहरों वहीं पी एस एल भी को मापा जाता है। अब नेक्स्ट देखिए सेल्सियस, सेल्सियस का जो कि मात्रक ताप मापा जाता है सेल्सियस में, विद्युत किलो किलोवाट आवर में, और रक्त जो होता है आर एच गुणक होता है, ध्यान रखेंगे आर एच गुणक होता है रक्त का। और आर एच का निर्धारण किसने किया, सोरेनसन ने किया था, जानते हैं आर एच फैक्टर का। और भूकंप, भूकंप रिक्टर पैमाना पर मापा जाता है। ताप का वह पैमाना जिसमें ऋणात्मक मान नहीं होता है तो केल्विन में ऋणात्मक मान नहीं होता है, ध्यान रखेंगे। और केल्विन में डिग्री का भी प्रयोग नहीं किया जाता है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा क्योंकि लूसेंट में इस बात को दिया हुआ है। भूकंप मापी यंत्र है तो सिस्मोग्राफ, सिस्मोग्राफ रिकॉर्ड करता है तो भूचाल को सिस्मोग्राफ रिकॉर्ड करता है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए सुमेलित है, ध्यान रखेंगे। तो अल्टीमीटर से ऊंचाई मापी जाती है। ओम जो होता है प्रतिरोध का मात्रक होता है और ऊंचाई का मात्रक क्या होता है, अल्टीमीटर में ही मापी जाती है। फैदोमीटर तो समुद्र की गहराई मापी जाती है फैदोमीटर, और सबसे समुद्र गहरा कहाँ है तो ध्यान रखेंगे मेरियाना ट्रेंच है और ग्यारह हज़ार तैंतीस मीटर है, इसे चैलेंजर गर्त भी कहा जाता है, प्रशांत महासागर का है।
अल्टीमीटर से तो ऊंचाई मापी जाती है, ध्यान रखेंगे, दोनों एक ही बात है, देख लीजिए यहाँ। सुमेलित है तो बैरोग्राफ से वायुमंडलीय दाब मापा जाता है, मैनोमीटर से गैसों का दाब मापा जाता है, ध्यान रखेंगे गैसों का दाब मापा जाता है मैनोमीटर से। कार्बोरेटर से आंतरिक दहन इंजन माप होता है, यानी कि जो इसमें पेट्रोल मिलाने की जो क्षमता होती है उसी का। कार्डियोग्राम से हृदय की गति और सिस्मोमीटर से, सिस्मोमीटर भूकंप की तीव्रता ज्ञात की जाती है सिस्मोमीटर से। फोनोमीटर का उपयोग किया जाता है ध्वनि की तीव्रता एवं स्पंदन आवृत्ति के मापने में फोनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। झूठ का पता लगाने वाला यंत्र है पॉलीग्राफ को, ध्यान रखेंगे सामान्य लोगों पर यह प्रयोग नहीं किया जाता है, इसके लिए कमेटी आयोग जब सिफारिश करती है तभी होता है। नेक्स्ट देखिए, ऊर्ध्वाधर तल एवं क्षैतिज तल में कोणीय दूरी को मापने में प्रयुक्त होने वाला यंत्र है तो थियोडोलाइट, ध्यान रखेंगे। यांत्रिकी अब देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसमें आपको द्रव्यमान, बल, त्वरण, कार्य, ऊर्जा, संवेग, गति के बारे में हम लोग देखेंगे प्रश्न। साधारण यंत्र किसी व्यक्ति की सहायता करता है, कम बल का प्रयोग करके भी उतना ही मात्रा में काम करने के लिए, जैसे मान लीजिए साइकिल, मोटरसाइकिल, यह सब क्या है, और उसके बाद बैलगाड़ी, ये सब, चिमटा, हथौड़ी, पिलास, ये सब यंत्र ही हैं, काम करते हैं, मनुष्य की सहायता करते हैं। एक व्यक्ति एक संवेदनशील तराजू पर खड़ा है, यदि वह गहरा सांस अंदर लेता है तो तराजू की रीडिंग क्या होगी, बढ़ेगी। तराजू की रीडिंग क्या होगी, बढ़ेगी, यानी कि इस तरह से नीचे आएगी। प्रक्षालन वॉशिंग, प्रक्षालन के साथ वॉशिंग मशीन की कार्य प्रणाली सिद्धांत है तो अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर कार्य करता है आपको वॉशिंग मशीन। विस्थापन, वेग, बल, आयतन में से सदिश राशि नहीं है तो ध्यान रखेंगे जो आयतन है सदिश राशि नहीं है, वेग, बल और विस्थापन क्या है, सदिश राशि है। अब नेक्स्ट देखिए, समय, चाल, विस्थापन तथा दूरी में से सदिश राशि है तो विस्थापन जो है ध्यान रखेंगे सदिश राशि है। संवेग, दाब, ऊर्जा, कार्य में से सदिश राशि, तो संवेग जो ध्यान रखेंगे इसमें आपको सदिश राशि है। अब नेक्स्ट देखते हैं, पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात में जो भौतिक राशि प्राप्त की जाती है वह है द्रव्यमान। बल गुणनफल है तो द्रव्यमान और त्वरण का बल गुणनफल है। यदि किसी घन के आयतन और पृष्ठ क्षेत्रफल को निरूपित करने वाली संख्याएं समान हो तो उस घन के किनारे की लंबाई माप इकाई में क्या होगी, तो छः होगी। ऊर्जा संरक्षण का आशय है कि ऊर्जा का न तो सृजन हो सकता है और न ही विनाश। ऊर्जा एक रूप से दूसरे रूप में क्या हो जाती है, रूपांतरित हो जाती है। अब नेक्स्ट देखिए, हवाओं की ऊर्जा होती है तो जो हवाओं की ऊर्जा होती है केवल गतिज ऊर्जा हवाओं में होती है। वायु शक्ति यानी विंड पावर में ऊर्जा को जो रूप में, जो रूप विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होता है वह है गतिज ऊर्जा। इस तरह से आप देखे होंगे टरबाइन लगा होता है यहाँ और इसको नचा के विद्युत ऊर्जा उत्पन्न किया जाता है।
न्यूटन के गति के प्रथम नियम को कहा जाता है जड़त्व का नियम, और जड़त्व का नियम किसने दिया था? ध्यान रखिएगा, ये कई, कई बार प्रश्न पूछा गया है, गैलीलियो ने दिया था। एक ट्रेन जैसे ही चलना आरंभ करती है उसमें बैठे हुए यात्री सिर पीछे की ओर झुक जाता है, इसका कारण है जड़त्व ही कारण है, स्थिरता न्यूटन के प्रथम नियम से ही होती है। प्रत्येक क्रिया के लिए एक समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है, यह दिया था, यह नियम किसने दिया था? न्यूटन ने दिया था, सर आइजक न्यूटन। और यह जो नियम दिए थे कहाँ दिए थे? तो प्रिंसिपिया बुक है जो कि विश्व के बड़े ग्रंथों में इसको शामिल किया गया, प्रिंसिपिया को, प्रिंसिपिया को ध्यान रखिएगा, न्यूटन की बुक है। यह प्रकाशित हुआ था आपको सोलह सौ सतासी में, ध्यान रखेंगे। कथन और कारण, तो यह प्रश्न काफ़ी बड़े एग्जाम में पूछे जाते रहे हैं, I S P C S हो चाहे निम्न स्तरीय एग्जाम हो, उसमें भी हार्ड बनाने के लिए प्रश्नों को। एक पूर्णतः घर्षणहीन पृष्ठ पर खड़ा एक व्यक्ति सीटी बजाने से अप, अपने को गति में ला सकता है, ठीक है। कारण, यदि किसी यंत्र पर कोई बाह्य बल क्रियाशील नहीं हो तो इसका संवेग एच परिवर्तन नहीं होगा। तो ए और आर दोनों सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है, ध्यान रखेंगे, दोनों सही है लेकिन व्याख्या एक दूसरे का नहीं करता है, दोनों अलग अलग बात है। सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है क्योंकि बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है। भरी हुई गाड़ी को चलाने में उसमें चलायमान रखने के लिए आवश्यक ताकत की अपेक्षाकृत अधिक ताकत से धक्का देना पड़ता है क्योंकि एक बार गाड़ी चलने के बाद घर्षण कम हो जाता है। एक मनुष्य स्थिर नाव से पाँच मिनट प्रति सेकंड की चाल से कूदा और नाव जीरो दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड की चाल से खिसका तो नाव का द्रव्यमान मनुष्य के द्रव्यमान का है दस गुना, यानी कि दस गुना क्या है, नाव का द्रव्यमान है। नेक्स्ट देखिए, एक ट्रक, एक कार, एक मोटरसाइकिल की गतिज ऊर्जाएं समान है। यदि समान अवरोधक बल लगाए जाएं तो वे क्रमशः एक्स वाई जेड दूरी पर रुके तो ध्यान रखेंगे इसमें आपको माइनस एक्स बराबर वाई बराबर जेड होगा। एक व्यक्ति कार में जो विराम में बैठा है, सड़क से कार के चार पहियों में प्रत्येक पर प्रतिक्रिया आर है। जब कार सीधी समतल सड़क पर चलेगी तो अग्र पहियों में प्रत्येक प्रत्येक पर प्रतिक्रिया होगी तो आर से क्या होगी, कम ही होगी। दो समान द्रव्यमान की वस्तुओं की गतिज ऊर्जाओं का अनुपात चार अनुपात नौ है तो उनके वेगों का अनुपात क्या होगा, तो दो अनुपात तीन होगा, यानी किसी को अंडर रूट करने के बाद इतना प्राप्त होगा। नेक्स्ट देखते हैं, तेल से अंशतः भरा हुआ तेल एक टैंकर समतल सड़क पर आगे की ओर एक समान त्वरण से जा रहा है तो तेल का मुक्त पृष्ठ होगा तो क्षैतिज से क्षैतिज से इस प्रकार आनत होगा कि वह पिछले सिरे पर अधिक गहराई होगी। अब नेक्स्ट देखिए, इसमें लो लेवल से हार्ड लेवल तक के प्रश्न सम्मिलित किए गए हैं जो exam के लिए महत्वपूर्ण हैं।
निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो एक तीक्ष्ण वृत्ताकार पथ पथ पर तीव्र गति से जाता हुआ चार पहियों वाला वाहन, ध्यान रखेंगे, बाहरी पहियों पर पलटेगा। यानी इस तरह के कहने का मतलब होगा कि इस तरह से क्या है, वृत्ताकार पथ है, वृत्ताकार हो गया तो जो पहिया होगा बाहरी की तरफ पलटेगा, गाड़ी जो होगा आपको गाड़ी कहाँ पलटेगा, बाहर की तरफ पलटेगा, फिर उसके बाद बाहर की तरफ फिसलेगा और बाहर की तरफ ही फिसलेगा। अब नेक्स्ट देखिए, साइकिल और कारों में बॉल बेरिंग का प्रयोग होता है क्योंकि पहिया और धुरी के बीच संस्पर्श का प्रभाव क्षेत्र घट जाता है। त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र है, आप इसे हंड्रेड परसेंट ध्यान रखेंगे, आए दिन एग्जाम में पूछा जाता है। तो ए बराबर भी माइनस you बटा टी होता है त्वरण का सूत्र, हंड्रेड परसेंट आप ध्यान रखेंगे। अब देखते हैं गुरुत्व के अधीन गति, अगला चैप्टर है आपको। तो वह वैज्ञानिक जिसने न्यूटन से पूर्व ही बता दिया था कि सभी वस्तुएं पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षित होती है, ब्रह्मगुप्त भारतीय वैज्ञानिक थे और यह गुप्त काल में यह विद्वान थे। गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत दिया सर आइजक न्यूटन ने प्रिंसिपिया बुक में। गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किया न्यूटन ने। अंतरिक्ष यात्री निर्वात में सीधे खड़े नहीं रह सकते क्योंकि वहाँ गुरुत्व नहीं होता है, ध्यान रखेंगे वहाँ गुरुत्व नहीं होता है। नेक्स्ट देखते हैं, अंतरिक्ष यान जो चक्कर लगा रहा है से एक सेब छोड़ा जाता है तो वह अंतरिक्ष यान के साथ साथ उसी गति में गतिमान रहेगा क्योंकि वहाँ कोई गुरुत्वाकर्षण नहीं है और सब सभी का वेग क्या होगा, समान ही होगा। पीसा की झुकी हुई मीनार गिर गिर नहीं जाती क्योंकि गुरुत्व केंद्र से जाने वाली ऊर्ध्वाधर लाइन रेखा तल के अंदर रहती है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस बात को ध्यान रखेंगे। यदि पृथ्वी और सूर्य की दूरी जो है उसके स्थान पर दोगुनी होती है तो सूर्य द्वारा पृथ्वी पर गुरुत्वाकर्षण बल जो पड़ता है वह होता है, तो अब जितना है उसका चौथा भाग होगा। नेक्स्ट देखिए, जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार होता है अपरिवर्तित होता है। लकड़ी, लोहे, मोम के समान आकार के टुकड़ों को समान ऊंचाई से पृथ्वी पर गिरा गिराया जाता है। जो टुकड़ा सर्वप्रथम पृथ्वी की सतह पर पहुंचेगा वह है सभी साथ साथ पहुंचेंगे, ध्यान रखेंगे सभी साथ साथ पहुंचेंगे। हवा में लोहे और लकड़ी की समान भार की गेंद को समान ऊंचाई से गिराने पर लकड़ी की गेंद बाद में गिरेगी। देखिए हवा में लोहे और लकड़ी, कहने का मतलब यहाँ हवा है, यहाँ लकड़ी हो गया, हम लोग गिराइएगा तो हवा क्या करेगा, विरोध करेगा, किसका, लकड़ी का, और लोहा में वजन ज़्यादा है यानी तो ये पहले गिरेगा। यदि जब यहाँ निर्वात होगा, हवा नहीं होगा तो दोनों क्या होगा, भूमि पर समान या कहीं भी होगा तो समान गिरेगा, ध्यान रखेंगे जब वहाँ कोई वायु नहीं होगा, निर्वात होगा तो। दो गेंदें ए तथा बी क्रमशः 10 किलोग्राम और 1 किलोग्राम की है, उन्हें 20 मीटर की ऊंचाई से एक साथ गिराया जाता है तो ध्यान रखेंगे भूमि पर दोनों गेंदें ए और बी एक साथ पहुंचेगी, वजन से कोई फर्क नहीं पड़ता है।
कथन कारण, चंद्रमा पर मानव का वजन पृथ्वी की तुलना में एक बटा छः रहता है। चंद्रमा पर पृथ्वी की तरह गुरुत्वाकर्षण नहीं है। कथन सही है परंतु कारण गलत है। चंद्रमा पृथ्वी की तरह गुरुत्वाकर्षण नहीं है, ध्यान रखें, कथन सही है परंतु कारण गलत है। वहाँ भी गुरुत्वाकर्षण है लेकिन पृथ्वी से कम है। कहने का तात्पर्य, यदि पृथ्वी पर वजन किसी व्यक्ति का साठ किलो होगा तो चंद्रमा पर उस व्यक्ति का वजन कितना होगा, दस किलो होगा, क्योंकि एक बटा छः होता है वहाँ गुरुत्वाकर्षण। अब देखते हैं, किसी पिंड का भार ध्रुवों पर सर्वाधिक होता है। ध्यान रखेंगे, ध्रुवों का तात्पर्य होता है यहाँ और यहाँ नब्बे डिग्री, नब्बे डिग्री ध्रुव है, यह विषुवत रेखा है और विषुवत रेखा पर न्यूनतम होता है। यह जो जीरो डिग्री अक्षांश से भूमध्य रेखा है, विषुवत रेखा, यहाँ पर क्या होता है, कम होता है। नेक्स्ट देखते हैं, मानव शरीर का भार होता है ध्रुवों पर अधिकतम होता है। देखिए ध्रुवों पर क्या होता है, अधिकतम होता है। वायु, जल, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन में से एक पिंड का अधिकतम भार जिसमें होगा वह है, तो हाइड्रोजन क्या होगा। गुरुत्व के अधीन विरामावस्था में मुक्त रूप से गिरने वाले किसी कण के मामले में समय टी, विस्थापन डी का विवरण प्रदर्शित करने वाला रेखा चित्र होगा, तो डी ऊर्ध्वाधर की तरह ऊपर होगा और यह क्षैतिज होगा, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं टी, एक चिकना आनत तल क्षैतिज के साथ थीटा का कोण आनत है, जैसा कि दी गई आकृति में दिखाया गया है। एक पिंड विरामावस्था से प्रारंभ कर आनत पृष्ठ से नीचे की ओर फिसलता है तो अधस्थल पिंड को पहुंचाने में लगा समय होगा, तो होगा, ध्यान रखेंगे, एक बटा sine theta into under root two H बटा में जी होगा, ध्यान रखेंगे इसे। अब नेक्स्ट देखिए, एक ऊंची इमारत से एक गेंद 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर के समान त्वरण के साथ गिराई जाती है, तो तीन सेकंड बाद उसका वेग होगा, तो तीन सेकंड बाद उसका वेग होगा, ध्यान रखेंगे, उनतीस दशमलव चार मीटर प्रति सेकेंड, यानी इसमें तीन को गुणा करेंगे तो इतना ही आ जाएगा, नौ तिरी सत्ताईस और तिरी के चौबीस। अब देखते हैं, यदि पृथ्वी पर द्रव्यमान वहीं रहे, त्रिज्या एक परसेंट से कम हो जाए, तब पृथ्वी के तल पर जी का मान क्या होगा, दो परसेंट क्या होगा, बढ़ जाएगा। विनाशकारी भूकंप के गुरुत्व के कारण त्वरण है, तो ध्यान रखेंगे 980 सेंटीमीटर सेमी प्रति सेंटीमीटर होगा, सेमी प्रति सेंटीमीटर का ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, एक वस्तु का पृथ्वी पर द्रव्यमान 100 किलोग्राम है, तो गुरुत्व जनित त्वरण यानी कि जी ग्रेविटी 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर है, तो अगर चंद्रमा पर गुरुत्व जनित त्वरण जी ई सिक्स है तो चंद्रमा पर वस्तु का द्रव्यमान होगा, तो ध्यान रखेंगे 100 किलोग्राम ही होगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है, क्योंकि यह पृथ्वी का है और यह चंद्रमा का है, तो दोनों क्या हो जाएगा, आपको बराबर ही हो जाएगा।
भारहीनता होती है गुरुत्वाकर्षण की शून्य स्थिति में, नहीं गुरुत्वाकर्षण नहीं रहेगा तो भारहीनता की स्थिति महसूस होगी। पृथ्वी अपने कक्ष में लगभग 44 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से घूमती है। इस तेज गति को हम अनुभव नहीं करते हैं क्योंकि अपने कक्ष में पृथ्वी की गति की अपेक्षा हमारी गति क्या है, शून्य है। यदि पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अचानक लुप्त हो जाता है तो वस्तु का भार शून्य हो जाएगा, परंतु द्रव्यमान क्या होगा, वहीं रहेगा। अब नेक्स्ट देखिए, अब नेक्स्ट देखते हैं, अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें देखिए तो ध्यान रखेंगे भारहीनता की स्थिति होती है तो जो भारहीनता की स्थिति होती है ध्यान रखिए गुरुत्वाकर्षण के शून्य स्थिति में। और पृथ्वी अपने कक्ष में लगभग 4400 किलोमीटर प्रति, प्रति घंटा की गति से घूमती है। इस तेज गति को हम अनुभव नहीं करते हैं क्योंकि अपने अपने कक्ष में पृथ्वी की गति अपेक्षा हमारी गति क्या होती है, शून्य होती है। यदि पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अचानक लुप्त हो जाए तो वस्तु का भार शून्य हो जाएगा, परंतु द्रव्यमान वही रहेगा। अब इसमें देख लीजिए फिर से, क्योंकि इम्पोर्टेंट है, अगर दो बार भी देख लेते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा कर रहा कृत्रिम उपग्रह इसलिए पृथ्वी पर नीचे नहीं गिरता क्योंकि पृथ्वी का आकर्षण उसकी गति के लिए आवश्यक त्वरण प्रदान करता है। एक भू उपग्रह अपने कक्ष में निरंतर गति करता है, यदि अभिकेंद्र बल के प्रभाव से होता है तो प्राप्त होता है तो पृथ्वी द्वारा उपग्रह पर लगने वाले गुरुत्वाकर्षण बल से। और उपग्रह की जो ऊंचाई होती है पृथ्वी से कितना होती है जानते ही हैं, छत्तीस हज़ार किलोमीटर होती है। कृत्रिम उपग्रह पृथ्वी से सुस्पष्टता से ट्रैक किया जा सकता है डॉपलर प्रभाव के वजह से। डॉपलर प्रभाव क्या होता है कि ध्वनि से संबंधित होता है कि जैसे यहाँ कोई व्यक्ति खड़ा है, स्टेशन है, ट्रेन आती है और ट्रेन पुनः जाती है, तो इसके ध्वनि के जो उतराव चढ़ाव में होता है कमी, उसी को क्या बोलते हैं, डॉपलर प्रभाव। नेक्स्ट देखिए, अपने कक्ष में एक उपग्रह पृथ्वी के चक्कर लगाता रहता है, वह ऐसा करता है तो केंद्रा केंद्राभिमुखी बल यानी अभिकेंद्रण बल के कारण। प्रकृति के ज्ञात बलों को चार वर्गों में विभाजित किया जा सकता है, जैसे कि गुरुत्व, विद्युत चुंबकीय, दुर्बल नाभिकीय बल और प्रबल नाभिकीय बल। चारों में से सबसे प्रबल है तो आप जानते ही हैं सबसे प्रबल क्या है, प्रबल नाभिकीय बल है। अब नेक्स्ट देखिए, सारे के सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं और परीक्षा में कभी भी पूछा जा सकता है। किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार अधिक मालूम पड़ेगा तो जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर जा रही हो, सभी जानते हैं। लोलक की कालावधि होती है तो लंबाई के ऊपर निर्भर करती है और इसका जो समय होता है दो सेकंड होता है। लोलक घड़ियाँ गर्मियों में सुस्त हो जाती है क्योंकि लोलक की लंबाई बढ़ जाती है। एक लड़की झूले पर बैठी स्थिति में झूला झूल रही है, उस लड़की के खड़े हो जाने पर प्रदोल आवर्तकाल क्या होगा, कम हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक सामान्य दोलक का दोहन चल रहा है, ऐसे में तो ऐसे में ध्यान रखना है, जब गोला माध्य स्थान से गुजरता है तब त्वरण क्या होगा, शून्य होगा। यानी कि गोला यहाँ से यहाँ जा रहा है तो माध्य का मतलब यहाँ होगा तो यहाँ क्या होगा, शून्य होगा। अब उसके बाद आवर्त, हर आवर्तन में गोलक दो बार किसी एक निर्दिष्ट वेग को प्राप्त करता है, यह भी सही है। और उसके बाद सामान्य दोलक का दोलन आयाम समय के साथ साथ कम होता जाता है, यह भी सही है। तो इस तरह से एक दो चार सही है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, पेंडुलम घड़ी तीव्र गति से चल सकती है तो शीतकाल में, क्योंकि शीतकाल में क्या होगा, लंबाई हल्का छोटा हो जाएगा। पृथ्वी का पलायन वेग होता है तो ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पृथ्वी का पलायन वेग होता है। और चंद्रमा का पलायन वेग कितना होता है, तो चंद्रमा का पलायन वेग होता है, ध्यान रखेंगे, दो दशमलव तीन सात किलोमीटर प्रति सेकेंड होता है। सूर्य का पलायन वेग कितना होता है, तो सूर्य का पलायन वेग आपको बयालीस किलोमीटर प्रति सेकेंड होता है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, अगर किसी वस्तु को आठ किलोमीटर प्रति सेकेंड की वेग से अंतरिक्ष में फेंका जाए तो वह पृथ्वी पर वापस आ गिरेगी, क्योंकि उसे इतना स्पीड से फेंकना होगा तब पृथ्वी से वह बाहर जाएगी। चंद्रमा पर वायुमंडलीय नहीं होने का कारण क्या है, तो इस पर गैस अणुओं का पलायन वेग उसके वर्ग माध्य मूल के वेग से कम होता है, इसे ध्यान रखेंगे, कई एग्जाम में इसे पूछा गया है। अब नेक्स्ट देखते हैं स्थूल पदार्थों के गुण। स्थूल पदार्थों के गुण तो वर्षा की बूंद की गोलाकार आकृति के कारण है पृष्ठीय तनाव, सभी जानते हैं। द्रव बूंद की संकुचित होकर न्यूनतम क्षेत्र घेरने की प्रवृत्ति का कारण क्या होता है, तो पृष्ठीय तनाव ही होता है। पृष्ठीय तनाव का मतलब होता है कम से कम क्षेत्रफल घेरना ही। नैनो द्रव्य का सर्वाधिक महत्वपूर्ण गुण क्या है, तो घर्षण है, ध्यान रखिए घर्षण। अब नेक्स्ट देखते हैं आपको, अब नेक्स्ट देखिए इसमें तेल जल के तल पर फैल जाता है क्योंकि तेल का तल यानी पृष्ठ तनाव पानी से क्या होता है, कम है। मिट्टी का तेल पानी के ऊपर इसलिए तैरता है क्योंकि उसका घनत्व पानी के घनत्व से कम होता है, ध्यान रखेंगे घनत्व का ही मामला है तैरने का। साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है, सभी जानते हैं। यदि साबुन के दो भिन्न व्यास के बुलबुलों को एक नली के द्वारा एक दूसरे के संपर्क में लाया जाता है तो छोटा बुलबुला और छोटा और बड़ा बुलबुला और बड़ा हो जाएगा, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, जब किसी साबुन के बुलबुले को आवेशित किया जाता है तो बुलबुले की त्रिज्या क्या होगी, बढ़ जाएगी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, अब नेक्स्ट देखिए, तो एक ही पदार्थ से बने तार, चार तार जिसकी बीमाएं दी गई है अलग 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 बार एक ही बार से एक ही भार से खींचे जाते हैं तो अधिकतम धैर्य वृद्धि होगी। तो जिस तार की लंबाई अधिक एवं व्यास कम होगा, धैर्य वृद्धि लंबाई के समानुपाती और व्यास के वर्ग के बीच समानुपाती होगा, इस बात को आप ध्यान रखेंगे।
अब नेक्स्ट देखते हैं, इस तरह के प्रश्न बड़े-बड़े एग्जामों में पूछे जाते रहे हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो यदि केशिकत्व की परिघटना नहीं होती तो नहीं होती तो क्या होता? तो किरोसिन दीप के ऊपर उपयोग मुश्किल हो जाता है, यानी किरोसिन का हम लैंप में प्रयोग करते हैं तो वह क्या हो जाता, मुश्किल हो जाता। ध्यान रखेंगे, तेल बत्ती के ऊपर नहीं चढ़ पाता। अब देखिए उसके बाद कह रहा है स्याही सोख पत्र काम करने में विफल हो जाता और बड़े पेड़ जिनके हम अपने चारों ओर देखते हैं पृथ्वी पर नहीं उगते, क्योंकि वो जो जल का माध्यम है जाइलम के माध्यम से तो होता है, लेकिन वह केशिकत्व क्रिया ही उसमें काम करती है। अब नेक्स्ट देखते हैं, केशिकत्व एकमात्र कारण नहीं है, तो पौधों की जड़ों से जल के इसके पर्ण समूह की ओर बढ़ने के लिए और इसके लिए केशिकत्व के अतिरिक्त प्रस्वेदन, ससंजन आदि भी उत्तरदायी हैं। ध्यान रखें केशिकत्व ही केवल नहीं उत्तरदायी है, बताए ही हम, फ्लोएम हो गया, जाइलम हो गया, इसके माध्यम से स्कंदन के माध्यम से ऊपर खनिज लवण जल जाता है। बत्ती वाले स्टोव में किरोसिन के बत्ती में ऊपर चढ़ने का कारण है तो पृष्ठीय तनाव। एक केश नली में जल की अपेक्षा एक तरल अधिक ऊंचाई तक चढ़ता है तो इसका कारण है तरल का पृष्ठीय तनाव जल की अपेक्षा ज़्यादा है। अब नेक्स्ट देखिए, जब किसी झील की तली से उठकर वायु बुलबुला ऊपरी सतह तक आएगा तो उसका आकार क्या होगा, सभी जानते हैं, बढ़ जाएगा। ताप बढ़ने के साथ द्रव की श्यनता घटती है। जल, वायु, खून, अल्कोहल, गैसोलीन और शहद में सबसे ज़्यादा श्यनता होती है, तो सबसे ज़्यादा श्यनता शहद की होती है। हवाई जहाज़ से यात्रा करते समय पेन से स्याही निकलने लगती है, वायु वायुदाब में कमी के कारण पृथ्वी पर समान रहता है, वहाँ कम हो जाता है। ऑटोमोबाइल्स के हाइड्रोलिक ब्रेक कार्य करने के सिद्धांत का आधारित पास्कल के नियम पर इसे ध्यान रखेंगे क्योंकि कई एग्जाम में इसे पूछा गया है। नेक्स्ट देखिए, मोबाइल तथा ऑटोमोबाइल ने भारतीय विशेष रूप से ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों के सामाजिक जीवन में क्रांति ला दी है। लोगों के आवागमन और लोगों के जुड़ाव के यानी बात से जुड़ा होगा और आवागमन अपना काम तेजी से लोग कर लेंगे। बैरोमीटर पठन में अचानक गिरावट हो जाने से मौसम दशा इंगित होती है, वह है तूफानी। क्या होगी? तूफानी मौसम होगा जब अचानक आएगा तो अचानक तो तूफानी आता है और धीरे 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 जब ऊपर उठेगा तो मौसम साफ होगा। मौसम क्या होगा? साफ होगा। और जब धीरे धीरे नीचे गिरेगा तो क्या होगी? बारिश होगी। नेक्स्ट देखिए, अब इसको समझते हैं। देखिए कि नीचे दिए हुए चार छिद्रों वाले एक फव्वारे के चित्र पर ध्यान दीजिए। तो इसमें आगे देखते हैं क्या दिया हुआ है। तो फव्वारे के जिस छिद्र से पानी अधिकतम दूरी तक फेंका जाएगा, कहने का मतलब इस तरह से दिया हुआ है, इस तरह से, तो वह फेंका जाएगा आपको एक से, फेंका जाएगा किससे? एक से। ध्यान रखेंगे कि क्योंकि दाब इसमें यदि अधिक होगा तो एक यहाँ से फेंका जाएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, पेट्रोलियम परिष्करण उत्पाद है तो एस्फाल्ट का, इसे ध्यान रखना है। कड़े कड़े जाड़े में झील की सतह हिमशीतित हो जाती है, किंतु उसके तल में जल द्रव अवस्था बना रहता है, इसका कारण है जल की सघनता चार डिग्री सेल्सियस पर अधिकतम होती है, सभी जानते हैं। अब नेक्स्ट देखिए, शीतकाल में जब झील की ऊपरी सतह का पानी बर्फ़ में बदल जाता है फिर भी जलीय जंतु जीवित रहते हैं, क्योंकि तो पानी का घनत्व तो चार डिग्री सेल्सियस पर सबसे अधिक होता है, जिससे कि बर्फ़ की ऊपरी सतह के नीचे पानी रहता है। बर्फ़ जमी झील के अंदर मछलियाँ जीवित रहती है, क्योंकि झील के तली पर जल नहीं जम पाता है, यानी कि चार डिग्री सेल्सियस तक रहता है, और जल तो जमता है कहाँ, जीरो डिग्री सेल्सियस पर। वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा तो घनत्व, पानी का अपेक्षित घनत्व होता है तो चार डिग्री सेल्सियस पर अधिकतम होता है। जल का अधिकतम घनत्व होता है तो जो जल का अधिकतम घनत्व होता है इतना होता है दो सौ सतहत्तर केल्विन में होता है। अब नेक्स्ट देखिए, कथन दिया है कारण, इस तरह के प्रश्न अभी पूछे जा रहे हैं। लोहे का एक गोला पारद में तैरता है किंतु पानी में डूब जाता है। लोहे का अपेक्षित घनत्व पारद के अपेक्षित घनत्व से क्या है, अधिक है, ध्यान रखेंगे। ए सही है परंतु आर गलत है। ध्यान रखेंगे कि जो पारा का अपेक्षित घनत्व होता है लोहा से अधिक होता है, न कि लोहा का। लोहे की कील पारे में तैरती है जबकि वह पानी में डूब जाती है, क्योंकि लोहे का घनत्व पानी से क्या है, देखिए अधिक है और पारे से कम है। एक सुई पानी में डूब जाती है जबकि लोहे से बना जहाज पानी पर तैरता रहता है, क्यों? तो सुई का अपेक्षित घनत्व उसके द्वारा हटाए हुए पानी, कहने का मतलब सुई है, और इस तरह से आपको एक नाव हो गया, तो नाव द्वारा जो होगा ध्यान रखेंगे तो ये क्षेत्रफल ज़्यादा हो जाता है, क्षेत्रफल ज़्यादा हो जाता है इसकी अपेक्षा घनत्व के, तो इसलिए नहीं डूबता है। और सुई का क्या होता है, क्षेत्रफल कम होता है, घनत्व जल के अपेक्षा ज़्यादा तो यह डूब जाता है। अब नेक्स्ट देखिए, लोहे की सुई पानी की सतह पर किस कारण से तैरती रहती है, तो पृष्ठीय तनाव के कारण। यदि पतली हल्की सुई यदि रहेगी तो वह तैर सकती है, बहुत पतली रहेगी तो। जब कुएं से पानी की बाल्टी को ऊपर खींचते हैं तो महसूस होता है कि बाल्टी पानी की सतह से ऊपर भारी होती है। यह उत्प्लावक बल के कारण होता है और यह आर्किमिडीज के सिद्धांत के आधार पर आधारित है। उत्प्लवकता का सिद्धांत आर्किमिडीज ने ही दिया था, जो कि ग्रीस वैज्ञानिक थे। कई बार तो ग्रीस को भी पूछा गया कि किस देश के वैज्ञानिक थे। एक भारहीन गुब्बारे में 200 ग्राम जल भरा गया है, इस जल में भार होगा तो शून्य होगा। मथने के पश्चात क्रीम का दूध से पृथक हो जाने का कारण है, अब केंद्रीय बल ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, तो बादलों के वायुमंडल में तैरने का कारण है उनका कम घनत्व और शयनता, शयनता के कारण भी। वह तत्व जो सबसे पहले कृत्रिम रूप से उत्पादित किया गया था तो टेक्नीशियम। समुद्र में प्लवन करते हुए आइसबर्ग का जितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर रहता है वह है एक बटा नौ भाग, यानी नौ भाग में से केवल एक बटा नौ ही रहता है। तो ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ आपको बारह में जो टाइटेनिक जहाज डूबा था इसी धोखे के कारण से डूब गया था। बहुत बड़ा चट्टान था, यानी कि इतना बड़ा चट्टान था, इतना ही भाग दिखाई दे रहा था, इतना क्या था, जल के नीचे था, जल के नीचे था। और टाइटेनिक जहाज क्या हुआ कि इसे टकराया तो ये बहुत बड़ा चट्टान था, पायलट समझा कि छोटा है लेकिन बहुत बड़ा था, जिसकी वजह से वह बहुत सारे लोग मारे गए उन्नीस सौ बारह में, ध्यान रखिएगा। पानी के एक ग्लास में एक बर्फ़ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ़ पिघलती है तो पानी का स्तर उतना ही रहेगा, क्योंकि तो बर्फ़ के अंदर, ये जो बर्फ़ रहता है जल के अंदर ही रहता है लगभग। पानी के चार डिग्री सेल्सियस पर शरीर तैरता है, पानी के चार डिग्री सेल्सियस से पर शरीर तैरता है, यदि सौ डिग्री डिग्री हो जाए तो क्या होगा, शरीर क्या होगा, डूब जाएगा, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, समुद्र में नदी की अपेक्षा तैरना आसान होता है क्योंकि समुद्र जल नमकीन होता है, जिससे कि उसका घनत्व अधिक होता है। यदि आप टब में बाथ में प्रैक्टिकल करना होगा तो आप दो चार बोरा उसमें नमक डाल के उसमें तैरिएगा, तो आप नहीं भी तैरते होंगे तो निश्चित रूप से आप तैर पाइएगा, लेकिन ऐसा प्रैक्टिकल करना नहीं है। कथन कारण, जब कोई जहाज नदी से निकलकर सागर में प्रवेश करता है तो वह कुछ ऊपर उठ जाता है। सागर के जल का घनत्व तो नदी के जल के घनत्व से अधिक होता है। देखिए बात सही है, क्योंकि नदी के जल में लवणता क्या होता है, कम होता है, और सागर में लवणता क्या होता है, अधिक होता है, तो जिससे इसका घनत्व अधिक हो जाता है, तो घनत्व होता है तो यह इसके डूबने का चांस थोड़ा कम। अगर मृत सागर में है, ध्यान रखेंगे, जिसकी लवणता कितना है आपको 330 परसेंट है, ठीक है, वहाँ जाइएगा तो आप नहीं तैरते हैं तब पर भी तैरने लगिएगा, क्योंकि वहाँ आप डूबिए नहीं पाइएगा, घनत्व उसका क्या है, बहुत ज़्यादा है, प्रति हज़ार पर होता है। स्थित स्थिति विज्ञान संबंधित है तो विश्राम की स्थिति से। अब प्रकाश देखते हैं, इससे तो प्रश्न निश्चित रूप से पूछे जाते हैं। 320 से 40 एन एम, दो सौ, दो सौ से दो सौ अस्सी एन एम और 280 से 320 एन एम और 400 से 400 से 600 एन एम में से वह विकिरण जिसमें ऊर्जा प्रति क्वांटम सर्वाधिक होगी तो होगी आपको 200 और 280 एन एम। सौर विकिरण दिखता है लगभग तो 400 से 700 एन एम परास में। दृश्य प्रकाश का धैर्यमान प्रसार होता है तो 390 से 780 एन एम के बीच होता है। दृश्य स्पेक्ट्रम के तरंगदैर्ध्य की सीमा लगभग उनतालीस सौ एंगस्ट्रम से, आपको ध्यान रखना है, छिहत्तर सौ एंगस्ट्रम के बीच में होता है। मानव आँख दृश्य प्रकाश के जिस तरंगदैर्ध्य के लिए सर्वाधिक सुग्राही होता है वह होता है पचपन सौ एंगस्ट्रम के बराबर। अब नेक्स्ट देखिए, प्रकाश विकिरण की प्रकृति होती है तो तरंग एवं कण दोनों के समान होती है। प्रकाश सीधी रेखा में चलता प्रतीत होता है क्योंकि प्रकाश का तरंग दैर्ध्य बहुत छोटा होता है। कास्मिक किरण, प्रकाश, इलेक्ट्रॉन, पराध्वनिक तरंग में वह जिसका वेग अधिकतम होगा तो प्रकाश का होगा। प्रकाश का वेग कितना होता है तो तीन लाख बत्तीस हज़ार यानी तीन गुणे दस पर घात आठ किलोमीटर प्रति सेकेंड होता है, यानी तीन लाख किलोमीटर होता है। और ध्वनि का तक कितना होता है, ध्वनि का जानते ही हैं, तीन सौ बत्तीस होता है। प्रकाश, ध्वनि, आकाशीय पिंडों एवं रॉकेटों में किसका वेग अधिकतम होगा तो मतलब इससे ज़्यादा ब्रह्मांड में किसी का वेग अधिक नहीं है अभी तक में। प्रकाश का शून्यावकाश निर्वात में वेग अनुमानतः होगा तो सबसे ज़्यादा इसे निर्वात में ही प्रकाश की चाल होती है, वो भी इतना ही होता है। प्रकाश का वेग अधिकतम होता है तो निर्वात में। कांच, निर्वात, जल, वायु में प्रकाश की गति न्यूनतम होगी तो कांच के बीच से जाते हुए क्या होगी, न्यूनतम होगी, ध्यान रखेंगे। सूर्य के प्रकाश को धरती तक पहुंचने में समय लगता है तो इतना मिनट, आठ दशमलव तीन मिनट यानी कि सेकेंड में चार सौ निन्यानवे सेकेंड हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखिए, प्रकाश तरंगों के वायु से कांच में जाने पर जो चर प्रभावित होते हैं वे हैं तरंगदैर्ध्य और वेग क्या होते हैं, प्रभावित होते हैं। जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो अपरिवर्तित रहती है, तो उसकी जो आवृत्ति है अपरिवर्तित रहती है। जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में गमन करती है तो इसकी चाल बढ़ जाती है और यह अभिलंब से दूर हट जाता है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपादित होती है तो प्रकाश से रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरण द्वारा, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश सजावट तथा विज्ञापनों के लिए विसर्जन नलिकाओं में प्रयुक्त होने वाली गैस है, इसे ध्यान रखेंगे, कई बार पूछा गया है, नियॉन है। अब नेक्स्ट देखते हैं, यह बुक बहुत ही काफ़ी महत्वपूर्ण है और बहुत लेवल के प्रश्न इसमें दिए गए हैं। साबुन के पतले झाग में चमकदार रंगों का बनना परिणाम है तो व्यतिकरण ध्यान रखेंगे। बहुलित परावर्तन और व्यतिकरण का व्यतिकरण ध्यान रखेंगे। बालू जो चमकीला द्वितीय दिखाई देता है वो व्यतिकरण के ही कारण दिखाई देता है। प्रकाश तंतु ऑप्टिकल फाइबर्स जिस सिद्धांत पर कार्य करता है वह है आपको पूर्ण अभ्यंतर या पूर्ण आंतरिक परावर्तन तात्पर्य होता है, जैसे कि इस तरह से ऑप्टिकल फाइबर होता है, ध्यान रखेंगे। तो इसमें क्या होता है कि एक तरफ से प्रकाश को गुजारा जाता है तो इसमें इसमें कन्वर्ट करके कन्वर्ट करके कन्वर्ट करके यहाँ से प्रकाश पुनः निकल जाता है और शरीर के किसी भी अंदरूनी भाग के इसे देखा जा सकता है गड़बड़ी को, क्योंकि यह पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर ही कार्य कार्य करता है। एक हो गया। और ऑप्टिकल फाइबर जिससे हमको इंटरनेट से प्राप्त होता है, तो इंटरनेट में भी ऐसे ही तार होता है, पतला पतला तार होता है एकदम। इससे तरंग जब भेजा जाता है तो किसी फोल्ड कर दीजिएगा, वह तरंग आगे निकल ही जाता है। तो जिससे क्या होता है कि उससे हमें इंटरनेट की सूचना भी प्राप्त होती है। आप नेट पर सर्च करके देख सकते हैं, यूट्यूब पर ही।
प्रकाश ऊर्जा का ऑप्टिकल फाइबर में संचरण पूर्ण आंतरिक परावर्तन के अनुप्रयोग द्वारा ही होता है। देखिए यहाँ भी दिया हुआ है, यहाँ भी दिया हुआ है। परिघटना जिसका उपयोग ऑप्टिकल फाइबर में किया जाता है तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन का। तंतु प्रकाशिकी संचार में संकेत प्रवाहित होता है तो प्रकाश तरंग के रूप में होता है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, इनमें से सही कथन कौन है? तंतु प्रकाशीय पूर्ण आंतरिक परावर्तन सिद्धांत पर आधारित है, सही है। प्रकाशिक तंतु संचार तंत्र में ऊर्जा उप-, उपभोग अत्यधिक कम होता है, ये भी सही है, यानी ऊर्जा उसमें नहीं के बराबर लगता है क्योंकि वो प्रकाशिक तंतु संचार रेडियो आवृत्ति अवरोधक से मुक्त है, ये भी सही है। मरीजों के पेट के अंदर का परीक्षण करने हेतु डॉक्टरों द्वारा प्रयुक्त इंडोस्कोपी कार्य करता है तो प्रकाश के सकल नहीं पूर्ण आंतरिक परावर्तन जो एंडोस्कोपी होता है और ऑप्टिकल फाइबर होता है दोनों एक ही सिद्धांत पर काम करता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। जो हम चित्र बनाए थे यह एंडोस्कोपी का ही था, शरीर के अंदरूनी भाग का पता लगाने के लिए। अब नेक्स्ट देखिए, मृग मरीचिका मृग तृष्णा का कारण है तो स्थलीय तापन एवं प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें, तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है जब प्रकाश जाता है हीरे से कांच में जब जाता है तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। एक कटा हुआ हीरा जगमगाता है तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। उचित रीति से कटे हीरे की असाधारण चमक का आधारभूत कारण है कि उसका अति उच्च अपवर्तन सूचकांक होता है। अब देखिए कथन कारण वाला प्रश्न अभी हाल ही में मतलब बहुत सारे एग्जामों में एक ट्रेंड बन चुका है पूछने का, तो इसे भी देखते हैं। कथन कारण ध्यान दीजिएगा, हीरा अपने ही आकार के अनुकारी कांच से अधिक झिलमिलाता है। हीरे का अपवर्तनांक कांच के अपवर्तनांक से कम होता है, तो ये सही है, परंतु क्या है आर गलत है। और ध्यान रखेंगे हीरा का अपवर्तनांक कितना होता है, तो हीरा का अपवर्तनांक होता है दो दशमलव चार दो, इसे भी याद रखना है। अपेक्षित घनत्व होता है दो दशमलव आपको दो होता है। अब नेक्स्ट देखिए, किसी वस्तु के त्रिविमीय प्रतिरूप को अंकित तथा पुनरावृत्ति करने की तकनीक का नाम है तो होलोग्राफी। एक इलेक्ट्रॉनिक पुंज को फास्फोरस कोटेड पर्दे पर फोकस कर प्रतिबिंबों को पर्दे, पर्दे पर जनित करना कहलाता है तो रोस्टर स्कैन कहलाता है। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। अब आगे देखते हैं, रमन प्रभाव का प्रकाश की उन किरणों का संबंध है जो आर पार जाती है तो सभी पारदर्शी माध्यमों के। ध्वनि के पुनरुत्पादन के लिए एक सीडी यानी कॉम्पैक्ट डिस्क ऑडियो प्लेयर में प्रयुक्त होता है तो लेजर बीम ही होता है। जब एक सीडी ऑडियो वीडियो प्रणालियों में प्रयुक्त होने वाली कॉम्पैक्ट डिस्क सूर्य के प्रकाश में देखी जाती है तो इंद्रधनुष के समान रंग दिखाई पड़ते हैं। इसकी व्याख्या की जा सकती है तो परावर्तन, विवर्तन और ध्यान रखेंगे परिघटना के आधार पर। अब नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए कि इनमें सही कथन कौन है। तो ध्यान दीजिए, रेडियो तरंगें द्रुतगामी दोलायमान वैद्युत धाराओं से उत्पन्न होती है, सही है। और उसके बाद अति चालन वाहनों का पता लगाने के लिए पुलिस डॉपलर के परावर्तित लघु लघु रेडियो तरंगों के प्रभाव का उपयोग करती है। तो यह दोनों बात क्या है, सत्य है। अब नेक्स्ट देखिए, कथन कारण। तो एक चलचित्र में पूरी फिल्म के एक सिरे से दूसरे सिरे तक सामान्यतः 24 फ्रेम प्रति सेकंड प्रक्षेपित किए जाते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आँख की रेटिना पर निर्मित प्रतिबिंब उद्दीपन हटाने के बाद 0.1 सेकंड तक बना रहता है। तो ध्यान रखेंगे ए सही है, परंतु क्या है, आर गलत है, यह गलत है और यह क्या है, सही है। एक सेकंड में 24 चित्र दिखाए जाते हैं। दूरदर्शन के संकेत एक निश्चित दूरी के बाद नहीं मिल सकते क्योंकि पृथ्वी का सतह वक्राकार है, कहने का मतलब ध्यान रखेंगे। तो यहाँ यदि रहेगा तो यहाँ तक मिल सकता है, लेकिन यहाँ रहेगा तो यहाँ से तो प्रकाश या उसके तरंग तो इस तरह से नहीं जा सकते हैं, इसलिए नहीं मिलते हैं। अब नेक्स्ट देखिए, दूरदर्शन प्रसारण में श्रव्य संकेतों का प्रक्षेपण करने के लिए प्रयुक्त तकनीक है, तो आवृत्ति मॉडुलन। दृष्टिपटल रेटिना पर जो चित्र बनता है वह वस्तु से छोटा व उल्टा होता है। अभिनेत्र लेंस द्वारा किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर बनाया जाता है तो वह उल्टा वास्तविक होगा, ध्यान रखेंगे। अब आगे देखते हैं, एक आंख की अपेक्षा दो आंखों का होना अधिक उपयुक्त है क्योंकि इस कारण से दूरी व गहराई का एहसास होता है। पूर्ण सूर्य ग्रहण के दौरान सूर्य को सीधे देखने से आंख में अपरिवर्तनीयता क्षति पहुंचती है, इसका कारण क्या है, अल्ट्रावायलेट प्रकाश, ध्यान रखेंगे। किसी तारे का रंग दर्शाता है उसके ताप का, जितना नीला होगा उतना ही ताप वाला होगा सूर्य सूर्य। वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण है धूल कण। अब देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए कि उपयुक्त में से कथन सही कौन है। तो यदि मैजेंटा, रक्ताभाव, नील लोहित और पीले रंग के दो वृत्त एक दूसरे को काटते हैं तो प्रतिच्छेदन क्षेत्र का रंग लाल होगा, सही है। यदि सायन यानी हरिताभ नीला और मैजेंटा रक्ताभ नील, नील लोहित रंग के दो वृत्त एक दूसरे को काटते हैं तो परिच्छेदित क्षेत्र का रंग क्या होगा, नीला होगा, दोनों सत्य है। प्रकाश का रंग निर्धारित होता है तो इसके तरंगदैर्ध्य से, ध्यान रखेंगे, ये इंपॉर्टेंट है। प्रकाश का रंग निर्धारण होता है इसके तरंगदैर्ध्य से। सबसे लंबा तरंगदैर्ध्य है यानी कि सबसे लंबा, सबसे ज़्यादा तरंगदैर्घ्य ज़्यादा किसका होता है तो लाल रंग का होता है, और सबसे कम होता है बैंगनी रंग का होता है, ध्यान रखेंगे। सबसे वेवलेंथ तरंगदैर्घ्य वाला प्रकाश होता है तो बैंगनी रंग। अब देखते हैं सबसे यदि प्रकीर्णन अधिक होता है तो बैंगनी रंग का होता है, सबसे कम किसका होता है तो सबसे कम लाल रंग का प्रकीर्णन होता है। अब नेक्स्ट देखिए, दृश्य वर्णक्रम में सबसे कम तरंगदैर्घ्य वाला रंग है बैंगनी। नीला प्रकाश, हरा प्रकाश, लाल प्रकाश, पीला प्रकाश में से उच्चतम ऊर्जा होती है तो नीला प्रकाश में। अब नेक्स्ट देखिए, कथन दिया है कारण, तो प्रकाश के दृश्य वर्णक्रम में लाल प्रकाश हरे की अपेक्षा अधिक ऊर्जस्वी होता है। लाल प्रकाश का तरंगदैर्ध्य हरे प्रकाश के तरंगदैर्ध्य से अधिक होता है, यह गलत है। यह क्या है? ये गलत है। आर सही है कि लाल प्रकाश का तरंगदैर्ध्य हरे प्रकाश के तरंगदैर्ध्य से अधिक होता है। सफ़ेद प्रकाश में उपस्थित हरा, लाल, बैंगनी और नारंगी रंग में से शीशा के प्रिज्म द्वारा सबसे कम विचलित होता है, तो लाल तरंग, लाल रंग। हमें वास्तविक सूर्योदय के कुछ मिनट पूर्व ही सूर्य दिखाई देने का कारण है, तो प्रकाश का अपवर्तन, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, क्षितिज के समीप सूर्य एवं चंद्रमा के दीर्घवृत्तीय दिखाई देने का कारण है, तो अपवर्तन। सूर्य के प्रकाश के अदृश्य भाग से प्रकाश संश्लेषण किया जाता है, तो कुछ बैक्टीरिया द्वारा। ट्रैफिक सिग्नल में लाल प्रकाश प्रयुक्त होता है क्योंकि इसकी तरंगों की धैर्य यानी लंबाई सर्वाधिक होती है किसकी, तो लाल प्रकाश की। अब नेक्स्ट देखिए, कथन कारण, खतरे का सिग्नल लाल रंग का बनाया जाता है, कारण क्या है? लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है। ए और आर दोनों सही है और व्याख्या है। लाल रंग का तरंग दैर्ध्य अधिक होता है लेकिन प्रकीर्णन क्या होता है, कम होता है। Cobalt oxide, cupric oxide, ferric oxide तथा निकेल ऑक्साइड में से वह जो कांच को गहरा नीला रंग प्रदान करता है, तो कोबाल्ट ऑक्साइड की वजह से कांच का रंग गहरा नीला होता है। आकाश नीला लगता है क्योंकि लघु तरंग दीर्घ तरंगों की अपेक्षा वायुमंडल में अधिक प्रकीर्ण होती है। अब नेक्स्ट देखिए, खतरे के संकेतों के लिए लाल प्रकाश का प्रयोग किया जाता है क्योंकि इसका प्रकीर्णन सबसे कम होता है। अब नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, उपयुक्त कथन में से सही कौन है, ध्यान रखना है। तो आकाश का ये नीला दिखने का कारण है प्रकाश का प्रकीर्णन, और सूर्योदय के समय सूर्य का लाल दिखने का कारण है प्रकाश का प्रकीर्णन, ये भी सत्य है, तो ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, तो अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें, तो सूर्यास्त <clears throat> तथा सूर्योदय के समय सूर्य के लाल रंग का प्रतीत होने का कारण क्या है, तो प्रकाश का प्रकीर्णन। अंतरिक्ष यात्री को आकाश का रंग दिखाई देगा, तो ध्यान रखेंगे काला ही दिखाई देगा क्योंकि वहाँ वायुमंडल नहीं है। जब अधिक ऊंचाई पर वायुयान से आकाश को देखा जाता है तो वह दिखता है काला दिखता है। समुद्र नीला प्रतीत होता है तो आकाश के परावर्तन तथा जल के कणों द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, हमें हरी घास का रंग हरा दिखाई देता है क्योंकि यह हरे रंग के प्रकाश को हमारी आंखों पर परावर्तित करती है। अब नेक्स्ट देखिए, प्रसारी विश्व की संकल्पना आधारित है तो डॉपलर प्रभाव पर, यानी कि अभी विश्व जो है प्रसारित हो रहा है। मान लीजिए पृथ्वी से पश्चगामी हो रहे एक रॉकेट यान की चाल प्रकाश के वेग के दो बटा दस है, तो रॉकेट यान में स्थित यात्रियों को जो प्रकाश नीला दिखाई दे रहा है वह पृथ्वी पर स्थित प्रेक्षकों की दिखाई देगा पीले रंग का। किसी उत्तल दर्पण द्वारा अनंत तथा दर्पण के ध्रुव पी के बीच रखे बिंदु के प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होगी? तो आभासी तथा सीधा होगी। कार में पीछे के यातायात के दृश्यावलोकन के लिए पृष्ठ दृष्टि दर्पण के रूप में प्रयोग होता है तो उत्तल दर्पण का। अब नेक्स्ट देखिए, दाढ़ी बनाने के लिए काम में लेते हैं अवतल दर्पण। धूप से बचने के लिए छाते में रंग समाय संयोजन जो सबसे उचित होगा तो ध्यान रखेंगे ऊपर उजला होगा और नीचे काला। कहने का मतलब इस तरह से छाता है तो यहाँ, यहाँ वाइट होगा और नीचे क्या होगा, ब्लैक होगा, इस बात को ध्यान रखेंगे। खगोलीय दूरदर्शी से बना प्रतिबिंब होता है तो काल्पनिक और बड़ा होता है। जब दो समांतर समतल दर्पणों के बीच कोई वस्तु रख दी जाती है तो बनने वाले प्रतिबिंबों की संख्या होगी अनंत होगी। प्रकाश के एक बिंदु स्रोत को दो समांतर दर्पण समांतर समतल दर्पण के मध्य रखने पर बनेंगे अनंत प्रतिबिंब बनेंगे, जिसे कि इस तरह से प्रतिबिंब है, ध्यान रखेंगे तो अनंत टकरा कर अनंत वहीं प्रतिबिंब बनेगा एक दूसरे से। अब नेक्स्ट देखिए, इसमें जब किसी दर्पण को थीटा कोण से घूर्णित किया जाए तो परावर्तित किरण का घूर्णन होगा टू थीटा होगा। कथन कारण, यातायात संकेतों पर जड़ी हुई कांच की छोटी छोटी मणिकाएं उन पर प्रकाश पड़ने पर तेजी से चमकने लगती हैं। प्रकाश पूर्णतः, कारण क्या है, प्रकाश पूर्णतः परावर्तित होता है जब आपतन का कोण एक निश्चित क्रांति कमान से अधिक हो जाता है तो अपेक्षाकृत सघन माध्यम से गुजरता हुआ प्रकाश एक अपेक्षाकृत विरल माध्यम से परावर्तित होता है। तो इसमें ध्यान रखेंगे ए और आर दोनों सही है और स्पष्टीकरण भी है। नेक्स्ट देखिए, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण संभव है तो प्रिज्म द्वारा। प्रकाश में सात रंग होते हैं, रंगों को अलग करने का तरीका है तो एक प्रिज्म से रंगों को अलग अलग किया जा सकता है। इंद्रधनुष के रंगों का सही क्रम है तो बैजनिहा, ध्यान रखेंगे, बैजनिहा पी ना ला, बैजनिहा पी नाला, इसको ध्यान रखेंगे। बैगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी, लाल। जब धूप वर्षा की बूंदों पर गिरती है तो इंद्रधनुष बनता है। इसके लिए जो भौतिक परिघटनाएं जिम्मेदार है वह है तो परिक्षेपण यानी कि परावर्तन, अपवर्तन और आंतरिक परावर्तन, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, नीला, हरा, पीला, लाल रंग में से इंद्रधनुष के मध्य दिखाई दे देता है तो आप देखें ही बै ज नी हा तक बीच में क्या हो गया, सात रंग हो गया, तो ये हरा हो गया तो हरा होगा। इंद्रधनुष के दोनों सीमांत वर्णपट होते हैं तो बैगनी और लाल।
दोपहर के 12 बजे किस दिशा में इंद्रधनुष दिखाई देगा? किसी भी दिशा में दिखाई नहीं देगा। यह हमेशा इंद्रधनुष जो बनता है, ध्यान रखेंगे, सूर्य की दिशा में। जैसे यहाँ है तो यहाँ इंद्रधनुष बनेगा, अगर सूर्य इधर है तो इधर इंद्रधनुष बनेगा, जब सूर्य यहाँ है तो कहीं इंद्रधनुष नहीं बन पाएगा। अब नेक्स्ट देखिए कथन, तो एक छड़ी को जल में तिरछी स्थिति में डुबोया गया है, यदि बगल से देखा जाए तो वह छड़ी टेढ़ी और जल की सतह पर झुकी हुई प्रतीत होती है। आगे देखते हैं इसमें कारण क्या दिया हुआ है। कारण देखिए, छड़ से आने वाली प्रकाश जल अणुओं से प्रकीर्णन होकर छड़ी के छोटी और झुकी हुई होने का आभास होता है। देखिए यह गलत है, यह क्या है, ध्यान रखें गलत है, लेकिन यह क्या है, सही है, ये सही है। अब नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यदि कोई व्यक्ति पानी भरी बाल्टी में पड़े एक सिक्के को देखता है तो उसे सिक्का अपने वास्तविक स्थल से अपेक्षाकृत निकट लगेगा। ठीक है, यदि जल के अंदर कोई व्यक्ति जल, जल तल से ऊपर एक सिक्के को देखता है तो सिक्का अपने वास्तविक स्थल से अपेक्षाकृत अधिक ऊंचाई पर लगेगा। तो क्या है, उपयुक्त कथनों में सही कथन है, तो दोनों ही सही है। और यह जो घटना होता है अपवर्तन के कारण होता है। आप ध्यान रखेंगे कि जो वास्तविक स्थिति से किसी में भ्रम यदि दिखाई दे रहा है तो वह अपवर्तन ही होगा। जैसे कि मछली का ऊपर दिखाई देना, सिक्का का ऊपर दिखाई देना, बाल्टी का, बाल्टी का टल, बाल्टी का जो तल होता है उसको ऊपर तारों का टिमटिमाना, यह सब जो है आपको ध्यान रखेंगे अपवर्तन की घटनाएं हैं। जल के अंदर वायु का बुलबुला व्यवहार करता है तो अपसारी लेंस यानी अवतल लेंस की भांति, हालांकि यह जो होता है उत्तल होता है लेकिन अवतल लेंस की भांति व्यवहार करता है। किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए एक समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई होनी चाहिए, तो व्यक्ति की ऊंचाई की आधी होनी चाहिए। कहने का मतलब कि व्यक्ति यदि छः फीट है तो तीन फीट का दर्पण निश्चित तौर पर होना चाहिए। डेढ़ मीटर लंबे व्यक्ति को अपना खड़ा संपूर्ण प्रतिबिंब देखने के लिए, तो इसमें ध्यान रखेंगे यानी डेढ़ सौ सेंटीमीटर दिया है तो उसमें पचहत्तर सेंटीमीटर होना आवश्यक है, ध्यान रखेंगे। यानी कि मीटर है तो इसको मीटर में इतना ही होगा, इस सेंटीमीटर में पचहत्तर सेंटीमीटर हो जाएगा। एक समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या होती है अनंत होती है। दूरदृष्टि दोष निवारण के लिए काम लेते हैं तो उत्तल दर्पण का। दू में क्या आ रहा है, उ आ रहा है, दू में the plus क्या हो जाएगा, उ, तो उत्तल आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति के संबंध में सही कथन नहीं है, तो इस दोष को ठीक करने के लिए अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है। यह क्या है, सही नहीं है। दूरदृष्टि में उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। निकट दृष्टि दोष दूर करने के लिए उपयोग में लाया जाता है तो अवतल दर्पण, नी में क्या आ रहा है, नी में अवतल दर्पण हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। और दूरदृष्टि दोष में आप ध्यान रखिएगा, दूरदृष्टि दोष में निकट की वस्तु नहीं दिखाई देती है और निकट दृष्टि दोष में दूर का वस्तु दिखाई नहीं देता है, उल्टा ठीक विपरीत होता है।
निकट दृष्टि दोष मायोपिया को ठीक किया जा सकता है तो अवतल लेंस प्रयुक्त करके। जब एक व्यक्ति तीव्र प्रकाश क्षेत्र से अंधेरे कमरे में प्रवेश करता है तो उसे कुछ समय के लिए स्पष्ट दिखाई नहीं देता है, बाद में धीरे धीरे उसे चीज़ें दिखाई देने लगती है। इसके कारण क्या है? तो पुतली के आकार में परिवर्तन, रोडोप्सिन का विरंजक व पुनः विचरण होना और आँखों को अंधेरे के प्रति कुछ समय के लिए अनुकूलित होना इसी का कारण है। अब नेक्स्ट देखिए, पढ़ने में काम आने वाला ग्लासेस बनते हैं तो उत्तल लेंस से। आँख में संकेंद्रण होता है तो लेंस की उत्तलता में परिवर्तन द्वारा। सही क, सही कथन नहीं है तो ध्यान रखेंगे क्या सही नहीं है, तो एक छोटे छिद्र वाला उत्तल दर्पण डॉक्टरों डॉक्टरों द्वारा रोगियों के कान, नाक, गले की जांच के लिए, देखिए ध्यान रखेंगे उत्तल दर्पण का नहीं होता है, अवतल दर्पण का होता है। अवतल दर्पण का इसलिए होता है कि इस तरह से रहता है और इसमें पूरा प्रतिबिंब उसका लाइट में दिखाता है। नेक्स्ट देखिए, खोज बत्ती सर्च लाइट में दर्पण जो प्रयुक्त होता है वह है अवतल और नतोत्तल दर्पण। समान फोकस दूरी वाले कांच के दो लेंस जिनमें एक उत्तल तथा दूसरा अवतल लेंस है, एक दूसरे से सटाकर रखे गए हैं तो इस युग्म को व्यवहार होगा तो कांच की समतल चादर की भांति होगा। स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी होती है 25 सेंटीमीटर और अधिकतम कितना होता है तो ध्यान रखेंगे अधिकतम जो होता है इन्फिनाइट होता है। अब नेक्स्ट देखिए, अनंत होता है। आँख के लेंस की फोकस दूरी परिवर्तित होती है तो सिलियरी मांसपेशियों की शिथिलन संकुचन से। लेंस की शक्ति मापी जाती है तो सभी जानते हैं डायोप्टर में। यदि किसी ऐनक के लेंस की पावर दो डायोप्टर हो तो इसके फोकस दूरी होगी 50 सेंटीमीटर। धूप के चश्मे की पावर होती है जीरो डायोप्टर। अब नेक्स्ट देखिए, अब इसमें कह रहा है इतना में से कैमरे के द्वारक और कपाट की गति जो संयोग अधिकतम उद्भासन होने देगा वह है, तो आपको एफ हो जाएगा फोकस दूरी आपको 22 और एक बटा साठ हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। आँख के रेटिना की परंपरागत कैमरा के जिस भाग से तुलना की जाती है वह है फिल्म। मनुष्य की आँख में किसी वस्तु का प्रतिबिंब जिस भाग पर बनता है वह है दृष्टिपटल, यानी जिसे रेटिना कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, किसी अपारदर्शी वस्तु का रंग उस रंग के कारण होता है जिसे वह परावर्तित करता है। एक रंगीन टेलीविज़न में तीन आधारभूत रंगों के मिश्रण से रंग बनते हैं, होते हैं लाहनी, इसी को प्राथमिक वर्ण भी कहते हैं, लाल, हरा, नीला, और इसी से इसी को विभिन्न अनुपातों में मिलाने से विभिन्न रंग प्राप्त किए जा सकते हैं, यही प्राथमिक वर्ण है। जब लाल, नीले, हरे प्रकाश को पुंज एक स्थान पर पड़ता है तब प्रकाश का रंग हो जाता है सफ़ेद हो जाता है। काला, हरा, लाल, नीला में से प्राथमिक रंग नहीं है तो जो काला है ध्यान रखेंगे वह प्राथमिक वर्ण नहीं है। प्राथमिक वर्ण क्या है तो लाहनी, लाहनी याद रखना है। अब नेक्स्ट देखते हैं, सूर्य के प्रकाश में रंगों की संख्या सात होती है। सूर्य के प्रकाश में उपस्थित रंगों के संदर्भ में हरा, भूरा, लाल तथा नीला रंगों में से विषम है। तो भूरा क्या है? विषम है, क्योंकि भूरा इसलिए विषम है कि हरा, लाल, नीला प्राथमिक वर्ण है। अब नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित परिघटनाओं पर विचार कीजिए कि उपयुक्त में से दृष्टि भ्रम है, यानी कौन दृष्टि भ्रम है? तो गोधूली से सूर्य का अमाप जो है एक क्या है? दृष्टि भ्रम है। और उषा काल में सूर्य का रंग, यह भी दृष्टि भ्रम है। और आकाश में ध्रुव तारे का दिखना यह दृष्टि भ्रम नहीं है। आकाश में तारों का टिमटिमाना यह दृष्टि भ्रम है। और यह जो भी घटना होता है अपवर्तन के कारण होता है। यह जो आकाश में तारे टिमटिमाते हैं अपवर्तन के कारण। अब नेक्स्ट देखिए, कथन ए कारण आर दिया है। तो कृष्ण छिद्र एक ऐसा खगोलीय अस्तित्व है जिसे दूरबीन से नहीं देखा जा सकता। कारण, तो कृष्ण छिद्र पर गुरुत्वीय क्षेत्र इतना प्रबल होता है कि यह प्रकाश को भी बच निकलने नहीं देगा। ध्यान रखेंगे ए और आर दोनों सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। ब्लैक जो होल होता है इतना उसका गुरुत्वाकर्षण शक्ति अधिक होता है कि वह प्रकाश के किरण को भी बाहर नहीं निकलने देता है। अब नेक्स्ट देखिए, कथन कारण, अंतरिक्ष आधारित सौर ऊर्जा को ऐसा सुझाया जाता है राष्ट्रीय लक्ष्य बनाना चाहिए। और एस बी एस पी की आपूर्ति वर्ष में बिना रुके बिना रुके निन्यानवे परसेंट और इसके अलावा ऊर्जा की बहुतायत में उपलब्धता, तो दोनों क्या है? सही है और स्पष्टीकरण भी है। अब नेक्स्ट देखिए, अब नेक्स्ट देखते हैं चैप्टर, इसमें आ जाएगा आपको ऊष्मा एवं गतिकी, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो संवहन द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण हो सकता है तो गैस और द्रव में। गैस का तात्पर्य हो जाएगा आपको ऑक्सीजन, नाइट्रोजन इसमें, और द्रव का मतलब पानी में, पानी या किसी भी लिक्विड में। अब देखते हैं, 100 सेंटीमीटर की वाष्प द्वारा उत्पन्न जलन उसी ताप के पानी द्वारा उत्पन्न जलन से अधिक गंभीर होती है, क्योंकि वाष्प द्वारा अधिक ऊष्मा दी जाती है। वाष्प में क्या होती है? गुप्त ऊष्मा होती है, ध्यान रखेंगे। भाप से हाथ अधिक जलता है अपेक्षाकृत उबलते जल से, क्योंकि भाप में गुप्त ऊष्मा होती है। अब नेक्स्ट देखिए, एक ग्राम बर्फ को जीरो डिग्री सेल्सियस तापक्रम से वाष्प में 100 डिग्री सेल्सियस तापक्रम तक ले जाने में लिए गए आवश्यक ऊष्मा है तो 720 कैलोरी। सेंटीग्रेड एवं फारेनहाइट तापक्रम समान होते हैं तो सभी जानते हैं 40 डिग्री सेंटीग्रेड पर। वह बिंदु जिस पर फारेनहाइट तापक्रम और सेंटीग्रेड तापक्रम दोगुना होता है तो 160 डिग्री सेल्सियस पर, यानी फारेनहाइट का जो सेंटीग्रेड क्या होगा? दोगुना होगा 160 डिग्री सेल्सियस पर।
एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप होता है वो छत्तीस दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस होता है, यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ग्राउंड फिगर में आदमी कहता है कि सैंतीस डिग्री है तो इतना ही होता है, ध्यान रखेंगे। और अंठानवे पॉइंट इसको कीजिएगा तो अंठानवे पॉइंट फोर आता है, जो हम लोग अंठानवे पॉइंट सिक्स कहते हैं कितना बराबर, तो इतना ही आता है अंठानवे पॉइंट फोर, यानी कि छत्तीस पॉइंट नौ डिग्री सेल्सियस बराबर अंठानवे पॉइंट फोर ही आएगा फारेनहाइट में। केल्विन मान से मानव शरीर का सामान्य ताप होता है तीन सौ दस केल्विन। मानव शरीर का सामान्य तापक्रम अंठानवे पॉइंट फोर डिग्री फारेनहाइट, इसके बराबर जीरो डिग्री, ए, इसके बराबर सेल्सियस में तापक्रम होगा, तो ध्यान रखेंगे। देखिए यही इसमें एक जोड़ दिया है तो नौ हो गया है, तो छत्तीस पॉइंट नौ डिग्री सेल्सियस। अब नेक्स्ट देखते हैं, सेल्सियस स्केल पर मानव शरीर का सामान्य तापमान होगा तो छत्तीस दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस। ऑप्शन के हिसाब से देख लीजिएगा, ऐसे सैंतीस ही देता है तो सैंतीस ही टिक लगाना है, अगर यह ऑप्शन देगा तो उसमें यही लगाना है। फारेनहाइट पैमाने पर तापमान दो सौ फारेनहाइट का मान सेल्सियस पैमाने पर होगा तो तिरानवे दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस। चालीस डिग्री सेल्सियस का मान फारेनहाइट स्केल में होगा तो ध्यान रखेंगे एक सौ चार डिग्री फारेनहाइट। पचास डिग्री सेल्सियस का मान फारेनहाइट स्केल में होगा तो एक सौ बाईस डिग्री फारेनहाइट। अब देखते हैं, थोड़ा सा ऊपर करते हैं। माना कि औसत तापमान सेंटीग्रेड सी फारेनहाइट एफ हो तो सी तथा एफ, यदि सी तथा एफ का संबंध एफ बराबर नौ बटा पाँच इंटू सी प्लस बत्तीस हो तो फारेनहाइट और सेल्सियस का मान होगा, ध्यान रखेंगे। इस पर देख आप देख लीजिए, जो पचास डिग्री सेल्सियस दिया हुआ है और यह जो दिया हुआ है एक सौ बाईस डिग्री फारेनहाइट, तो आप यदि एफ बराबर ध्यान रखेंगे नौ बटा पाँच और यहाँ पर कर लीजिए आप क्या सेल्सियस दिया हुआ है पचास डिग्री, ठीक है, पचास डिग्री सेल्सियस प्लस बत्तीस, तो देखिए कैसे आता है, तो पाँच दहा पचास हो गया और नौ दहा में नब्बे, नौ दहा में नब्बे हो गया। अब इसमें बत्तीस जोड़िएगा तो कितना आ जाएगा एक सौ बाईस डिग्री। तो यह यह जो आप सूत्र है इसे ध्यान रखेंगे, एक सौ बाईस डिग्री फारेनहाइट आ गया, तो इसी तरह निकलता है, इसे आप ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, ठंडे देशों में पारा के स्थान पर अल्कोहल को तापमापी द्रव के रूप में वरीयता दी जाती है क्योंकि अल्कोहल का द्रव द्रवांक निम्नतर होता है। स्वचालित इंजनों हेतु हिमरोधी के तौर पर प्रयुक्त होता है तो एथिलीन ग्लाइकॉल। परम शून्य ताप तो सैद्धांतिक रूप से न्यूनतम संभव ताप है और इससे ब्रह्मांड में न्यूनतम ताप संभव नहीं है, ध्यान रखेंगे। और ब्रह्मांड में सबसे न्यूनतम ताप इतना होता है, ध्यान रखेंगे, इतना दो सौ तिहत्तर माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच डिग्री सेल्सियस, इससे ब्रह्मांड में कहीं भी न्यूनतम ताप संभव नहीं है। गर्म करने से विस्तारण पदार्थ का घनत्व तो घटा देता है। जब बर्फ पिघलती है तब आयतन घटता है। अब नेक्स्ट देखिए, समय की दृष्टि से दो द्रव P और Q के ताप का जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से 100 डिग्री सेंटीग्रेड तक उतराव चढ़ाव नीचे के आरेख में दिखाया गया है। तो नीचे के आरेख में ध्यान रखेंगे दिखाया गया है। तब इसमें देखते हैं प्रश्न क्या दिया हुआ है, तो इसमें थोड़ा सा नीचे कर लेते हैं इसे। Q का ताप P की तुलना में 100 डिग्री 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर तेज़ी से पहुंचेगा, यानी कि ध्यान रखेंगे यह Q हो गया और P की तुलना में Q का ताप P की तुलना में 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर तेज़ी से पहुंचेगा, यानी कि जो Q है पहले पहुंचेगा P की तुलना में। अब नेक्स्ट देखिए, थर्मोस्टेट संबंधित है तो तापक्रम से। थर्मोस्टेट ताप स्थायी का प्रयोजन है तो तापमान को स्थिर रखना। रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का कार्य है तो सभी जानते हैं एक समान तापमान को बनाए रखना। रेफ्रिजरेटर में खाद्य पदार्थ ताज़ा रखने हेतु सुरक्षित तापमान है तो चार डिग्री सेल्सियस, इससे तापमान कम नहीं किया जाता है, जब बर्फ़ जमाना होता है तभी किया जाता है। ये खाद्य पदार्थ के लिए कह रहा है। जब सीले बिस्कुटों को थोड़ी देर के लिए फ्रिज के अंदर रखा जाता है तो वह कुरकुरे हो जाते हैं, क्योंकि ध्यान रखेंगे फ्रिज के अंदर आर्द्रता कम होती है कम होती है इसलिए अतिरिक्त नमी अवशोषित हो जाती है। अब आगे देखिए नेक्स्ट, कथन कारण, बर्फ का टुकड़ा पेय को ठंडा बना देता है। कारण, तो बर्फ पिघलने के लिए पेय से गुप्त ऊष्मा लेता है जिससे पेय ठंडा हो जाता है। तो ए और आर दोनों सही है और व्याख्या भी है। कथन कारण इस तरह से देने का प्रश्न सेम टू सेम यही बात है कि आपको आधारभूत समझ विकसित करना, जिससे कि परीक्षा में आप आसानी से कर सकें बड़े से बड़े प्रश्न। बड़े शीतगृह संयंत्र प्रशीतक के रूप में अमोनिया का उपयोग करते हैं, जबकि घरेलू प्रशीतरी क्लोरोफ्लोरोकार्बन का उपयोग करते हैं। कारण क्या है, तो अमोनिया को कम दाब एवं परिवेश ताप पर द्रवित किया जा सकता है। तो देखिए यह सही है, लेकिन आर जो सही नहीं है। अब नेक्स्ट देखिए, कथन कारण, यदि फ्रीजर पर बर्फ इकट्ठी होती है तो रेफ्रिजरेटर में शीतलन बुरी तरह से प्रभावित हो जाता है। कारण, बर्फ एक दुर्बल चालक है। तो ए और आर दोनों सही है और स्पष्टीकरण है, यानी फ्रीजर जो हमेशा फ्रीजर कहाँ होता है, हमेशा फ्रीजर ऊपर ही होता है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, शीशे की एक छड़ जब भाप में रखी जाती है तो इसकी लंबाई बढ़ जाती है, साथ ही इसकी चौड़ाई, तो इसकी चौड़ाई भी क्या होती है, बढ़ती है। नीचे दिए हुए एक धातु गोलक और धा, धातु वलय के चित्रों पर ध्यान दीजिए। तो यह गोलक है और यह वलय है। तो इसमें प्रश्न क्या पूछ रहा है देखिए, तो पत्ती से बने धातु वलय के छिद्र में धातु गोलक भर सकता है। यदि गोलक को गर्म करें तो वह अटक जाता है, परंतु यदि धातु वलय को गर्म करें तो वह गोलक के गोलक निकल सकेगा, क्योंकि ता, तापन से प्रसार के कारण वलय का व्यास बढ़ जाएगा। ध्यान रखेंगे, वलय का जो इसका है व्यास क्या होगा, ताप से बढ़ जाएगा और इससे ई जो है इसके अंदर से बाहर निकल जाएगा, क्योंकि ये प्रसारित होगा। जैसे कि कोई तांबा का प्लेट है, इसमें ये छोटा सा छेद है और जब इसको गर्म कीजिएगा तो यह छेद धीरे धीरे क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, यानी कि प्रसारित होगा। अब नेक्स्ट देखिए, दो धातुओं ए और बी की पट्टियां एक साथ मजबूती से जुड़ी हुई है, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। देखिए यह अलग धातु है और यह अलग धातु है, ठीक है, ऊपर वाला अलग। गर्म करने पर ए बी से अधिक फैलती है, ए मतलब ए जो है बी से अधिक फैलती है, यानी कि ए जो है अधिक फैलती है। यदि इस जुड़ी हुई पट्टी को गर्म किया जाए तो यह रूप ग्रहण कर लेगी। तो देखिए जब अधिक फैलेगी तो यह अधिक फैलेगी तो इस तरह से हो जाएगी, उसके बाद फिर इस तरह से हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, फिर उसके बाद इस तरह से हो जाएगा। तो इसको आप ध्यान रखेंगे, यह कम फैलेगा तो इधर फैलेगा तो तनाव होगा। अब नेक्स्ट देखते हैं कथन कारण। तो तांबे के एक टुकड़े को तथा कांच के एक टुकड़े को एक ही तापमान पर गर्म किया गया, उसके बाद स्पर्श करने पर तांबे का टुकड़ा कांच के टुकड़े की अपेक्षा अधिक गर्म लगता है। कारण क्या है? तो तांबे का घनत्व कांच के घनत्व से अधिक होता है। दोनों क्या है, सही है और स्पष्टीकरण नहीं है, दोनों अलग अलग क्षेत्र की बातें हैं लेकिन सही बातें हैं। जब एक ही क्षेत्र की बातें होती है, जब उसकी व्याख्या करता है तब स्पष्टीकरण होता है। ठंड के दिनों में लोहे के गुटके और लकड़ी के गुटके को प्रातः काल में छुएं तो लोहे का गुटका ठंडा लगता है, क्योंकि लकड़ी की तुलना में लोहा उष्मा का अच्छा चालक है। अब आगे देखते हैं, यदि हवा का तापमान बढ़ता है तो उसकी जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता क्या होगी, बढ़ेगी। ध्यान रखेंगे, जैसे जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता, जैसे आप कोई शर्ट पैंट छत पर आप फैला देते हैं तो हवा हवा में क्या होता है, जल्दी सूख जाता है, और हवा नहीं चलता है तो देरी से सूखता है, यानी कि जलवाष्प इसका ख़त्म नहीं हो पाता है। तेज हवा वाली रात्रि में ओस नहीं बनती है, क्योंकि वाष्पीकरण की दर क्या होती है, तेज होती है। वही बात है, जब हवा बहेगी तो वाष्पीकरण की दर क्या होगी, तेज होगी। सही कथन नहीं है तो एयर कंडीशनर और एयर कूलर दोनों आर्द्रता नियंत्रित करते हैं, नहीं, आर्द्रता नियंत्रित नहीं करते हैं। कमरे में लगा हुआ वातानुकूलित नियंत्रित करता है तो केवल आर्द्रता एवं तापक्रम। डेजर्ट कूलर द्वारा शीतलन आधारित है तो वाष्पन शीतलन पर ध्यान रखेंगे। कमरे को ठंडा किया जा सकता है तो कमरे को ठंडा किया जा सकता है, संपीड़ित गैस को छोड़ने से कमरे को ठंडा किया जा सकता है। नेक्स्ट देखते हैं, गीले कपड़े सबसे जल्दी सूख जाएंगे कम आर्द्रता और अधिक तापमान पर, कम आर्द्रता अधिक तापमान पर।
अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें, तो ध्यान रखेंगे गीले कपड़े सबसे जल्दी सूख जाएंगे तो कम आर्द्रता और अधिक तापमान पर। अब नेक्स्ट देखते हैं, जब पानी में नमक मिलाया जाता है तो क्वथनांक बढ़ता है और जमाव बिंदु घटता है। जब पानी में साधारण नमक मिलाया जाता है तो पानी के क्वथनांक बिंदु और हिमांक बिंदु क्रमशः बढ़ेंगे और घटेंगे। कहने का तात्पर्य हो गया कि इसमें ध्यान रखें क्वथनांक बिंदु होगा जो बढ़ेगा और हिमांक बिंदु घटेगा जब पानी में नमक मिलाया जाएगा। अब नेक्स्ट देखिए कथन और कारण। तो ऊंचाई वाले स्थानों पर भोजन पकाने के लिए उसमें नमक मिलाया जाता है। कारण, तो ऊंचाई वाले स्थानों पर तापमान कम होता है। ध्यान रखेंगे दोनों बात सत्य है लेकिन व्याख्या इसका नहीं है, दोनों अलग-अलग क्षेत्र की बात है। थर्मस बोतल में पेय पदार्थों को कुछ समय तक उसी ताप पर रखने के लिए उसकी दीवारों पर परत लगाई जाती है तो रजत का लेप लगा दिया जाता है। थर्मल फ्लास्क में लंबे समय तक तरल गर्म या ठंडा रहता है क्योंकि उसमें संचालन, संवहन एवं विकिरण द्वारा ऊष्मा की कोई हानि या प्राप्ति नहीं होती है, इसीलिए। नेक्स्ट देखिए, गर्मियों में सफ़ेद कपड़े पहनना ज़्यादा आरामदेह है क्योंकि वे उ-, वे अपने ऊपर पड़ने वाली सारी ऊष्मा को परावर्तित कर देते हैं। कथन और कारण देखते हैं। जाड़ों में पहनने के लिए हमें सफ़ेद कपड़ों को वरीयता देना चाहिए और सफ़ेद कपड़े ऊष्मा के अच्छे परावर्तक होते हैं। देखिए ए भ्रामक है किंतु आर क्या है, सत्य है। यह भ्रामक, यह बात सत्य नहीं है लेकिन आर क्या है, सत्य है। सफ़ेद कपड़े ऊष्मा के अच्छे परावर्तक होते हैं, ठीक है। जाड़ों के दिनों में जब आप सफ़ेद कपड़ा पहनिएगा तो ऊष्मा परावर्तित हो जाएगा तो आपको गर्मी महसूस नहीं होगा। तो काला कपड़ा पहनिएगा तब ना ज़्यादा फायदा रहेगा। नेक्स्ट देखते हैं कथन कारण। तो हल्के रंगीन कपड़ों को गर्मी में वरीयता दी जाती है और हल्के रंग ऊष्मा को कम अवशोषित करते हैं, दोनों सही है और स्पष्टीकरण भी है। नेक्स्ट देखते हैं, पसीने का मुख्य उपयोग शरीर ताप नियंत्रण रखने में होता है, यानी स्वेदन में होता है। गर्म मौसम में पंखा चलाने से आराम महसूस होता है क्योंकि हमारा पसीना तेजी से वाष्पीकृत होता है। मिट्टी के घड़े में जल ठंडा रहता है वाष्पीकरण के कारण। एक विशेष दिन व समय में चूरू में 48 डिग्री सेल्सियस व शिमला में 24 डिग्री सेल्सियस तापमान था। सभी रूपों में समान धातु के दो प्यालों में पानी, चूरू में आपको ध्यान रखेंगे पंचानवे डिग्री सेल्सियस व शिमला में इकहत्तर डिग्री सेल्सियस रखा गया है। दोनों में से वह प्याला जो कमरे के तापमान पर पहले पहुंचेगा तो ध्यान रखेंगे इसमें कौन पहुंचेगा, तो तापमान समान होने के कारण दोनों प्याले कमरे के तापमान पर एक ही समय में पहुंचेंगे। ग्रीष्मकाल में आर्द्रता ऊष्मा का अनुभव होता है आर्द्र ऊष्मा का अनुभव होता है तो जब मौसम उमस वाला हो, कहने का मतलब जब बादल छाया रहेगा तब आपको हल्का गर्मी महसूस होगा, क्योंकि परावर्तित जो होती है किरण वो नहीं हो पाएगी। शुष्कता दशा संदर्भित है तो निम्न आर्द्रता से। कथन कारण, ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ जल का क्वथनांक बिंदु घटता है, ऊंचाई के साथ वायुमंडलीय दाब बढ़ता है, ध्यान रखेंगे। तो ए सही है और आर गलत है। कहने का मतलब ऊंचाई बढ़ने के साथ जल का क्वथनांक बिंदु घटता है, इसीलिए जल्दी खाना पक जाता है। वायुमंडलीय वायुमंडल हमारे ऊपर बहुत अधिक दबाव डालता है, परंतु हम इसका अनुभव नहीं करते हैं क्योंकि हमारा रक्त वायुमंडल के दबाव से कुछ अधिक दबाव डालता है। नेक्स्ट देखिए, यानी वायुमंडल दाब से हमारे शरीर का जो रक्त का दाब है ज़्यादा होता है। कथन कारण, तापमान में वृद्धि के साथ ग्लिसरीन की सयनता बढ़ जाती है। तापमान में वृद्धि के वृद्धि अणुओं की गतिज ऊर्जा बढ़ा देती है। ए गलत है, परंतु आर सही है कि तापमान में वृद्धि अणुओं की गतिज ऊर्जा को बढ़ा देती है। प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है क्योंकि अधिक दाब पर पानी अधिक तापक्रम पर उबलने लगता है। प्रेशर कुकर में खाना शीघ्रतापूर्वक बन जाता है क्योंकि बढ़ा हुआ दाब क्वथनांक को बढ़ा देता है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, कथन कारण, तो प्रेशर कुकर में एबोनाइट की हत्था यानी हैंडल लगा होता है, कारण एबोनाइट मजबूत होता है। ए और आर दोनों सत्य है, किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है, ध्यान रखेंगे। यह ऊष्मा का जो क्या होता है, कुचालक होता है, इसीलिए मजबूत तो होता है ठीक है, लेकिन ऊष्मा का कुचालक है इसलिए व्याख्या नहीं हो पाता है। प्रेशर कुकर के अंदर का उच्चतम तापमान निर्भर करेगा तो ऊपर के छेद की क्षेत्रफल व उस पर रखे गए वजन का। कहने का मतलब जो इस पर सीटी रखी जाती है तो जितना वजन होगा तो उतना ही प्रेशर बनाएगा, इसमें तो तापमान अधिक होगा। यदि हल्का वजन होगा तो उठ जाएगा पहले प्रेशर से। जब पानी को जीरो डिग्री सेल्सियस से दस डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है तो इसका आयतन पहले घटता है और तब बढ़ता है। नेक्स्ट देखिए, यदि तापमान 9 डिग्री सेल्सियस से गिराकर 3 डिग्री सेल्सियस कर दिया जाता है तो जल का आयतन पहले घटेगा और बाद में बढ़ेगा। निम्न कथनों पर विचार कीजिए, तो इसमें देखते हैं आपको कि कौन सही होगा। तो ध्यान रखेंगे, इसमें केवल आपको तीन ही सही है, तो हमें गलत को नहीं पढ़ना है। वातानुकूलक में कक्ष वायु के वाष्पित कुंडली में ऊष्मा का निष्कर्षण होता है तथा द्रवणित कुंडली पर ऊष्मा का निरसन होता है, तो इसमें सही कथन केवल तीन ही है। पानी से भरी डॉट लगी बोतल जमने पर टूट जाएगी, क्योंकि सभी जानते हैं कि जमने पर जल का आयतन बढ़ जाता है। जल युक्त गिलास में तैरता हुआ बर्फ का टुकड़ा जब पिघलता है तो पानी का स्तर वहीं रहेगा। नेक्स्ट देखिए, साफ मेघ रहित रातों की तुलना में मेघाच्छादन रातें अपेक्षाकृत गर्म होती है क्योंकि बादल पृथ्वी से छोड़ी गई ऊष्मा को परावर्तित कर देते हैं। कहने का मतलब यह पृथ्वी हो गया, बादल हो गया, तो जो ऊष्मा इधर जाएगा इससे रिटर्न आ जाएगा, इसीलिए गर्म महसूस होता है। ध्यान रखेंगे, बादल आच्छादित रातें स्वच्छ आकाश वाली रातों से अधिक गर्म होती है क्योंकि बादल पृथ्वी या हवा से ऊष्मा का विकिरण रोकते हैं। शीत कोष्टक में भंडारित फल अधिक समय तक चलते हैं क्योंकि श्वसन की दर घटा दी जाती है। हाइड्रोजन से भरा हुआ पॉलीथीन का गुब्बारा पृथ्वी के स्थल से छोड़ा जाता है तो वायुमंडल में ऊंचाई पर जाने पर गुब्बारे के अपमा-, माप में क्या होगी, वृद्धि होगी। कहने का मतलब गुब्बारा इतना है तो वहाँ वायुमंडलीय दाब कम है, तो जैसे जैसे जाएगा तो इसे इसे बढ़ते जाएगा, अंत में वो क्या हो जाता है, फट जाता है। अब नेक्स्ट देखिए, कथन कारण, ऊनी वस्त्र हमें गर्म रखते हैं, ठीक है। ऊनी रेशे एक विशेष प्रकार के प्रोटीन के बने होते हैं जो ऊष्मा के कुचालक होते हैं। बिल ध्यान रखेंगे, ए सही है परंतु आर गलत है। देखिए उस ऊष्मा के ये तो कुचालक होते हैं लेकिन प्रोटीन के नहीं बने होते हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। ऊष्मा कुचालक होते हैं ऊनी वस्त्र, इसीलिए एक जगह से दूसरे जगह ऊष्मा स्थानांतरित नहीं होती है। सही कथन नहीं है तो आर्द्रता के बढ़ने पर वायु में ध्वनि का वेग कम हो जाता है, यह बात सही नहीं है। कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खोलकर आप अंततः कमरे को थोड़ा गर्म कर सकते हैं, यह भ्रम में नहीं रहना है कि रेफ्रिजरेटर खुलेगा तो ठंडा होगा। यदि किसी गैस का आयतन 27 डिग्री सेल्सियस पर संपीड़ित मूल व आधा रह जाए तो उसमें पुनः मूल आयतन प्राप्त कर पाने के लिए गर्म किया जाएगा तो 327 डिग्री सेल्सियस। यह बुक जो है बहुत ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसमें लो लेवल से हाई लेवल के प्रश्न दिए गए हैं। अब देखिए तरंग गति देखेंगे, रेडियो तरंग, एक्स तरंग, प्रकाश तरंग और ध्वनि तरंगों में से वह जो यांत्रिक तरंग है, तो ध्वनि तरंगें क्या है, यांत्रिक तरंग है, ध्यान रखेंगे। रेडियो तरंग, ध्वनि तरंग, एक्स किरण, गामा किरण में अनुदैर्ध्य है, तो धैर्य जो होती है आपको ध्वनि होती है। अब प्रस्थ, अनुप्रस्थ जो तरंग होता है, प्रस्थ का मतलब क्या हो जाएगा, प्रकाश, अनुप्रस्थ हो जाएगा प्रकाश, ध्वनि धैर्य हो जाएगी, तो इस बात को ध्यान रखेंगे। तो अनुदैर्ध्य तरंग है तो ध्वनि तरंगे। वायु में ध्वनि की तरंग होती है तो अनुदैर्ध्य होती है। दीर्घ रेडियो तरंगें परावर्तित होती है तो आयन मंडल से, ध्यान रखेंगे। और 640 किलोमीटर की ऊंचाई के ऊपर क्या है, आयन मंडल है। बेतार के तार का संपर्क पृथ्वी के धरातल को परावर्तित किया जाता है तो आयनोस्फीयर द्वारा। रेडियो तरंगों के विक्षेपण के लिए वायुमंडल के स्तरों में जो स्तर उत्तरदायी है वह है आयन मंडल। प्रकाश, ऊष्मा, ध्वनि, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक में से तरंगें जो शून्य में संचरण नहीं कर सकती है तो ध्वनि तरंगें शून्य में संचरण नहीं कर सकती, इसके लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, लेकिन प्रकाश के लिए कोई माध्यम जरूरी नहीं है। ऊष्मा के लिए भी आपको ध्यान रखेंगे माध्यम की आवश्यकता होती है। कॉस्मिक किरणें है तो आवेशित कण कॉस्मिक किरण है। कॉस्मिक किरण की खोज किसने की थी, तो विक्टर हेस ने। अब नेक्स्ट देखिए, कॉस्मिक किरणों के संबंध में सही कथन नहीं है, तो ये विद्युत चुंबकीय तरंगें होती है, बात सही नहीं है। परा उच्च आवृत्ति की तरंगें साधारणतः संचारित की जाती है, तो अंतरिक्ष तरंगों के रूप में। दो उत्तरोत्तर श्रृंग अथवा दो उत्तरोत्तर गर्त के बीच की दूरी को कहते हैं तरंग दैर्ध्य कहते हैं। कहने का मतलब इस तरह से हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, तरंग दैर्घ्य हो जाएगा। ये हो जाएगा गर्त, ये हो जाएगा क्या, श्रृंग। विद्युत चुंबकीय तरंगों का वेग होता है, तो ध्यान रखेंगे तीन गुणे दस पर घात माइनस आठ मीटर प्रति सेकेंड माइनस में होगा, ध्यान रखेंगे। क्रिस्टल की संरचना जानने के लिए प्रयोग में लाया जाता है, तो यक्स किरणें। नेक्स्ट देखिए, एक रडार जो शत्रु के वायुयान की उपस्थिति का पता लगाता है प्रयोग करता है, तो रेडियो तरंग का। जब समताप मंडल में ओजोन का अवक्षय होता है तो पृथ्वी के धरातल पर पतित विकिरण की तरंगदैर्ध्य होती है, तो दस पर घात माइनस सात मीटर। रात्रि दृष्टि उपकरणों में प्रयोग किया जाता है, तो अवरक्त तरंगे। दृश्य प्रकाश, इंफ्रारेड, अल्ट्रावायलेट, माइक्रोवेव में दूरसंचार के लिए प्रयुक्त तरंगे हैं, तो माइक्रोवेव जो है आपको दूरसंचार के लिए प्रयोग होता है। नेक्स्ट देखिए, टेलीविज़न दर्शक डिश एंटीना प्रयुक्त करते हुए बरसात में उपग्रह सिग्नल प्राप्त नहीं करते हैं, क्योंकि क्यों नहीं करते हैं, तो एंटीना छोटे होते हैं। वर्षा की बूंदें रेडियो तरंगों की ऊर्जा अवशोषित करती है और वर्षा की बूंदें रेडियो तरंगों की ऊर्जा की मूल दशा को विचलित करती है, तो उपयुक्त सभी बातें क्या है, सत्य है। एफएम प्रसारण सेवा में प्रयुक्त होने वाले आवृत्ति बैंड का प्रसारण होता है, तो अट्ठासी से एक सौ आठ मेगा हर्ट्ज के बीच। और एफएम का फुल फॉर्म क्या होता है, तो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन होता है, ध्यान रखेंगे, ये भी पूछा गया है कई बार। आंतों के रोगों के निदान में उपयोग किया जाता है, तो एक्स किरणों का। सीटी स्कैन करने में प्रयोग लाई जाती है, तो एक्स किरणें। अब ध्वनि के बारे में देखते हैं, इससे तो प्रश्न निश्चित रूप से बनते हैं। अब नेक्स्ट देखिए, माध्यमों में जल, इस्पात, नाइट्रोजन में ध्वनि की चाल आरोही क्रम में होगी, तो ध्यान रखेंगे सबसे अधिक जो ध्वनि की चाल होगी अधिक आपको नाइट्रोजन में, ए, सबसे कम होगी नाइट्रोजन में। आ, ए, म-, आरोही क्रम का मतलब बढ़ते क्रम, जैसे एक दो तीन हो गया चार पाँच, तो नाइट्रोजन, उसके बाद हो जाएगा आपको जल, उसके बाद हो जाएगा इस्पात। सबसे जान लीजिए कि वायु में जो ध्वनि की चाल क्या होती है, मतलब कि गैस में, गैस कह सकते हैं, गैस में कम होती है। कितना होता है, तीन सौ बत्तीस मीटर प्रति सेकंड होता है। उसके बाद आपको होता है जल में आपको पंद्रह सौ के लगभग में होगा, ध्यान रख लीजिएगा। और इस्पात में सबसे अधिक होता है, और इस्पात में इक्यावन सौ तीस होता है, और इससे भी अधिक होता है आपको एल्युमिनियम में। एल्युमिनियम कितना होता है, तो ध्यान रखेंगे चौंसठ सौ बीस आपको मीटर प्रति सेकंड होता है, ध्यान रखेंगे। सबसे अधिक एल्युमिनियम में होता है, लुसेंट में भी दिया हुआ है, और सबसे कम गैस में होता है।
वायु द्रव धातु निर्वात में ध्वनि की वेग अधिकतम होगी तो धातु में, धातु में भी किसमें, तो एल्युमिनियम में। निर्वात जल वायु इस्पात में ध्वनि की वेग अधिकतम होगी तो इस्पात में। ठोस द्रव गैस ध्वनि तरंगों का सबसे तीव्र प्रगमन होता है तो ठोस में, ठोस में भी किसमें, एल्युमिनियम में। अब नेक्स्ट देखिए आपको यदि V A V W V S क्रमशः वायु जल इस्पात ध्वनि की गति होगी तो उधर छोड़ दीजिए कि ध्वनि की गति जो होगी आपको ध्यान रखेंगे सबसे पहले होगी आपको कम वायु में, उसके बाद होगी आपको जल में, और उसके बाद होगी आपको ध्यान रखेंगे इस्पात में। तो इसको ध्यान रखना है, इसी तो मिलाने के लिए दिया है, कंफ्यूज करने के लिए। लगभग 20 डिग्री सेंटीग्रेड तापक्रम पर ध्वनि की गति हवा, ग्रेनाइट, पानी और लोहे में अधिकतम रहेगी। तो ध्यान रखेंगे लोहे में, क्योंकि धातु में अधिक होती है, तो ग्रेनाइट तो धातु है नहीं। अब नेक्स्ट देखिए, ग्रेनाइट चट्टान है। ध्वनि तरंगें ठोस तथा गैस दोनों माध्यम में चल सकती है और ठोस में अधिक होती है। ध्वनि आर पार नहीं जा सकती है और नहीं चल सकती है निर्वात में, उसके लिए माध्यम होना जरूरी है। जब एक ध्वनि तरंग एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो वह राशि जो अप-, अपरिवर्तित रहती है, तो आवृत्ति में कोई परिवर्तन नहीं होता है। म्यूजिक कन-, कंसर्टर्स के लिए हॉल की दीवारों को ध्वनि का अवशोषण करना चाहिए। हॉल को दीवार पर देखेंगे इस तरह से फरट्ठा और इस तरह से कुछ अवशोषक पदार्थ लगाए रहते हैं ताकि हॉल गूंजे नहीं। स्पष्ट रूप से प्रतिध्वनि सुनने के लिए परावर्तक सतह और सुनने वाले, सुनने वाले मध्य कम से कम दूरी होनी चाहिए, तो इसको ध्यान रखना है 16.5 मीटर और ग्राउंड फिगर में 17 मीटर। अब नेक्स्ट देखिए, ध्वनि का वायु में वेग अनुमानतः होता है तो 330 मीटर, कई बुकों में 32 दिया है तो 32 ही ध्यान रखना है। चंद्रमा के धरातल पर दो व्यक्ति एक दूसरे से बात नहीं सुन सकते हैं, क्यों? तो चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है। एक, अब उसके लिए तो माध्यम चाहिए। एक अंतरिक्ष यात्री अपने सहपाठी को चंद्रमा की सतह पर सुन नहीं सकता, क्यों नहीं सुन सकता? ध्वनि प्रचारित करने का माध्यम नहीं होता है। विकिरण संवहन चालन में वह जिसके लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, तो विकिरण के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। सूर्य है तो पृथ्वी पर आपको देता है प्रकाश, तो क्या उसके लिए गर्मी महसूस होता है, तो क्या उसके लिए माध्यम है? माध्यम की कोई आवश्यकता नहीं है। अब नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो कम लंबाई की बांसुरी से निम्न आवृत्ति की तरंगें उत्पन्न होती है। ध्वनि शैलों में केवल अनुदैर्ध्य प्रत्यस्थ तरंगों के रूप में प्रगामी होती है। तो देखिए उपयुक्त में सही है, तो दोनों क्या है, सही नहीं है, ध्यान रखेंगे।
ध्वनि आपको प्रत्यास्थ नहीं, ध्वनि अनुदैर्ध्य तरंग है, ध्यान रखेंगे। पराश्रव्य तरंगों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पराश्रव्य तरंग के बारे में ध्यान रखना है कि ये कीड़ों को नष्ट करती है, ये कपड़ों से धूल हटाकर उन्हें साफ कर सकती है, इनका उपयोग बीमारियों के उपचार के लिए किया जाता है, ये स्वचालित दरवाजे को नियंत्रित कर सकती है और सभी सही हैं। और पराश्रव्य तरंगें जो है हम नहीं सुन सकते हैं, क्या कर सकते हैं, हम नहीं सुन सकते हैं। उसको कौन सुनते हैं, तो उसको आपको ध्यान रखना है, कुत्ता, बिल्ली, चमगादड़ ये सारे सुनते हैं, हम नहीं सुन सकते हैं, क्योंकि बीस हज़ार हर्ट्ज से बीस, बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज के बीच में की ध्वनि को हम सुन सकते हैं। इधर अश्रव्य होता है, इसको भी नहीं सुन सकते हैं, इसके बीस हज़ार हर्ट्ज से ज़्यादा होगा तो पराश्रव्य हो जाएगा, इसको भी हम नहीं सुन सकते हैं। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, पराश्रव्य वे ध्वनियाँ हैं जिनकी आवृत्ति होती है बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक। देखिए पराश्रव्य दिया हुआ है। और, और श्रव्यता यानी अश्रव्य भी इसे कहा जाता है, ध्यान रखेंगे, और अश्रव्य भी कहा जाता है। तो बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज के बीच में यह श्रव्य होगा, ठीक है। और अश्रव्य होगा बीस हर्ट्ज से आपको कम होगा, बीस हर्ट्ज से कम होगा। एक जैव पद्धति जिसमें पराश्रव्य ध्वनि उपयोग किया जाता है सोनोग्राफी में। चमगादड़ अंधेरी रातों में उड़ सकते हैं, अपना शिकार भी कर सकते हैं। इसका कारण क्या है, तो वे पराध्वनि तरंगे निकालते हैं और उन्हीं के द्वारा निर्देशित होते हैं। एक तरह से वो रडार सिस्टम पूर्ण रूप से विकसित कर लिए हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसमें ध्यान देना है कि इनमें से सही कौन है, तो हृदय अपश्रव्य आवृत्ति पर कंपन करता है। मैक संख्या ध्वनि की गति का वर्णन करने के लिए प्रयोग में लाते हैं। कहने का मतलब अगर 332 मीटर प्रति सेकेंड जो होता है एक मैक होता है, अब इसमें अगर 5 मैक कह रहा है तो समझिए कि 332 में 5 को गुणा कर दीजिएगा उतना मीटर प्रति सेकेंड हो जाएगा। ये फाइटर प्लेन इसे 3 मैक तक 4 मैक तक उड़ती हैं। अब मैक्स हो गया है। अब उसके बाद देखें पराश्रव्य ध्वनि की आवृत्ति 20,000 हर्ट्ज से अधिक होती है तो हो गया है। पराध्वनिक जेट की उड़ान के कारण नुकसान होता है तो ओजोन परत को ध्यान रखेंगे, जो कि पराबैंगनी किरण को सोख कर हमारी पृथ्वी की और मानव जाति और वनस्पति की रक्षा करता है। कथन कारण, समुद्र तल के निकट मैक संख्या 1 पर जा रहे वायुयान की चाल की तुलना में 15 किलोमीटर की ऊंचाई पर मैक संख्या 1 पर जा रहे वायुयान की चाल अधिक होगी, अधिक होती है। कारण ध्वनि की गति परवर्ती माध्यम के ताप पर निर्भर करती है। ए गलत है, परंतु क्या है, आर सही है, यार सही है। ध्वनि की प्रबलता मापी जाती है तो आयाम से मापी जाती है। ऐसे ध्वनि की प्रबलता जो है डेसिबल में मापी जाती है, लेकिन आयाम से ही मापी जाती है। डेसिबल प्रयोग में लाया जाता है तो ध्वनि की तीव्रता और स्तर मापने के लिए।
नेक्स्ट देखिए, जब दो लोग आपस में बात करते हैं तब ध्वनि उत्पन्न होती है तीस डेसिबल। सौ डेसिबल का जो रौ का प्रबलता स्तर संगत होगा तो यंत्र कारखाने के शोर से, यानी यंत्र कारखाने का ध्वनि कितना होगा, सौ डेसिबल। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार एक नगर के लिए सुरक्षित ध्वनि प्रदूषण स्तर है तो पैंतालीस डेसिबल से अधिक जो होगा असुरक्षित होगा, यह सुरक्षित होगा। मनुष्यों के लिए शोर की सह सीमा करीब करीब होती है पचासी डेसिबल, यानी कि पचासी डेसिबल तक वह सुन सकता है, लेकिन यदि जहाँ पंचानवे से अधिक होगा तो आदमी के लिए बहुत ही हानिकारक हो जाता है। नेक्स्ट देखिए, मनुष्यों के लिए मानक ध्वनि स्तर है साठ डेसिबल तक ठीक ठाक है, मिला जुला के चल जाएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, एक मजदूर रेल की पटरी पर कार्य कर रहा था। एक लड़का कुछ दूरी पर अपने कान पटरियों पर रखकर जब मजदूर द्वारा मजदूर द्वारा की जाने वाली हथौड़े की आवाज़ को सुनता है तो उसे दो बार आवाज़ सुनाई देती है। कारण देखिए, यह रेल की पटरी हो गया, ठीक है, यहाँ हथौड़ा को इसको पीटा जा रहा है, ठीक है, पीटा, यहाँ कान लगाया हुआ है, तो यहाँ पहले तो यह ध्वनि सुनाई देगी, क्यों? क्योंकि इक्यावन सौ जो है आपको इक्यावन सौ तीस मीटर के लगभग में आपको लोहा में चाल होती है ध्वनि की, ठीक है, और वायु में कितना होता है तीन सौ बत्तीस मीटर। तो पहले तो यह सुनाई दे दिया, फिर वायु का एक बार सुनाई दिया, तो दो बार इसी को कहा गया कि दो बार सुनाई देगा। अब नेक्स्ट देखते हैं कथन कारण। तो जब हम ठोस से गैसीय अवस्था में जाते हैं तब ध्वनि की गति कम हो जाती है, सही बात है। ठोस से जब गैस में जाएंगे तो ध्वनि की गति क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। अब उसमें देखते हैं तो केवल ये एक ही सही है, तो देख लीजिए एक ही सही है। अब नेक्स्ट देखते हैं, जब सितार और बांसुरी पर एक ही स्वर बजाया जाए तो उनमें उत्पन्न ध्वनि का भेद किया जाता है केवल ध्वनि गुणता के अंतर के कारण। अब कथन देखते हैं कारण, तो अनुरणन विशेषतः बड़े गिरजाघरों और बड़े भवनों में होता है। कम से कम इस तरह से जो रहता है तो ध्वनि क्या होती है, एक दूसरे से गूंजती है तो बार बार आवाज़ सुनाई देता है, लगता है कि एक व्यक्ति चार बार बोल रहा है। अब नेक्स्ट देखिए, दीवारों, छतों, धरातल से अपवर्त्य ध्वनि परावर्तन हो सकता है, सही बात है, दोनों क्या है, सही है और स्पष्टीकरण भी है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है, तो इसमें ध्यान रखेंगे कि विस्तृत रूप ये दोनों सही नहीं है तो उतना हमें क्या दिमाग लगाना है, आगे देखते हैं। नेक्स्ट देखिए, इंफ्रारेड एक्स किरणें दृष्टिगोचर प्रकाश रेडियो तरंगों में से तरंग लंबाई सबसे अधिक होती है, तो रेडियो तरंग की तरंग लंबाई सबसे अधिक होती है। एक टीवी सेट को चलाने के लिए टीवी रिमोट नियंत्रित इकाई द्वारा प्रयोग किया जाता है अवरक्त विकिरण और रेडियो तरंग का। देखिए इसको हंड्रेड परसेंट याद रखना है क्योंकि आए दिन एग्जाम में पूछे जाते रहे हैं। टेलीविज़न के दूरस्थ नियंत्रण के लिए जिस विद्युत चुंबकीय विकिरण का उपयोग किया जाता है वह है अवरक्त विकिरण। जब टीवी का स्विच ऑन किया जाता है तो श्रव्य और दृश्य दोनों एक साथ शुरू होते हैं, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें, देखिए तो दूरदर्शन प्रसारण में चित्र संदेशों को संचरण होता है तो आयाम मॉड्यूलेशन द्वारा, ध्यान रखेंगे। <clears throat> इसी को बोला जाता है आपको एफ एम, एफ एम यानी फ्रीक्वेंसी और मॉड्यूलेशन। टेलीविज़न प्रसारणों में श्रव्य, श्रव्य संकेतों को प्रेषित करने के लिए प्रयुक्त तकनीक है तो आवृत्ति आरोपण। एक रेडियो स्टेशन से 30 मीटर बैंड पर प्रसारण होता है तो इस स्टेशन द्वारा प्रेषित वाहक तरंगों की आवृत्ति होगी तो 10 मेगा हर्ट्ज होगी। अब नेक्स्ट देखिए कथन कारण, तो रेडियो तरंगें चुंबकीय क्षेत्र में बंकित हो जाती हैं। रेडियो तरंगों की प्रकृति विद्युत चुंबकीय है, तो ध्यान रखेंगे ए गलत है और आर सही है कि रेडियो तरंगों की प्रकृति विद्युत चुंबकीय है। अब विद्युत धारा सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर तो यही आ गया, विद्युत धारा ध्यान रखेंगे। 100 वाट का बिजली का बल्ब 10 घंटे जलता है, 5 रुपये प्रति यूनिट की दर से विद्युत खर्चा होगा तो 5 रुपये। देखिए जितना इसमें आता है उतना का गुणा करके कोई भी अंक हो 1000 से क्या करना है, भागा दे देना है। जैसे देखिए एक हज़ार सौ हो गया गुणे दस गुणे पाँच, यदि कह देता कि दस, दस दिन जलता है तो 10 इसमें गुणा कर देते तो इसमें कटाएंगे तो हो जाएगा आपको 5, अगर 10 रहता है दस पचास हो जाएगा 50। तो इसी तरह से जितना आता है उतना गुणा करके 1000 का भागा दे देना है। 100 वाट का <clears throat> बिजली का बल्ब यदि 10 घंटे जले तो बिजली का खर्च होगा, देखिए 100 वाट हो गया, 100 वाट 10 घंटा जलता है तो बस 1000 का भागा दे दीजिए, कट जाएगा तो हो जाएगा 1 इकाई यूनिट। अब नेक्स्ट देखते हैं, 1 किलोवाट घंटा का मान होता है तो तीन दशमलव छः गुणे दस पर घात छः जूल। 100 वाट के एक बल्ब को 4 घंटे तक स्विच ऑन रखा जाता है तो प्रयुक्त विद्युत ऊर्जा की इकाई होगी तो 0.4 यूनिट होगी। नेक्स्ट देखिए, बिजली की खपत की बिल आधारित होती है तो किलोवाट घंटा वाटेज के मान पर। यदि 60 वाट का बल्ब प्रतिदिन 5 घंटे प्रयोग किया जाए तो 30 दिन में बिजली का खर्च होगा तो 9 यूनिट। देखिए 60 वाट 5 घंटे 30 दिन प्रयोग किया जाता है तो बिजली का खर्च कितना होगा, 1000 का भागा दे दीजिए, ठीक है। तो 0 से 0 का हो गया, कट गया। <clears throat> अब बचा यहाँ 10, तो यहाँ देखिए 10 बचा तो 5 दूना के 10 हो जाएगा, दो तिहाई छः, तो तीन तीन तिरी के कितना हो जाएगा 9 यूनिट। अब नेक्स्ट देखते हैं, एक मकान में 2 बल्ब लगे हैं, उनमें से एक दूसरे से अधिक प्रकाश देता है तो सही कथन है, तो कम प्रकाश वाले बल्ब में रेजिस्टेंस प्रतिरोध कम होगा, ध्यान देंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें देखिए तो 220 वोल्ट जनरेटर में एक बल्ब जुड़ा है, धारा 0.5 एम्पियर है तो बल्ब की शक्ति होगी 110 वाट। दो समांतर प्रतिरोधों वाले सर्किट का कुल प्रतिरोध एक दशमलव चार जीरो तीन किलो, किलो ओम है। यदि एक प्रतिरोध का मान दो, दो किलो ओम है तो दूसरे प्रतिरोध का मान होगा 4.7 किलो ओम। नेक्स्ट देखते हैं, विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर आधारित युक्ति है डायनेमो तथा विद्युत मोटर। डायनेमो से बिजली उत्पादन हेतु कथित रूप से प्रयोग में लाते हैं, वास्तव में तो ऊर्जा का परिवर्तक होता है। डायनेमो परिवर्तित करता है तो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में डायनेमो परिवर्तित करता है, जो मोटर होता है विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। अब नेक्स्ट देखिए, टरबाइन व डायनेमो से बिजली प्राप्त करने में विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं तो मैकेनिकल ऊर्जा। जब वैद्युत ऊर्जा गति में परिवर्तित होती है तब ऊर्जा की कोई हानि नहीं होती है। विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने वाली युक्ति है तो विद्युत मोटर। देखिए विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में विद्युत मोटर ही बदलती है। ऐसा उपकरण जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर दे वह कहलाता है, तो वह कहलाता है आपको बैटरी। ध्यान देंगे। नेक्स्ट देखिए, कम वोल्टेज पर कार्य करने पर विद्युत मोटर प्रायः जल जाते हैं क्योंकि वे अधिक विद्युत धारा खींचते हैं जो वोल्टेज के प्रतिलोमानुपाती होती है। फरा फराडे स्थिरांक है तो सार्वभौमिक स्थिरांक है। अब नेक्स्ट देखिए, मोटर कार बैटरी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो ध्यान देना है कि वोल्टता सामान्यतः 12 वोल्ट होती है और धारिता को एम्पियर घंटा में व्यक्त करते हैं। कथन सही है। वह धातु जो रोशनी के बल में फिलामेंट के रूप में प्रयोग होती है टंगस्टन होता है, सभी जानते हैं। नेक्स्ट देखिए, कैडम निकेल कैडमियम बैटरी का प्रयोग होता है तो कैलकुलेटर, ट्रांजिस्टर, कार्डलेस इलेक्ट्रॉनिक उपकरण में। बिजली के बल्ब का तंतु बना होता है टंगस्टन का। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो निम्नलिखित कथनों पर विचार करते हैं, देखते हैं तो उपयुक्त में से कथन सही कौन है। तो एक साधारण बिजली के बल्ब के अपेक्षाकृत अल्प जीवन होता है क्योंकि, ध्यान रखें, क्योंकि फिलामेंट क्या होता है, तार का एक समान नहीं होता है। अब उसके बाद बल्ब पूर्ण रूप से निर्वाचित नहीं किया जा सकता है और फिलामेंट के सहायक तार उच्च ताप पर पिघल जाते हैं। तीनों कथन क्या है, सही है। अब नेक्स्ट देखिए, जलते हुए विद्युत बल्ब के तंतु का सामान्यतः होता है तो 2000 डिग्री सेल्सियस से 2500 डिग्री सेल्सियस के बीच में ताप होता है। कथन कारण, तड़ित चालक इमारतों को नष्ट होने से बचाते हैं, ठीक है। ए ए आवेश को पृथ्वी तक भेज देते हैं, दोनों सही है और व्याख्या भी है। तो तड़ित चालक का आविष्कार कौन किए थे, तो बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किए थे और यह बना होता है आपको तांबा का। तीन पिन बिज, बिजली के प्लग में लंबी पिन को जोड़ना चाहिए तो आधार सिरे से। अब नेक्स्ट देखिए, विद्युत उपकरणों में अर्थ का उपयोग होता है सुरक्षा के लिए। आपस में जुड़ी दो आवेशित वस्तुओं के बीच विद्युत धारा नहीं प्रवाहित होती है यदि वे समान विभव पर हों। सर्वाधिक विद्युत चालकता वाला तत्व है चांदी, उसके बाद है आपको क्या? सोना, उसके बाद क्या है? तांबा, उसके बाद क्या है? तांबा, उसके बाद क्या है? एल्यूमिनियम। ध्यान रखेंगे तो चांदी, सोना, तांबा, एल्यूमिनियम क्रम में है, इसे ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, माइका, तांबा, स्वर्ण, चांदी में विद्युत का सर्वोत्तम चालक है चांदी। मेंज विद्युत प्रदाय में फ्यूज का प्रयोग एक सुरक्षा युक्ति के रूप में होता है। फ्यूज के विषम में सही कथन है तो इसका गलनांक निम्न होना आवश्यक है, ध्यान रखेंगे, तब न गलेगा तो ज़्यादा विद्युत होगा तो संपर्क टूट जाएगा। फ्यूज का सिद्धांत है तो विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव। फ्यूज में प्रयुक्त होने वाले तार की विशेषता होती है तो उच्च प्रतिरोधक शक्ति और निम्न गलनांक। अब नेक्स्ट देखते हैं, घर की सुरक्षित विद्युत सप्लाई के लिए उपयोग में लाने वाली फ्यूज तार जिस धातु की बनी होती है उसका गलनांक कम होता है, प्रतिरोध अधिक होता है। हैलोजन लैंप का तंतु होता है तो टंगस्टन एवं सोडियम की मिश्र धातु का। कथन देखते हैं कारण, तो एक धातु का तार तापक्रम बढ़ जाता है जब उसके बीच विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है। क्या है? सही है। और यह जो है गलत है, तो गलत को हमको नहीं ध्यान देना है, केवल सही पर ध्यान देना है, समय का अभाव है। अब नेक्स्ट देखिए, घरेलू विद्युत तार स्थापन मूलतः समांतर क्रम से संबंध है। घरेलू विद्युत सप्लाई के दौरान काले रंग का आवरण युक्त धारा है तो उदासीन, ध्यान रखेंगे। मानव शरीर के विद्युत प्रतिरोध के परि, परिमाण की कोटि होती है दस घात चार ओम। सामान्य ट्यूबलाइट में होती है तो आर्गन के साथ मरकरी वेपर। सी एफ एल का पूर्ण रूप है तो कॉम्पैक्ट फ्लोरिसेंट लैंप होता है सी एफ एल का। अब नेक्स्ट देखते हैं कथन कारण, तो light emitting diode L E D lamp compact fluorescent lamp C F L की तुलना में अधिक अवधि अधिक लंबी सेवा प्रदान करते हैं। कारण क्या है? तो light emitting diode L E D lamp compact fluorescent lamp C F L की तुलना में अधिक ऊर्जा देने में दक्ष होते हैं। तो दोनों कथन सत्य है और स्पष्टीकरण भी है। नेक्स्ट देखिए, अब इसमें देखते हैं आपको कार्बनिक प्रकाश उत्सर्जित diode organic light emitting diode का उपयोग बहुत से साधनों के अंकीय प्रदर्श डिजिटल डिस्प्ले सर्जित करने के लिए किया जाता है। द्रव क्रिस्टल प्रदर्श की तुलना में आपको ओ एल ई डी प्रदर्श किस प्रकार लाभकारी हैं? तो लाभकारी है आपको ए ओ एल ई डी प्रदर्श नम्य प्लास्टिक स्तरों पर संविरचित किए जा सकते हैं, सही है। आपको ओ एल ई डी के प्रयोग से वस्त्र में अंतःस्थापित उत्परिवर्तनीय प्रदर्श रोड रोल्ड अप डिस्प्ले बनाए जा सकते हैं। और उसके बाद आपको हो जाएगा ओलेड के प्रयोग से पारदर्शी आपको प्रदर्श संभव है। तीनों कथन क्या हैं, सत्य हैं। अब नेक्स्ट देखिए, फ्लोरोसेंट ट्यूब यानी प्रतिदीप्ति बल्ब भरी जाती है तो मरकरी और नियॉन गैस से। अब नेक्स्ट देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इसका पूरा आपको सेट उपलब्ध कराया जाएगा। एक बिजली के बल्ब की अपेक्षा फ्लोरोसेंट ट्यूब को अधिमान दिया जाता है क्योंकि तो फ्लोरोसेंट ट्यूब बिजली के बल्ब की अपेक्षा वैद्युत ऊर्जा का प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तन अधिक मात्रा में करती है। श्वेत प्रकाश को नली में पैदा करते हैं तो मरकरी अणुओं को दोलित करके। विद्युत बल्ब के अंदर होती है तो नाइट्रोजन तथा आर्गन गैस। अब नेक्स्ट देखते हैं, प्रतिदीप्ति नलिकाओं के साथ चोक आसंजित होता है, चोक कुंडली लाइन वोल्टता बढ़ाती है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश उत्पन्न करने के लिए सीएफएल पारा वाष्प और संदीपक का प्रयोग करता है, जबकि एलईडी लैंप अर्धचालक पदार्थों का प्रयोग करता है। ठीक है, सही है। उसके बाद देखते हैं, एलईडी लैंप की तुलना में सीएफएल कम ऊर्जा सक्षम है, ये दोनों बात सत्य है। एक तार में बहती हुई विद्युत धारा एवं विभवांतर प्रत्येक को दो गुना बढ़ा दिया जाए तो विद्युत शक्ति चार गुना बढ़ जाएगी। अब नेक्स्ट देखिए, अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें तो दो तारों की लंबाइयाँ, व्यास, प्रतिरोधकताएं सभी एक अनुपात दो के अनुपात, एक अनुपात दो के अनुपात में है। तो अगर पतले तार का प्रतिरोध दस ओम है तो मोटे तार का प्रतिरोध होगा, मोटे तार का भी प्रतिरोध क्या होगा, दस ओम ही होगा। समान प्रकार की छोटी बूंदें भी वोल्ट आवेशित की गई है, यदि एन बूंदें मिलकर एक बड़ी बूंद बनाती है तो इस बूंद का विभव होगा तो एन पर एन पर घात दो बाई तीन वोल्ट होगा। अब नेक्स्ट देखते हैं कथन कारण, तो परिणामित्र का प्रयोग वोल्टता के उच्चयन अथवा अपचयन के लिए किया जाता है, ध्यान रखेंगे, सही है। समान प्रकार की छोटी बूंदें भी वोल्ट तक आवेशित की गई है, यदि एन बूंदें मिलकर एक बड़ी बूंद बनाती है तो इस बूंद का विभव होगा तो दो बाई तीन एन पर दो बाई तीन वोल्ट होगा। अब नेक्स्ट देखिए, ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होते हैं तो एसी वोल्टेज को आपको उपचयन या अपचयन करने के लिए ट्रांसफार्मर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, ट्रांसफार्मर का उपयोग होता है तो प्रतिवर्ती धारा विभव को उच्चाई अथवा अपचाई करने के लिए। किसी एसी जनित्र अथवा डीसी जनित्र में एक मूलभूत अंतर यह है कि एसी जनित्र में सर्पी वलय होते हैं जबकि डीसी जनित्र में दिक् परिवर्तन होता है। मोबाइल चार्जर होता है तो एक अपचाई ट्रांसफर होता है। अब नेक्स्ट देखिए, अब इसमें देखते हैं कुछ युक्तियां संबंधित ऊर्जा रूपांतरण नीचे दिए गए हैं। तो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक जनरेटर यांत्रिक को यांत्रिक को आपको ध्यान रखेंगे विद्युत ऊर्जा में करता है तो ध्यान रखेंगे। इसमें देखिए ऑप्शन दिया होगा, देख लेते हैं इसी तरह हम लोग। एक इलेक्ट्रिक जनरेटर तो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में करता है, तो इलेक्ट्रिक जनरेटर सही करता है। इलेक्ट्रिक मोटर विद्युत, इलेक्ट्रिक मोटर विद्युत क्या करता है, तो विद्युत से यांत्रिक ऊर्जा में, तो विद्युत ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा में बिल्कुल सही करता है। डीजल इंजन तो प्रकाश से विद्युत ऊर्जा में, डीजल इंजन प्रकाश से विद्युत ऊर्जा में थोड़ी ना करता है, तो यह गलत है। डीजल इंजन जो होता है आपको, अब नेक्स्ट देखिए, तो इस प्रकार से एक और दो सही है, तीन सही नहीं है। और चार भी देख लेते हैं, तो सोलर सेल रासायनिक से यांत्रिक ऊर्जा में, तो सोलर सेल रासायनिक ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा में यह भी नहीं करता है, ध्यान रखेंगे। उपरोक्त गुणों में से सुमेलित है तो केवल दो ही सही था। प्रतिवर्ती धारा उपयुक्त नहीं है तो स्टोरेज बैटरी को चार्ज करने होती प्रतिवर्ती धारा उपयुक्त नहीं है। प्रतिवर्ती धारा को डी से धारा में परिवर्तित करने वाली युक्ति है, कई बार एग्जाम में इसे पूछा गया, रेक्टिफायर होगा, इसे ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट देखिए, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं इसे। अभिकथन और कारण, तो भारत में विद्युत वितरण कंपनियां विद्युत खपत की गणना किलोवाट घंटा यानी किलोवाट घंटे में करती है। तो कारण, भारत में विद्युत प्रणाली साठ हर्ट्ज आवृत्ति पर काम करती है, ए सही है, परंतु आर क्या है, गलती है, यह पचास हर्ट्ज पर काम करती है। विद्युत खपत को बढ़ते क्रम में प्रदर्शित कर रहा है, तो ध्यान रखेंगे विद्युत बढ़ते क्रम में तो पंखा, पंखा से ज़्यादा टेलीविज़न, विद्युत प्रेस, इलेक्ट्रिक केटली। पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का कारण है तो भूक्रोड को अंदर की चक्रक धाराएं, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं आपको चालकता, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अतिचालक का लक्षण है तो शून्य पारगम्यता अतिचालक का लक्षण है। और अतिचालक कौन होता है, तो अतिचालक जो होता है सबसे ज़्यादा चांदी होता है, ध्यान रखेंगे। वह तापमान जिस पर अतिचालकता अत्यधिक आर्थिक महत्व की हो सकती है, जिसमें लाखों रुपए की बचत हो, तो सामान्य तापमान पर। किसी अतिचालक द्वारा प्राप्त आपको अधिकतम ताप है तो लगभग 133 केल्विन। नौ आविष्कृत उच्च ताप अतिचालक है तो सिरेमिक ऑक्साइड, ध्यान रखेंगे नौ आविष्कृत उच्च ताप अतिचालक है। अर्धचालक की चालकता ताप पर होती है यानी शून्य डिग्री केल्विन पर होती है तो शून्य होती है। अब नेक्स्ट देखिए, एक अर्धचालक में विद्युत चालन होता है तो इलेक्ट्रॉन्स और होल्स दोनों के द्वारा। किसी अर्धचालक का प्रतिरोध गर्म करने पर घटता है। निकट अतीत में हिग्स बोसान कण के अस्तित्व के संसूचन के लिए किए गए प्रयत्न लगातार समाचारों में रहे हैं। इस कारण इस कण की खोज यह है कि महत्व है कि यह, यह हमें समझने में मदद करेगा कि मूल कणों में संहति क्यों होती है। अब नेक्स्ट देखिए, परम शून्य तापमान पर अर्धचालकों में विद्युत प्रतिरोध हो जाता है तो संपूर्ण अनंत हो जाता है। तांबा, जर्मेनियम, ग्रेफाइट, चांदी में अर्धचालकों की तरह ट्रांजिस्टर प्रयोग होती है तो जर्मेनियम का जो है अर्धचालक के रूप में प्रयोग किया जाता है। आप ध्यान रखें ट्रांजिस्टर एक महत्वपूर्ण भाग है तो जर्मेनियम का क्योंकि प्रयोग होता है। ट्रांजिस्टर बनाने के लिए सर्वाधिक प्रयुक्त पदार्थ है तो सिलिकॉन है, अर्धचालक है। अब नेक्स्ट देखिए कथन कारण, तो तड़ित चालकों को बनाने में लोहे की छड़ों की अपेक्षा तांबे की छड़ों को वरीयता दी जाती है, ध्यान रखेंगे। और लोहे की तुलना में तांबा विद्युत का अधिक सुचालक है और वायुमंडलीय परिस्थितियों में सरलता से ऑक्सीकृत नहीं होता है। दोनों सही है और व्याख्या भी है। अब नेक्स्ट देखते हैं, अब इसमें नेक्स्ट देखते हैं, देखिए तो तड़ित यानी बिजली चमकना से वृक्ष में आग भी लग सकती है क्योंकि इसमें अत्यधिक मात्रा में होती है विद्युत ऊर्जा। अर्धचालक हैं तो सिलिकॉन तथा जर्मेनियम क्या है सभी जानते हैं, इसको ध्यान रखना है, अर्धचालक हैं। भारत सरकार ने झामा के निर्यात पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया है क्योंकि उसमें से ऐसी धातु, ऐसे तत्व निकल निकाल सकते हैं जिसमें जिसका उपयोग ट्रांजिस्टर में होता है, वह तत्व है जर्मेनियम। एल्युमिनियम, सिलिकॉन, चांदी, सीसा में वह तत्व जो अर्धचालक है तो सभी जानते हैं सिलिकॉन है। अब नेक्स्ट देखिए, अब नाभिकीय भौतिकी आ गया, इससे प्रश्न पूछे जाते हैं, सुमेलित कीजिए। तो मेसान की खोज हिडेकी युकावा ने की और पोजिट्रॉन की खोज सी डी एंडरसन और यू एफ एस ने की, ध्यान रखेंगे। पोजिट्रॉन की खोज सी डी एंडरसन एवं यू एफ हेस ने की। सूर्य तथा तारों में ऊर्जा उत्पादन का सिद्धांत जो दिया था कि एच ए बेंथेन दी थी, यानी कि जो चार हाइड्रोजन होता है हीलियम में रूपांतरित होते रहता है, जिससे निरंतर क्या होता है ऊर्जा सूर्य देता है, सूर्य में संलयन अभिक्रिया होती है। पारा यूरेनियम तत्वों का संश्लेषण जी टी सी बोर्ग ने दिया। <clears throat> सही सुमेलित कीजिए। तो ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी डिजिटल क्रिप्टो करेंसी है, सही नहीं है तो किसी परमाणु के नाभिक का टूटना संलयन कहलाता है, ध्यान रखेंगे, सही बात नहीं है। कथन कारण, इस तरह से प्रश्न तो बनते ही हैं। अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने रॉयल सोसाइटी के समक्ष कहा था कि मनुष्य को नाभिकीय शक्ति कभी नहीं उपलब्ध होगी। कारण, उसे यह विश्वास था कि आइंस्टाइन का नियम फेल हो जाएगा और मात्रा ऊर्जा में परिवर्तित नहीं होगी। इसमें ध्यान रखेंगे, दोनों बात सही भी है और व्याख्या भी है। वह कण जिसका आविष्कार करने का दावा किया जा रहा है अल्बर्ट आइंस्टाइन के सापेक्षवाद सिद्धांत को गलत साबित करने में जोखिम में डाल सकता है, तो माइक्रोवेव फोटान है, ध्यान रखेंगे।
साइक्लोट्रॉन प्रयुक्त किया जाता है तो प्रोटॉन को त्वरित करने के लिए। पेयजल में गामा उत्सर्जक समस्थानिक है या नहीं, इसकी पुष्टि की जा सकती है तो प्रस्फुरण गणक से की जाती है। दृश्य किरणों, एक्सरे और पराबैंगनी और रक्त विकिरण में से सर्वाधिक ऊर्जा होती है तो एक्सरे में होती है। ऊर्जा के संदर्भ में विभिन्न विद्युत चुंबकीय विकिरणों का आरोही क्रम, आरोही क्रम का तात्पर्य होता है बढ़ते क्रम, ध्यान रखेंगे। तो रेडियो तरंग, माइक्रोवेव और रक्त विकिरण, दृश्य प्रकाश, पराबैंगनी, एक्स किरणें, गामा किरणें में सबसे ज़्यादा क्या होता है, चुंबकीय विकिरण होता है, विद्युत चुंबकीय। अब नेक्स्ट देखते हैं, तारे अपनी ऊर्जा प्राप्त करते हैं तो नाभिकीय संलयन तथा गुरुत्वीय संकुचन से। सितारों में अक्षय ऊर्जा के स्रोत का कारण है तो इसमें ध्यान रखेंगे हाइड्रोजन का हीलियम में परिवर्तन, यानी कि जो चार हाइड्रोजन होता है हीलियम का निर्माण करता है। सूर्य से सूर्य से उत्पन्न ऊर्जा का स्रोत है नाभिकीय संलयन, और हाइड्रोजन जो बम होता है उसमें भी नाभिकीय संलयन होता है, और परमाणु बम में विखंडन होता है, सभी जानते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें, तो एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत होता है तो सौर सेलें होती है। सौर शक्ति उत्पादन के लिए प्रौद्योगिकियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो प्रकाश वोल्टीय प्रक्रिया एक प्रौद्योगिकी है जो कि प्रकाश के विद्युत में प्रत्यक्ष रूपांतरण द्वारा विद्युत जनन करती है, जबकि सौर तापीय प्रक्रिया एक प्रौद्योगिकी है जो सूर्य के किरणों का उपयोग ताप जनित करने के लिए करती है, जिसका आगे विद्युत जनन प्रक्रिया में उपयोग किया जाता है। ध्यान रखेंगे यह सही है। अब नेक्स्ट देखिए, उसमें केवल एक ही सही था। अब नेक्स्ट देखिए, इसमें नहीं एक सही है और नहीं दो सही है, तो सही है नहीं है तो पढ़ना क्या है। नेक्स्ट देखिए, इसको भी छोड़ देते हैं। सोलर सेल में उपयोग किया जाता है तो सिलिकॉन का सोलर सेल में उपयोग किया जाता है। प्रकाश वोल्टीय सेल होते हैं तो सौर सेल में। फोटोवोल्टीय सेल संबंधित है तो सौर ऊर्जा से, ध्यान रखेंगे। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, तो इसको भी देख लेते हैं। इसमें विचार करने योग्य है, छोड़ने योग्य नहीं है, तो ध्यान रखेंगे इसका कि नाभिकीय रिएक्टर में स्वपोषी श्रृंखला अभिक्रिया संभव है, क्योंकि क्यों संभव है तो प्रत्येक विखंडन अभिक्रिया में अपेक्षाकृत अधिक न्यूट्रॉन निर्मुक्त होते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद द्रुत न्यूट्रॉन ग्रेफाइट द्वारा धीमे किए जाते हैं, यानी कि ग्रेफाइट जो होता है एक तरह से मंदक का काम करता है, तो इसमें क्या हो जाएगा, एक और तीन सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, परमाणु रिएक्टर है तो परमाणु रिएक्टर आणविक भट्टी है और इसका आविष्कार ध्यान रखेंगे 1942 में एनरिको फर्मी द्वारा अमेरिका में किया गया था, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नाभिकीय संलयन रिएक्टरों में, रिएक्टरों के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो साधारणतया उनकी टोकमाक डिजाइन होती है और वे बहुत अधिक तापक्रम पर कार्य करते हैं, इनमें से सही है। नाभिकीय रिएक्टर और परमाणु बम में अंतर है कि नाभिकीय रिएक्टर में श्रृंखला अभिक्रिया नियंत्रित होती है, जबकि परमाणु बम में श्रृंखला अभिक्रिया नियंत्रित नहीं होती है, ध्यान रखेंगे। उसमें अनियंत्रित नाभिकीय विखंडन होता है। आधुनिक आयुर्विज्ञान विज्ञान में, आयुर्वैज्ञानिक विज्ञान में नाभिकीय औषधियाँ नैदानिक और उपचार के प्रभाव उपकरणों के रूप में उभर रही है। ये वास्तव में रेडियो आइसोटोप्स हैं। एक रेडियोधर्मी तत्व नाभिकीय ईंधन जिसके भारतवर्ष में बड़े भंडार पाए जाते हैं, तो थोरियम का, और कहाँ पाए जाते हैं तो ध्यान रखेंगे केरल में पाए जाते हैं। अब नेक्स्ट देखिए, प्राकृतिक में यूरेनियम की तुलना में थोरियम के कहीं अधिक भंडार हैं, सही बात है। उत्खनन प्राप्त खनिज से मिलने वाली प्रति इकाई द्रव्यमान ऊर्जा की तुलना की जाए तो थोरियम प्राकृतिक यूरेनियम की तुलना में कहीं अधिक ऊर्जा उत्पन्न करता है, यह भी सही है। और थोरियम यूरेनियम की तुलना में कम नुकसानदेह अपशिष्ट उत्पादित करता है, यानी कचरा कम उत्पादित करता है, यह भी बात क्या है, सत्य है। भविष्य में उसका प्रयोग किया जाएगा। भारत अंतर्राष्ट्रीय ताप नाभिकीय प्रायोगिक रिएक्टर का एक महत्वपूर्ण सदस्य है। यदि यह प्रयोग सफल हो जाता है तो भारत का तत्कालिक लाभ है, तो यह विद्युत उत्पादन के लिए संलयन फ्यूजन रिएक्टरों का निर्माण कर सकता है। अब नेक्स्ट देखिए, भारत के संदर्भ में अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी IAEA के अतिरिक्त नयाचार यानी एडिशनल प्रोटोकॉल का अनुसमर्थन करने का निहितार्थ है, तो असैनिक परमाणु रिएक्टर IAEA के रक्षा उपायों के अधीन आ जाते हैं। भारत के कुछ परमाणु रिएक्टर IAEA सुरक्षा उपायों के अधीन रखे जाते हैं, जबकि अन्य इस सुरक्षा के अधीन नहीं रखे जाते हैं। क्यों? तो क्योंकि कुछ आयातित यूरेनियम का प्रयोग करते हैं और अन्य घरेलू आपूर्ति का, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, यह बुक जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। कैडमियम, थोरियम, प्लूटोनियम, यूरेनियम तत्व में परमाणु ईंधन की श्रेणी में नहीं आता है, तो कैडमियम परमाणु ईंधन की श्रेणी में नहीं आता है, तो ध्यान रखेंगे थोरियम, प्लूटोनियम, यूरेनियम आता है। अब नेक्स्ट देखिए, कैडमियम, थोरियम, प्लूटोनियम, यूरेनियम तत्व में परमाणु ईंधन की श्रेणी में नहीं आता है, तो कैडमियम ध्यान रखेंगे, ये तो हो ही गया था, नहीं आता है, तो थोरियम, प्लूटोनियम आता है। अब नेक्स्ट <clears throat> next देखते हैं, मोनाजाइट, थोरियम, बेरिलियम, क्रोमियम में से अणुशक्ति से संबंधित खनिज नहीं है, तो क्रोमियम क्या है, नहीं है, तो कौन है, ध्यान रखेंगे, तो बेरिलियम, थोरियम, मोनाजाइट आपको अणुशक्ति से संबंधित है।
यूरेनियम, थोरियम, रेडियम तथा हीलियम में में से ईंधन नहीं है, तो कौन नहीं है? तो हीलियम ध्यान रखेंगे ईंधन नहीं है। तो क्या है? रेडियम, थोरियम, यूरेनियम ईंधन है। यूरेनियम, थोरियम, कैल्शियम, प्लूटोनियम में से नाभिकीय ईंधन के रूप में प्रयोग नहीं किया जाता है, तो कैल्शियम का नहीं किया जाता है, बाकी सभी का किया जाता है। अब नेक्स्ट देखते हैं, यूरेनियम, थोरियम, प्लूटोनियम और लेड में से परमाणुीय ईंधन के रूप में नहीं होता है, तो लेड का जो होता है नहीं होता है, और प्लूटोनियम, थोरियम और यूरेनियम यह जो होता है सब लास्ट का जो स्टेज होता है इन तीनों का, यह सीसा में परिवर्तित हो जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, जर्कोनियम, यूरेनियम, मोलिब्डेनम तथा वेनेडियम में से न्यूक्लियर बम बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है, तो यूरेनियम का सभी जानते हैं। परमाणु बम का सिद्धांत आधारित है नाभिकीय विखंडन पर, और नाभिकीय विखंडन पर भी अनियंत्रित नाभिकीय विखंडन पर। रेडियोधर्मी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से सही है, तो क्या सही है? तो रेडियोधर्मिता एक नाभिकीय अणु है, सही है। नेक्स्ट देखिए, परमाणु बम का कार्यकारी सिद्धांत यूरेनियम का नाभिकीय विखंडन है, और हाइड्रोजन बम का कार्यकारी सिद्धांत ड्यूटेरियम का नाभिकीय संलयन है। और हाइड्रोजन बम कब बनाया गया था? तो ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ बावन में यह प्रयोग किया गया था, और 45 में प्रयोग किया था परमाणु बम का। हाइड्रोजन बम आधारित है, तो ये तो हो गया। हाइड्रोजन बम विकसित किया गया था एडवर्ड टेलर द्वारा उन्नीस सौ बावन में, ध्यान रखेंगे डेट भी पूछा गया है। समृद्ध यूरेनियम होता है तो प्राकृतिक यूरेनियम जिसमें रेडियोधर्मी यूरेनियम 235 आइसोटोप का घटक कृत्रिम रूप से बढ़ाया जाता है। यूरेनियम के रेडियोधर्मी विघटन का अंतिम उत्पाद है तो सीसा, लेड, उसका क्या होता है रेडियोधर्मी जो होता है यूरेनियम होता है, सीसा में अंतिम रूप में बदलता है। एक रेडियो एक्टिव पदार्थ की अर्ध आयु चार महीने है, इस पदार्थ के तीन चौथाई का क्षय होने में लगेगा समय, तो आठ महीने लगेगा। नेक्स्ट देखिए, किसी विघटन नाभिक विघट नाभिक तत्व की अर्ध आयु पाँच वर्ष होती है, तो बीस वर्ष बाद वह विघट नाभिक पदार्थ में जो अंश बच, बचा जा सकता है वह है आपको एक बटा सोलह। एक रेडियोधर्मी पदार्थ की अर्ध आयु दस दिन है, इसका अभिप्राय यह है कि पदार्थ के तीन बटा चार भाग का विघटन बीस दिनों में हो जाएगा। एस्टेटाइन, फ्रेंसियम, ट्रिटियम, जर्कोनियम में से एक रेडियो एक्टिव नहीं है, तो कौन नहीं है? तो जर्कोनियम रेडियो एक्टिव नहीं है, तो कौन है? Francium, tritium, astatine. Uranium दो सौ तैंतीस, दो सौ आपको चौंतीस, दो सौ पैंतीस और दो सौ उनचालीस में से यूरेनियम समस्थानिक जो परमाणु ऊर्जा संयंत्र में बिजली उत्पादन में होता है तो यूरेनियम 235 का होता है, सभी जानते हैं। अब नेक्स्ट देखिए, यूरेनियम, लोहा, तांबा, एल्युमिनियम में से विद्युत उत्पन्न करने के लिए उपयोग होता है तो यूरेनियम का। रेडियोधर्मी पदार्थ उत्सर्जित करते हैं तो अल्फा कण, बीटा कण और गामा कण। अगर चालू नाभिकीय रिएक्टर में कंट्रोल छड़ों का उपयोग नहीं किया जाए तो चेन श्रृंखला प्रतिक्रिया सीमा से बाहर चली जाएगी और काफ़ी विस्फोट हो जाएगा। भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा केंद्र है तारापुर, मुंबई में है। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र बार्क के महानिदेशक हैं तो अजीत कुमार मोहंती हैं। 12 मार्च 2019 को बने हैं, ध्यान रखेंगे, अभी तक हैं। ध्रुव पूर्णिमा साइरस भारतीय शोध रिएक्टर हैं। भारत के न्यूक्लियर रिएक्टर्स में प्रयुक्त होता है तो यूरेनियम 238 का। कल्पक्कम प्रसिद्ध है परमाणु शक्ति संयंत्र के लिए और कहाँ है? तमिलनाडु में है, ध्यान रखेंगे तमिलनाडु में। और इसमें यूरेनियम का, गलित यूरेनियम का प्रयोग होता है। इंदिरा गांधी आणविक अनुसंधान केंद्र स्थित है, ध्यान रखेंगे तमिलनाडु में स्थित है। अब नेक्स्ट देखते हैं, Indira Gandhi centre for atomic research atomic minerals directorate for exploration and research, ध्यान रखेंगे यह कहाँ है? तो यह आपको है कल्पक्कम में। और एक्सप्लोरेशन एंड रिसर्च कहाँ है? हैदराबाद में है। हरीशचंद्र रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ है? प्रयागराज में है। और Saha institute of nuclear physics, इसको ध्यान रखना है, इसको रेलवे के लिए ध्यान रखना है, कई बार पूछा गया तो कोलकाता में है। अब नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित संगठनों पर विचार कीजिए। तो विचार करना है तो इनमें से ऊर्जा विभाग के अंतर्गत सभी आते हैं, देख लीजिए। परमाणु खनिज अनुसंधान एवं अन्वेषण निदेशालय है, गुरु जल बोर्ड है और भारतीय रेयर अर्थ लिमिटेड है और भारतीय यूरेनियम कॉरपोरेशन है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, सुमेलित है राज शक्ति, तो कल्पक्कम हो जाएगा तमिलनाडु में, नरोरा उत्तर प्रदेश में, ककरापाड़ा गुजरात में और ट्राम्बे महाराष्ट्र में। सुमेलित करते हैं, देखिए तो राजस्थान परमाणु ऊर्जा संयंत्र रावत भाटा कोटा राजस्थान में है, नरौरा परमाणु ऊर्जा संयंत्र उत्तर प्रदेश में है और मद्रास परमाणु ऊर्जा संयंत्र कल्पक्कम में है और कैगा परमाणु ऊर्जा संयंत्र आपको कर्नाटक में है, कैगा कर्नाटक। अब ध्यान देंगे उपयुक्त में से परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थित है तो ध्यान रखेंगे नरौरा उत्तर प्रदेश में है और कल्पक्कम तमिलनाडु में है, ध्यान रखेंगे। घाटशिला जो है आपको तांबा के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट देखते हैं, भारत का वह परमाणु संयंत्र जो चार भूकंपीय पेटी में अवस्थित है तो नरौरा। तमिलनाडु के कुडनकुलम में रूस परमाणु भट्टियों की जितनी इकाइयां लगाने पर राजी हुआ है वह है छः इकाई लगेगा। कल्पक्कम के फास्ट ब्रीडर टेस्ट रिएक्टर में प्रयुक्त ईंधन है तो प्लूटोनियम है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, इसमें केवल प्राकृतिक यूरेनियम, इसमें कह रहा है कि उपयुक्त के सत्य कथन कौन है, तो सत्य को देख लेते हैं। इसमें प्लूटोनियम कार्बाइड और प्राकृतिक यूरेनियम कार्बाइड का मिश्रण ईंधन के रूप में प्रयोग होता है, ध्यान रखेंगे। और इसमें 200 मेगावाट से अधिक परमाणु विद्युत उत्पन्न की जाएगी। तो यह बात जो है कल्पक्कम फास्ट ब्रीडर रिएक्टर के बारे में, यह दोनों बात सही है। कल्पक्कम के फास्ट ब्रीडर रिएक्टर में जो शीतलक प्रयोग में लाया जाता है वह द्रवित, ध्यान रखेंगे, सोडियम होता है। अब नेक्स्ट देखिए, एक नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का कार्य होता है तो न्यूट्रॉन की गति को कम करना, यानी मंदक के रूप में काम करता है यह भारी जल। अब नेक्स्ट देखिए, नाभिकीय संयंत्रों में ग्रेफाइट का उपयोग किया जाता है तो मंदक के रूप में, मंदक की तरह, और स्नेहक के रूप में भी किया जाता है। ग्रेफाइट का जो होता है स्नेहक के रूप में। नाभिकीय रिएक्टर में मंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है तो भारी पानी और सादा पानी का। शीघ्रो शीघ्रोत्पादी रिएक्टर है, बिजली पैदा करने वाला एक नाभिकीय रिएक्टर है जो बिजली उत्पन्न कर सकता है तो विखंडन प्रक्रिया के द्वारा। अब नेक्स्ट देखिए, एक ब्रीडर रिएक्टर वह है जो विखंडन होने वाले पदार्थ को उसमें अधिक उत्पन्न करता है जितना वह जलाता है। तो द ध्यान रखेंगे, एक ब्रीडर रिएक्टर वह है जो विखंडन होने वाले पदार्थ को उससे अधिक उत्पन्न करता है जितना वह जलाता है। The nuclear of power corporation of India अब दूसरे देशों को प्रेशराइज्ड हेवी वाटर रिएक्टर्स निर्यात करने की स्थिति में है। इन रिएक्टर्स की क्षमता होगी तो 220 मेगावाट तथा 440 मेगावाट। काकरापारा, कैगा, कुडनकुलम, तारापुर में से वह नाभिकीय शक्ति संयंत्र जिसकी कुल स्थापित क्षमता अधिकतम है तो कुडनकुलम की क्षमता अधिक है। पोखरण नाभिकीय परीक्षण 1974 में आधिकारिक कोड था। देखिए यह जो प्रश्न है ध्यान रखेंगे, यह प्रश्न बहुत ही ब्रह्मास्त्र है कि 1974 का आधिकारिक कोड क्या था तो स्माइलिंग बुद्धा था, ठीक है। और यह कहाँ किया गया था तो पोखरण। कहाँ किया गया था तो राजस्थान में किया गया था। किसके शासनकाल में तो इंदिरा गांधी के शासनकाल में। कब हुआ था तो डेट भी याद रखना है तो 18 मई को हुआ था, 18 मई 1974 को। 18 मई 100% याद रखें, 18 मई उन्नीस सौ चौहत्तर स्माइलिंग बुद्धा। अब देख ध्यान देना है, अब जो द्वितीय परमाणु परीक्षण हुआ था पोखरण में ही हुआ था द्वितीय परीक्षण, वह आपको एक ग्यारह मई उन्नीस सौ अंठानवे को और एक तेरह मई तेरह मई उन्नीस सौ अंठानवे को किया गया था। दो परमाणु परीक्षण किया गया था। अटल बिहारी वाजपेयी का शासनकाल था और राजस्थान में ही किया गया था। और ध्यान रखेंगे राजस्थान में किया गया था। और उसमें ध्यान रखेंगे इसका जो कोड नेम था तो इसका कोड नेम था आपको शक्ति था। कोड नेम क्या था? शक्ति। इसका स्माइलिंग बुद्धा था, इसका शक्ति था। मई उन्नीस सौ अंठानवे में पोखरण में भारत ने पांच परमाणु परीक्षण किए थे। पोखरण स्थित है तो राजस्थान में। नेक्स्ट देखिए, अब कंप्यूटर एवं सूचना प्रौद्योगिकी किया गया, इससे तो आपको रेलवे में काफ़ी प्रश्न पूछे जाते हैं।
तो कंप्यूटर एवं सूचना प्रौद्योगिकी। तो कंप्यूटर का जनक पितामह कहे जाते हैं चार्ल्स बेबेज के, और हिंदी नाम कंप्यूटर क्या है तो संगणक होता है, सभी जानते हैं। इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किया गया तो डॉक्टर एलन एम ट्यूरिंग द्वारा। डिजिटल कंप्यूटर विकसित किया गया तो ब्रिटेन में। टू जी स्पेक्ट्रम में अक्षर जी का तात्पर्य है जनरेशन से, ध्यान रखेंगे। एक पेन ड्राइव एक हटाई जाने वाली द्वितीय भंडारक एकक है। माउस है तो इनपुट डिवाइस, माउस क्या है? Input device. नेक्स्ट देखिए, मॉनिटर, प्रिंटर, माउस तथा प्लॉटर में से आउटपुट डिवाइस नहीं है तो माउस क्या है? आउटपुट डिवाइस नहीं है, ध्यान रखेंगे। और बाकी जो क्या है आउटपुट डिवाइस है तो उसमें प्रिंटर, मॉनिटर और प्लॉटर आउटपुट है। Monitor, touch screen, printer, plotter में से वह जो आउटपुट डिवाइस नहीं है तो टच स्क्रीन जो है आउटपुट डिवाइस नहीं है, तो मॉनिटर, प्रिंटर, प्लॉटर है। आजकल सबसे अधिक प्रयुक्त होने वाली इनपुट डिवाइस है तो कीबोर्ड एवं माउस। कंप्यूटर में प्रयुक्त माउस की बॉडी लगभग 40 वर्ष पूर्व बनाई गई थी। उस समय यह बना था, लकड़ी का बना था। अब नेक्स्ट देखिए, माउस के दो बार क्लिक करने पर सूचना जाती है सीपीयू में। कीबोर्ड के केबल को कंप्यूटर के जिस पोर्ट पर लगाते हैं वह है यूएसबी पोर्ट। कंप्यूटर के बारे में देखते हैं तो इसमें ध्यान रखेंगे, आंकड़ों के भंडारण वाली एक सक्षम युक्ति है तो इसमें हाँ है, ध्यान रखेंगे। तो आंकड़ों के भंडारण वाली एक सक्षम युक्ति है, सही बात है। आंकड़ों के विश्लेषण करने के लिए सक्षम है, यह भी सही बात है। अब नेक्स्ट देखते हैं, पूर्ण गोपनीयता बनाए रखने में भी सक्षम है, सही है। कभी कभी वायरस द्वारा आक्रामित होता है, यह भी सही है। तो चारों इस तरह से क्या है, सही है। पुराने और प्रयुक्त कंप्यूटर या उनके पुर्जों के असंगत अव्यवस्थित निपटाने के कारण ई अपशिष्ट के रूप में पर्यावरण में निर्मुक्त होते हैं तो बेरिलियम, कैडमियम, क्रोमियम, पारद, सीसा जो कि बहुत ही हानिकारक प्रदूषण है। साधारण शब्दों में नेटवर्कों का नेटवर्क कहलाता है तो इंटरनेट को। इंटरनेट है तो कंप्यूटर पर आधारित अंतर्राष्ट्रीय सूचनाओं का तंत्र है। नेक्स्ट देखिए, digital subscriber line, dial up service, leased line और केबल मोडेम में से सबसे धीमी इंटरनेट कनेक्शन सेवा है तो डायल अप सर्विस का। वेबसाइट खुलने के बाद वेब ब्राउजर द्वारा प्रदर्शित पहले पृष्ठ को कहा जाता है तो होम पेज। अपने ब्राउजर में सहेज कर किसी पसंदीदा वेबसाइट को जल्दी से एक्सेस करने का एक तरीका है तो बुकमार्क। इंटरनेट सिस्टम प्रयोग करता है तो ट्री टोपोलॉजी का। इंटरनेट कार्य करता है तो केवल पैकेट स्विचिंग पर, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, एम एस डॉस का सर्वप्रथम विमोचन हुआ तो उन्नीस सौ इक्यासी में।
ब्लूटूथ तथा वाईफाई के बीच यह अंतर है कि ब्लूटूथ 2.4 गीगाहर्ट्ज रेडियो आवृत्ति पट प्रयुक्त करता है, जबकि वाईफाई 2.4 गीगाहर्ट्ज अथवा 5 गीगाहर्ट्ज आवृत्ति पट कर सकता है। ध्यान रखेंगे। गूगल की मुफ्त पब्लिक वाईफाई सेवा प्रदान करने वाला देश का पहला रेलवे स्टेशन है तो मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन। यह करंट के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट देखिए, यह उच्च गति डेटा संचरण के लिए प्रकाश को माध्यम के रूप में प्रयुक्त करता है और यह एक बेतार प्रौद्योगिकी और वाईफाई से कई गुना तीव्रतर है। तो यह जो संदर्भ किसके बारे में कहा गया है तो लाईफाई के संदर्भ में कहा गया है। दोनों बात सत्य है। लाईफाई के संबंध में सही कथन है तो लाईफाई देख लेते हैं। तो लाईफाई के संबंध में सभी क्या हैं, सत्य हैं। तो लाईफाई का विस्तृत रूप लाइट डिफेलिटी यानी प्रकाश तदरूपता है और लाईफाई द्वारा 10 जीबी प्रति सेकेंड डाटा को एक किलोमीटर की परिधि में भेजा जा सकता है। ध्यान रखेंगे, लाईफाई द्वारा, वाईफाई द्वारा तो कुछ ही दूरी पर होता है और लाईफाई द्वारा आप ध्यान रखेंगे एक किलोमीटर की परिधि में भेजा जा सकता है आपको 10 जीबी प्रति सेकेंड डाटा। भारत में 29 जनवरी 2018 को इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा पायलट प्रोजेक्ट के रूप में लाईफाई का सफल परीक्षण किया गया था। कब? तो 29 जनवरी 2018 को। अब नेक्स्ट देखते हैं, कंप्यूटर व्यवस्था जो जोड़ती है तथा विभिन्न देशों में सूचना संकलित कर सैटेलाइट द्वारा विश्व में पहुंचाती है उसे कहते हैं निक नेट। आभासी निजी परिपथ, ध्यान रखेंगे, यानी कि वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क है। तो यह निजी इंटरनेट पर बना कंप्यूटर परिपथ है जो प्रयोक्ताओं की अपनी संस्था के परिपथ में प्रवेश करने की सुविधा देता है और प्रेषित की जा रही सूचना को सुरक्षित रखता है। अब नेक्स्ट देखिए, महेश वर्णवाल NCERT का संपूर्ण जो बुक है मास्टर वीडियो चैनल पर उपलब्ध है, आप उसे जाकर देख सकते हैं। फिजिकल और नेटवर्क लेयर के बीच पाई जाती है तो डाटा लिंक लेयर। तलाश है तो इंटरनेट एक मल्टीमीडिया पोर्टल तथा एक ऑप्टिकल करेक्टर रिकॉग्निशन OCR Devanagari में सॉफ्टवेयर सी डेक द्वारा संचालित है। अब नेक्स्ट देखते हैं, पहचान प्लेटफॉर्म आधार खुला ओपन एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस उपलब्ध कराता है, इसका अभिप्राय है तो इसे किसी भी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण के साथ एकीकृत किया जा सकता है। और परितारिका यानी आयरिस, आयरिस कहाँ होता है? आँख में, का प्रयोग कर ऑनलाइन प्रमाणीकरण संभव है। अब नेक्स्ट देखिए, साइबर आक्रमण आक्रमण की चोरी के डर से बचने हेतु सेंटर फॉर डेवलपमेंट और एडवांस कंप्यूटिंग ने एक नए सॉफ्टवेयर विकास किया है जिसे कहते हैं नयन। अब नेक्स्ट देखिए, भारत में साइबर सुरक्षा घटनाओं पर रिपोर्ट करना इसके लिए विधिवत विधितः अधिदेदा अधिदेशात्मक यानी सेवा प्रदाता, डेटा सेंटर और कारपोरेट निकाय के लिए सही है। भारत में किसी व्यक्ति के साइबर बीमा कराने पर निधि की हानि, भरपाई एवं अन्य लाभों के अतिरिक्त सामान्यतः निम्नलिखित लाभ दिए जाते हैं। तो निम्नलिखित लाभ दिए जाते हैं, ध्यान रखेंगे। तो यह कोई मैलवेयर कंप्यूटर तक उसकी पहुंच बाधित कर देता है तो कंप्यूटर प्रणाली को पुनः प्रचालित करने में लगने वाली लागत है। यदि साइबर बलात् ग्रहण होता है तो इस हानि को न्यूनतम करने के लिए विशेषज्ञ परामर्शदाता की सेवाएं लेने पर लगने वाली लागत है। यदि कोई तीसरा पक्ष मुकदमा दायर करता है तो न्यायालय में बचाव करने में लगने वाली लागत है। अब नेक्स्ट देखते हैं, पहला साइबर लॉ जो भारत में ई कॉमर्स के लिए कानूनी ढांचा प्रदान करता है तो सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000। भारत ने सुपर कंप्यूटर परम का निर्माण किया गया पुणे में। भारत के सर्वप्रथम स्वदेशी विकसित कंप्यूटर का नाम है परम। भारतीय सुपर कंप्यूटर का जनक कहला, कहलाते हैं तो विजय भाटकर। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर परियोजना है तो अनुपम है। सुपर कंप्यूटर के लिए शब्द लंबाई की प्रयास होती है तो चौंसठ बीट तक होती है, ध्यान रखेंगे, यह इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट देखते हैं, सबसे बड़ा, सबसे तेज, सबसे महंगा कंप्यूटर है तो सुपर कंप्यूटर। विश्व का द्रुतगम कंप्यूटर निष्पादित कर पाता है जून 2021 की स्थिति में तो 442 पेटाफ्लॉप्स। विश्व का सबसे तेज कंप्यूटर है तो जापान का Fugaku. Super computer magic cube को बनाया तो चीन ने। वाई टू के समस्या का संबंध है तो ईस्वी सन के अंतिम दो अंतिम दोनों शब्दों के शून्य हो जाने की दशा में उनकी प्रतिस्थानी ढूंढने से। वाई टू के समस्या ध्यान रखेंगे, एक वायरस से संबंधित है। अब नेक्स्ट देखिए, सुपर कंप्यूटर, क्वांटम कंप्यूटर परम दस हज़ार तथा आईबीएम चिप्स में मस्तिष्क की कार्यप्रणाली की नकल करने वाला सबसे छोटा सबसे तीव्र गति वाला कंप्यूटर होगा तो क्वांटम कंप्यूटर सबसे आपको तीव्र गति वाला और छोटा होगा। सुमेलित है तो वाई वाई टू के एक कंप्यूटर है, ध्यान रखेंगे। गठिया यूरिक एसिड है यानी कि रोग है। ध्वनि प्रदूषण डेसिबल में माप की जाती है। परम दस हज़ार सुपर कंप्यूटर है भारत का और एडोब सॉफ्टवेयर है। अब नेक्स्ट देखिए, डब्ल्यू एल एल का अर्थ है wireless in local loop. Indian Institute of Remote Sensing स्थित है देहरादून में, सभी जानते हैं। उद्योग जो चुंबकीय स्याही गुण पहचान का प्राथमिक प्रयोग करता है तो बैंकिंग में। जिस प्रकार के कंप्यूटरों का सर्वाधिक प्रयोग किया जाता है वह है तो माइक्रो कंप्यूटर, ध्यान रखेंगे। एक डिजिटल घड़ी में हो सकता है तो एम्बेडेड कंप्यूटर। नेक्स्ट देखिए, लेजर प्रिंटर में प्रयुक्त होती है सेमीकंडक्टर अर्धचालक लेजर। डेस्कटॉप छपाई के लिए आमतौर पर प्रयोग किया जाता है लेजर प्रिंटर का। डेजी व्हील प्रिंटर है तो एक इम्पैक्ट प्रिंटर है। इंटरनेट पर डब्ल्यू डब्ल्यू का अर्थ है तो world wide web. World wide web का आविष्कार माना जाता है, देखिए इस प्रश्न को ध्यान रखना है, टी बर्नर्स वर्नर्स ली को। वर्ल्ड वाइड वेब एक हाइपर मीडिया सिस्टम है क्योंकि दूसरे कंप्यूटर संसाधनों को यह जोड़ता है। नेक्स्ट देखिए, कंप्यूटर पर लिखित लिंक लिंक्ड जानकारी के संग्रह को जो इंटरनेट के माध्यम से उपलब्ध होती है उसे कहा जाता है तो वर्ल्ड वाइड वेब। ब्लूटूथ तकनीक उपकरणों के बीच वायरलेस संचारण की अनुमति देता है। अब नेक्स्ट देखिए, किसी व्यवस्था के कंप्यूटरीकरण में आवश्यकता होती है तो उसको कर उसको करने की दृढ़ इच्छा शक्ति की, संबंधित वित्तीय संसाधनों की और जनन शक्ति की प्रशिक्षण की, एक अत्याधुनिक संरचना की। उपयुक्त में से कथन सही है, चारों सही है। अब नेक्स्ट देखिए, साइबर स्पेस अपलोड प्रकाशिकीय भंडारण मोडेम में से सूचना प्रौद्योगिकी शब्दावली नहीं है तो प्रकाशीय भंडारण नहीं है। सूचना प्रौद्योगिकी परिभाषी है तो लॉगिंग मोडेम पासवर्ड। सूचना प्रौद्योगिकी की शब्दावली का भाग है तो प्रोटोकॉल, लॉगिन और आर्ची। डेटा कम्युनिकेशन के लिए नियमों का संघ सेट ऑफ रूल्स कहलाते हैं, प्रोटोकॉल्स कहलाते हैं। नेक्स्ट देखिए, प्रोटोकॉल का वह समूह जो सभी ट्रांसमिशन एक्सचेंज को इंटरनेट में से एक ओर से दूसरी ओर भेजने की परिभाषित करता है कहलाता है तो टीसीपी यानी आईपी। साइबर लॉ की शब्दावली में डॉस का अर्थ होता है डिनायल ऑफ सर्विस होता है। जंक ईमेल को कहते हैं स्पैम कहते हैं। अब नेक्स्ट इसमें देखते हैं, जंक ईमेल को कहते हैं तो स्पैम हो गया। स्पैम संबंधित शब्द है तो कंप्यूटर से। और इसमें देखते हैं सी आर ए एम और डी आर ए एम और जे ए एम और उसके बाद एस पी ए एम में वह जो सामान्य रूप से अवांछित जंक ईमेल का वर्णन करता है तो स्पैम करता है, ध्यान रखेंगे। एक निश्चित पत्ते पर किसी एक यूजर द्वारा बार बार एक ही ईमेल संदेश भेजना कहलाता है तो email bombing. Yahoo, Google, M S N internet आपको वेबसाइट है। नेक्स्ट देखिए, गूगल ने जिस वेब ब्राउजर को विकसित किया था वह है Chrome. Opera, Google apps, Vivaldi और मोजिला फायरफॉक्स में वह जो ब्राउजर नहीं है तो गूगल ऐप्स क्या है, ब्राउजर नहीं है। तो ओपेरा, विवाल्डी और मोजिला फायरफॉक्स क्या है, आपको ब्राउजर है। वेब कॉलर को इस रूप में भी जाना जाता है तो वेब स्पाइडर में। वी मैक्स संबंधित है तो संचार प्रौद्योगिकी से। कंप्यूटर के क्षेत्र में वायरस का मतलब है तो vital information resource under C. Computer virus होता है एक तो सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है। नेक्स्ट देखिए, कंप्यूटर में फैलने वाला वायरस है तो कंप्यूटर प्रोग्राम। कंप्यूटर वायरस है तो एक ऐसा कंप्यूटर प्रोग्राम जो स्वयं की प्रतिलिपियां बना सके। कंप्यूटर वायरस होता है तो विनाशक प्रोग्राम। कंप्यूटर वायरस का मतलब है तो विद्वेषपूर्ण कार्यक्रम। अब उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, एक प्रोग्राम जिसमें अन्य प्रोग्रामों को संक्रमित करने की योग्यता होती है, जो अपनी ही प्रतिक्रिया प्रतिक्रिया स्वयं बनाकर दूसरे प्रोग्रामों में फैला सकता है, वह कहलाता है वायरस। अब नेक्स्ट देखते हैं, एक जानबूझकर विघटनकारी सॉफ्टवेयर जो कंप्यूटर से कंप्यूटर तक फैलाता है उसे कहा कहा जाता है तो कंप्यूटर वायरस। संचार नेटवर्क प्रणाली में फायरवॉल का प्रयोग बचाता है अनधिकृत आक्रमण से। अमेरिकन टेलीफोन टेलीग्राफ ने एक ऐसे कंप्यूटर कार्य प्रणाली विकसित की है जो कि बहुजन इस्तेमाल वातावरण प्रदान करती है, इसे कहते हैं यूनिक्स कहते हैं। अब नेक्स्ट देखिए, एक लोकप्रिय विंडोइंग इन्वायरमेंट विंडोज थ्री माइक्रोसॉफ्ट द्वारा निर्गत की गई है तो वर्ष 1990 में। विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम विकसित किया गया तो माइक्रोसॉफ्ट द्वारा, ध्यान रखेंगे window operating system Microsoft. Microwave oven जिस माइक्रोवेव ट्यूब का उपयोग करता है वह है मैग मैग्नेट्रॉन ट्यूब। टेलीविजन एवं रेडियो ट्रांसमिशन उदाहरण है तो सिंपलेक्स कम्युनिकेशन, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, कंप्यूटर की मशीनी भाषा आधारित है तो बुलिया की बीजगणित पर, ध्यान रखेंगे बुलिया की बीजगणित पर। नेक्स्ट देखते हैं, कंप्यूटर में स्मृति के प्रकार हैं तो सेमीकंडक्टर, मैग्नेटिक और ऑप्टिकल। कंप्यूटर की स्मृति का मापन किया जाता है बिट्स के द्वारा। द्विआधारी बाइनरी संख्याएं हैं जीरो और एक की। बाइनरी कोड संख्या सात लिखी जाती है एक सौ ग्यारह से। बाइनरी भाषा बनी है तो दो अंकों की। सेल्फ कॉम्प्लीमेंट्री कोड है तो तैंतीस इक्कीस, चौबीस इक्कीस और बावन ग्यारह, ध्यान रखेंगे। एक प्लस एक द्विधारी योग हो तो जीरो तथा एक कैरी। अब नेक्स्ट देखिए, एक कंप्यूटर की स्मृति सामान्यतः सामान्य तौर पर किलोबाइट तथा मेगाबाइट के रूप में व्यक्त की जाती है। एक बाइट बना होता है तो आठ द्विआधारी अंकों का। आठ बिट्स के समूह को कहते हैं बाइट। बिट छोटा रूप है तो बाइनरी डिजिट का, और कंप्यूटर में शब्द की लंबाई नापी जाती है तो बिट्स में, और 1024 किलोबाइट बराबर होता है तो एक मेगा बाइट्स के। एक किलोबाइट समान है तो 1024 बाइट्स के। अब नेक्स्ट देखिए, K B, M B, G B, T B में न्यूनतम मेमोरी साइज की इकाई है तो के बी है, और सबसे बड़ा जो है आपको ध्यान रखेंगे टी बी है, टेराबाइट्स, और यह जी बी हो जाएगा आपको गीगाबाइट्स, एम बी हो गया मेगाबाइट्स, के बी हो गया आपको किलो बाइट्स। एक एम बी मेमोरी होता है एक हज़ार चौबीस किलो बाइट्स के। कंप्यूटर की भाषा में एक मेगाबाइट्स में होते हैं तो एक मेगाबाइट्स में जो होते हैं आपको ये ध्यान रखेंगे दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर बाइट्स होते हैं। दस लाख बाइट्स लगभग होती है तो एक मेगा बाइट्स के, इसको हटा दीजिएगा तो दस लाख हो जाएगा। पद एम बी का प्रयोग किया जाता है तो मेगाबाइट्स के लिए। यूनिकोड इनकोड परियोजना एक वर्ण अथवा अंक का प्रतिनिधित्व करती है सोलह बिट्स के समूह को। नेक्स्ट देखिए, यह बुक जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसके अलावा एनसीईआरटी के यदि पढ़ना होगा तो पूरे बुक चैनल पर उपलब्ध है। अब नेक्स्ट देखते हैं dot net. Dot net framework सब माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित किया गया है और जावा इन माइक्रो सिस्टम द्वारा विकसित ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी, यह कथन दोनों क्या है, सही है। Internet Explorer, Google Chrome, line Linux तथा ओपन ऑफिस में से वह जो सोर्स सॉफ्टवेयर नहीं है इंटरनेट एक्सप्लोरर का। एक कंपनी के कर्मचारियों द्वारा एक ही स्थान पर उपयोग किए जाने वाले अनन्य रूप से निजी नेटवर्क का वर्गीकरण होगा लोकल एरिया नेटवर्क का। नेक्स्ट देखिए, एल ए एन लैन का तात्पर्य है लोकल एरिया नेटवर्क की। इंटरनेट एक उदाहरण है तो लैन का। एक डेटाबेस फील्ड होती है जानकारी की श्रेणी से। कंप्यूटर के संदर्भ में ए एल यू का तात्पर्य है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट से। कंप्यूटर शब्दकोश में सी डी अक्षरों का प्रयोग किया जाता है तो कॉम्पैक्ट डिस्क के लिए। वर्ल्ड वाइड वेब में पहुंचा जा सकता है तो एच टी टी पी प्रोटोकॉल द्वारा। नेक्स्ट देखिए, एच टी टी पी का पूरा नाम है तो hyper text transfer protocol. Next देखते हैं, कंप्यूटर हार्डवेयर जो आंकड़ों को बहुत अधिक मात्रा का भंडारण कर सकता है कहलाता है तो चुंबकीय टेप डिस्क। अब नेक्स्ट देखते हैं, ऑप्टिकल डिस्क का नया फॉर्मेट जो ब्लू रे डिस्क यानी बीडी के नाम से जाना जाता है लोकप्रिय हो रहा है। इस संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो डीवीडी मानक परिभाषा वीडियो यानी स्टैंडर्ड डेफिनेशन वीडियो को समर्थित करता है, जबकि बीडी उच्च परिभाषा वीडियो यानी हाई डेफिनेशन वीडियो को समर्थित करता है, सही है। डीवीडी की तुलना में बॉडी फॉर्मेट का भंडारण क्षमता कई गुना अधिक है, यह भी सही है। अब नेक्स्ट देखते हैं, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। प्रिंटर, कंपाइलर, माउस, कीबोर्ड में से कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं है तो कंपाइलर नहीं है, तो प्रिंटर, माउस, कीबोर्ड है। चुंबकीय टेप, प्रिंटर, असेंबलर तथा सीआरटी में हार्डवेयर नहीं है तो असेंबलर जो है हार्डवेयर नहीं है, तो प्रिंटर, चुंबकीय टेप, सीआरटी है। माउस, प्रिंटर, मॉनिटर, एक्सेल में से कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं है तो एक्सेल कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं है, तो मॉनिटर, प्रिंटर और माउस हार्डवेयर है। ट्रांजिस्टर, इंटीग्रेट सर्किट, कंपाइलर और आंकड़े प्रविष्ट। अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें, तो ध्यान रखेंगे ट्रांजिस्टर और उसके बाद इंटीग्रेट सर्किट, कंपाइलर तथा आंकड़े प्रविष्ट की युक्ति में सॉफ्टवेयर है, तो कंपाइलर क्या है, सॉफ्टवेयर है। अब नेक्स्ट देखिए, कंप्यूटर के मस्तिष्क को कहते हैं सीपीयू, फुल फॉर्म होता है central processing unit. Printer, keyboard, mouse तथा प्रचालन में तंत्र में एक यंत्र सामग्री नहीं है, तो प्रचालन जो है यंत्र सामग्री नहीं है, तो क्या है, प्रिंटर, कीबोर्ड, माउस है। इंडेक्स हॉल संबंधित है तो फ्लॉपी डिस्क से। I R Q six समानता दिया जाता है तो फ्लॉपी ड्राइव कंट्रोलर को। नेक्स्ट देखिए, कंप्यूटर के बेसिक फंक्शन को प्रो, प्रोग्राम नियंत्रित करता है वह है आपको operating system. Unix, Java, Oracle और एसएमएस ऑफिस में से वह ऑपरेटिंग सिस्टम जो यूनिक्स है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखते हैं कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग सीपीयू होता है, मस्तिष्क से कहा जाता है। सीपीयू का तात्पर्य है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। वह सॉफ्टवेयर जो शब्द संसाधन में प्रयोग किया जाता है तो पेज मेकर, वर्ड स्टार और आपको एमएस वर्ड, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, वर्ड प्रोसेसिंग, स्प्रेडशीट और फोटो एडिटिंग उदाहरण है तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड उदाहरण है तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का। एमएस वर्ड प्रयोग किया जाता है तो पद्यांश डाटा संशोधन हेतु। वर्ड डॉक्यूमेंट्स वीडियो या एम एम पी थ्री प्रकार है तो फाइल के। तीसरी पीढ़ी संगठक का मुख्य इलेक्ट्रॉनिक अवयव है तो समेकित परिपथ, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, आधुनिक कंप्यूटरों का लघु रूपकरण संभव हो सका है तो समाकलित परिपथ चिप्स के प्रयोग से। नेक्स्ट देखिए, इंटीग्रेटेड सर्किट आईसी चिप पर परत लगाई जाती है सिलिकॉन की। एकीकृत परिपथ में प्रयुक्त अर्धचालक चिप बनी होती है सिलिकॉन की। एक नवीनतम पदार्थ जिसका कंप्यूटर चिप्स के उत्पादन में प्रयोग हो रहा है तो सिलिकॉन का। आईसी चिपों का निर्माण किया जाता है तो सेमीकंडक्टर से। आईसी चिप के वर्गीकरण का आधार है तो ट्रांजिस्टरों की संख्या, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, सत्य कथन है तो मोडेम एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में तथा डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में बदलता है। मॉड्यूलेशन एवं मॉड्यूलेशन करता है मोडेम। वह युक्ति जिसके द्वारा आंकड़ों को टेलीफोन के माध्यम से बाइनरी सिग्नलों की सहायता से भेजा जाता है कहलाता है मोडेम कहलाता है। टेलीफोन लाइन की सहायता से विश्व भर के कंप्यूटरों के मध्य आंकड़ों का आदान प्रदान करने के वास्ते आवश्यक है तो मोडेम। नेक्स्ट देखिए, माइक्रो कंप्यूटर को टेलीफोन से जोड़ता है मोडेम। एक ऐसी युक्ति जो आंकड़ों को आवेगों में परिवर्तित करती है तथा उन्हें टर्मिनल से कंप्यूटर को और कंप्यूटर से टर्मिनल को टेलीफोन लाइन में संप्रेषित करती है, वह है आपको मोडेम। मोडेम एक हार्डवेयर युक्ति है जो जोड़ती है टेलीफोन लाइन को कंप्यूटर से, ध्यान रखेंगे, अब प्रश्न पूछा गया है। राउटर, हब, चिप, स्वीप में से कनेक्टिंग डिवाइस है तो उपरोक्त सभी हैं। राउटर, हब, स्विच क्या है, कनेक्टिंग डिवाइस है। और नेक्स्ट देखिए, रोम मेमोरी केवल पढ़ने के लिए होता है, रीड ओनली मेमोरी होता है। सेलेरॉन, पेंटियम और कोर क्रम प्रारूप है तो कंप्यूटर प्रोसेसर का। कंप्यूटर की अस्थायी स्मृति को कहते हैं तो आर ओ एम कहते हैं। स्मृति में आंकड़ों की स्थिति को विशेष रूप से व्यक्त करने का साधन है तो पता ध्यान रखेंगे कि इसके बाद प्रौद्योगिकी आ जाएगा और विविध से सबसे ज़्यादा इसमें इंपॉर्टेंट प्रश्न होंगे। अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा डिफिकल्ट है तो आप इसे स्किप कर लीजिए आगे। सी डी रोम का पूर्ण रूप है तो compact disc read only memory. Computer के संदर्भ में रैम का तात्पर्य है रैंडम एक्सेस मेमोरी। यह दोनों प्रश्न पूछे गए हैं। कंप्यूटर के पावर बंद करने पर जिस शॉर्ट टर्म मेमोरी का डाटा स्वतः खत्म हो जाता है वह है आपको RAM. Drum pen, plotter, C R T monitor, earphones, digital camera से आउटपुट युक्ति नहीं है तो डिजिटल कैमरा नहीं है। एक्सेल स्प्रेडशीट की मूल इकाई है जहां पर डाटा एंट्री की जाती है कहलाती है सेल। नेक्स्ट देखिए, कोबोल, पास्कल तथा बेसिक है तो उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग कंप्यूटर भाषा की। ओरेकल है तो data software. Basic, C, fast, Fortran में से कंप्यूटर की भाषा नहीं है तो फास्ट जो है कंप्यूटर की भाषा नहीं है तो आपको सी हो जाएगा, बेसिक हो जाएगा, फोर्ट्रान कंप्यूटर की भाषा है। नेक्स्ट देखते हैं, कंप्यूटर के बाद आपको आ जाएगा अलग चैप्टर क्योंकि इसमें एक दो पेज और होगा। Java, C plus plus, ROM तथा पास्कल में कंप्यूटर की भाषा नहीं है तो रोम नहीं है। C plus plus, ROM, Pascal है, ए रोम नहीं है तो सी प्लस प्लस और जावा और पास्कल है, ध्यान रखेंगे। Basic, C plus plus, Java, paint brush में कंप्यूटर की भाषा नहीं है तो पेंट ब्रश नहीं है, तो उसके बाद सी प्लस प्लस, बेसिक और जावा है। बेसिक, कोबोल, फोर्ट्रान, पास्कल में से वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है तो फोर्ट्रान वैज्ञानिक है। बेसिक है तो प्रोसीजर, प्रोसीजरल भाषा है। असेंबलर कार्य करता है तो असेंबलर का कार्य जो है असेंबली भाषा को यंत्र भाषा में परिवर्तन करना है। नेक्स्ट देखिए, भाषा जिसे कंप्यूटर समझता है वह निष्पादित करता है कहलाती है मशीनी भाषा। यदि किसी डोमेन नेम के आखिरी में डॉट इट्स डॉट अस है तो यह यूएसए अमेरिकी में एक शैक्षणिक संस्था है। किसी संगठन की वेबसाइट का डॉट कॉम अंश सूचित करता है तो कमर्शियल को। वैलिड यानी वैध डोमेन नेट एक्सटेंशन है तो डॉट कॉम, डॉट गवर्नमेंट तथा डॉट नेट, ध्यान रखेंगे। अब उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, proxy server C T C P I P address उपलब्ध कराता है, तो यह सही क्या है? यह सही नहीं है, इसमें सही होगा आपको प्रॉक्सी सर्वर क्लाइंट्स से प्राप्त अनुरोधों से अन्य सर्वरों को अग्रेषित करता है, केवल दो क्या है, सही है। संचार प्रौद्योगिकियों के संदर्भ में एल टी ई यानी कि लॉन्च टर्म आपको इवैल्यूएशन, आप नेट खोलिएगा तो उसमें लिखता है एल टी ई, ध्यान रखने इसका फुल फुल फॉर्म होता है लॉन्ग टर्म इवैल्यूएशन होता है। और वोलेट यानी कि voice over long term evolution के बीच के अंतर, तो इसमें देखेंगे क्या होता है, तो इसमें ना तो एक सही है ना तो दो, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, दृश्य प्रकाश संचार वी एल सी तकनीक के संदर्भ में सही कथन है, तो सही कथन क्या है? तो वी एल सी तीन सौ पचहत्तर से सात सौ अस्सी एन एम वाली विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम तरंगदैर्ध्य का उपयोग करती है। वी एल सी डब्ल्यू टूथ की तुलना में डेटा की विशाल मात्रा को अधिक तेजी से प्रेषित करती है। उसके बाद देखते हैं तो इसमें हो जाएगा वी एल सी विद्युत चुंबकीय व्यतिकरण नहीं होता है, तो यह तीनों बात क्या है, सही है। नेक्स्ट देखते हैं, निकट क्षेत्र संचार नियर फील्ड कम्युनिकेशन एन एफ सी प्रौद्योगिकी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, तो इसमें ध्यान रखना है, इसमें एक और तीन केवल सही है तो हम उसी को पढ़ेंगे। यह एक संपर्क रहित संचार प्रौद्योगिकी है जो विद्युत चुंबकीय रेडियो क्षेत्रों को उपयोग करती है, सही है। अब उसके बाद देखते हैं, संवेदनशील सूचना भेजते समय एन एफ सी कोडीकरण एन्क्रिप्शन का उपयोग कर सकता है, तो केवल ध्यान रखेंगे एक और तीन सही है। अब उसके बाद देखते हैं, इसमें लॉन्ग लॉन्ग प्रश्न दिए हुए हैं, तो अब ध्यान रखना है तीन और चार सही है तो हम उसी को देखेंगे। तो ए आर व्यक्तियों को संचार में विद्यमान रहने देता है और स्मार्टफोन या पीसी के कैमरे का उपयोग कर अनुभव उन्नत करता है। और उसके बाद we are संसार को पृथक कर देता है और व्यक्ति को एक अलग धरातल पर ले जाकर उसे पूर्ण निमग्नता का अनुभव कराता है, तो यह सही है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, विकास की वर्तमान स्थिति में कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस निम्नलिखित कार्यों को प्रभावी रूप से कर सकती है तो औद्योगिकी, ध्यान रखेंगे औद्योगिक कर सकती है। उसके बाद देखिए इसमें इकाई में विद्युत की खपत कम करना, सार्थक लघु कहानियों और गीतों का रचना करना, रोगों का निदान, टेक्स्ट स्पीच में परिवर्तन, विद्युत ऊर्जा का बेतार संचार, ध्यान रखेंगे यह सब विकास की वर्तमान स्थिति में कृत्रिम बुद्धिमत्ता है। सिग्नल की शक्ति स्ट्रेंथ कम हुए बिना नेटवर्क की लंबाई बढ़ाने के लिए हम उपयोग करेंगे तो रिपीटर का प्रयोग करेंगे। कंप्यूटर शब्दावली में यूएसबी का पूर्ण रूप है तो यूनिवर्सल सीरियल बस होता है, ध्यान रखेंगे यह काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे पूछा भी गया है, तो यूनिवर्सल सीरियल बस होता है। जेएसपी का पूर्ण रूप है तो जावा सर्वर पेजेस, ध्यान रखेंगे। कंप्यूटर में जहां एसेसरीज जुड़ती है उसे कहते हैं पोर्ट कहते हैं। कंप्यूटर में पासवर्ड सुरक्षा करता है तो तंत्र के अनाधिकृत अभिगमन से, यानी कि उसको खतरा से बचाने के लिए। नेक्स्ट देखिए, सूचना प्रौद्योगिकी की शब्दावली जिसे उपयोगकर्ता के ईमेल का पता ज्ञात करने के लिए प्रयुक्त करते हैं वह है फिंगर। बिब्लियोमेट्री है तो सूचना प्रबंधन उपकरण है। डिजिटल कंप्यूटर कार्य करता है तो लॉजिकल सिद्धांत पर। कंप्यूटरिंग, प्रोसेसिंग, अंडरस्टैंडिंग और आउटपुटिंग में कंप्यूटर नहीं करता है तो अंडरस्टैंडिंग नहीं करता है तो प्रोसेसिंग, कंप्यूटरिंग और आउटपुटिंग करता है। एक कंप्यूटर आंकड़ों की त्रुटियां प्रदर्शित कहलाता है, यानी क्या करता है तो बग कहलाता है। ओ एम आर का तात्पर्य है तो ऑप्टिकल मार्क रीडर होता है। अब नेक्स्ट देखिए, वस्तुनिष्ठ प्रकार की परीक्षा में उत्तर पत्र को जांच करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है तो ओ एम आर का। I R C का तात्पर्य है तो internet relay chat. C A D का तात्पर्य है तो कंप्यूटर एडेड डिजाइन। शासन के लिए कंप्यूटरों के प्रयोग को कहा जाता है तो ई गवर्नेंस कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। कंप्यूटर अपनी शक्ति प्राप्त करता है तो अपनी गति से, शुद्धता से तथा स्मृति से। नेक्स्ट देखिए, मल्टीमीडिया में सम्मिलित हो सकता है तो ग्राफिक्स, एनिमेशन, वीडियो, म्यूजिक, आवाज़। मल्टीमीडिया में ग्राफिक्स, एनिमेशन, वीडियो, म्यूजिक, आवाज़। कंप्यूटर में एक ही समय पर एक से अधिक माध्यमों का प्रयोग, प्रयोग का तरीका कहलाता है तो मल्टीमीडिया। किसी ऑपरेटिंग सिस्टम के एक ही समय पर एक से अधिक उपयोग की क्षमता को कहते हैं तो मल्टीटास्किंग कहते हैं। वीडियो मेल से हम भेज सकते हैं तो ग्राफिक्स, वीडियो क्लिप्स तथा वीडियो मैसेज। अब नेक्स्ट देखिए, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग दूरसंचार प्रौद्योगिकी का उपयोग करते हुए वीडियो कॉल का परिचालन होता है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में। इंटरनेट की उस सेवा को जो ऑडियो और वीडियो वार्तालाप प्रदान करती है कहते हैं तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हेतु अनिवार्य डिवाइस है तो वेब कैम है। Video camera, display device, telephone, microphone में से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सिस्टम के लिए आवश्यक घटक नहीं है तो टेलीफोन नहीं है, टेलीफोन से केवल बात होता है। तो आवश्यक घटक है, आपको ध्यान रखेंगे वीडियो कैमरा, डिस्प्ले और उसके बाद माइक्रोफोन। ईमेल का विस्तृत रूप है तो इलेक्ट्रॉनिक्स मेल। ईमेल नेक्स्ट देखते हैं। ईमेल पते को दो भाग होते हैं, प्रयोगकर्ता का नाम और डोमेन का नाम। ईमेल पता mark dot stall at the rate I T desk in dot information का डोमेन नाम है तो I T desk in inform. निःशुल्क ईमेल सेवा प्रदान सेवा प्रदाता है तो जीमेल, हॉटमेल, रेडिफ मेल और याहू। निःशुल्क ईमेल सेवा प्रदाता है तो जीमेल, हॉटमेल और रेडिफ मेल और याहू। डिजिटल फाइलें जो ईमेल से संबंध हो सकती हैं तो संगीत और डॉक्यूमेंट्स तथा फोटो। अब नेक्स्ट देखते हैं, फाइलें जिन्हें ईमेल अटैचमेंट द्वारा भेजा जा सकता है तो text file, audio file, video file. Data एक वचन है डेटम, डाटा का एक वचन है डेटम। ब्लॉग शब्द जिन दो शब्दों का संयोजन होता है वे हैं वेब ब्लॉग। वेब कॉलर को इस रूप में भी जाना जाता है तो वेब स्पाइडर या वेब रोबोट। ईरान के कंप्यूटरों में पकड़ा गया क्या है स्टक्सनेट और वर्म कृमि क्या है तो नाभिकीय सेंट्रीफ्यूजों को नष्ट करने का एक द्वेषपूर्ण प्रोग्राम है। नेक्स्ट देखते हैं, कमांड्स को ले जाने की प्रक्रिया एग्जीक्यूटिंग। मेन्यू में सूची होती है, कमांड की सूची होती है। वर्चुअल मेमोरी का आकार निर्भर करता है तो डिस्क स्पेस पर। गूगल, अल्टाविस्टा, साइंस डायरेक्ट और आरकुट में से सर्च इंजन नहीं है तो आरकुट जो है सर्च इंजन नहीं है तो साइंस डायरेक्ट, अल्टाविस्टा, गूगल है। बायडू, पैकेट्स और कुकीज में से एक सर्च इंजन है तो बायडू क्या है, सर्च इंजन है। डकड़ कगो, डकड़ कगो यानी डकड़ गुको एक है तो सर्च इंजन है। बिंग, विंग एब वेब सर्च इंजन जिसका स्वामित्व और संचालन किया जाता है तो माइक्रोसॉफ्ट द्वारा किया जाता है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, चित्र संदेश निजी इनबॉक्स में रहेगा तो तीस दिन तक, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, सिम का सिम का पूरा स्वरूप है तो सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल। आईसीटी का तात्पर्य है तो इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। सूचना प्रौद्योगिकी को परिभाषित कर सकते हैं तो कनेक्टिविटी प्लस हार्डवेयर द्वारा। एसएमएस का अर्थ है शॉर्ट मैसेजिंग सर्विस। अब नेक्स्ट देखिए, किसी अज्ञात अपरिचित द्वारा नेटवर्क के माध्यम से किसी व्यक्ति के कंप्यूटर सिस्टम में प्रवेश उसकी सहमति के बिना गोपनीय डाटा और जानकारी के साथ हस्तक्षेप करना कहलाता है, हैकिंग कहलाता है। कंप्यूटर हैकर हैं तो एक व्यक्ति जो व्यक्तिगत लाभ की दूषित इरादों से कंप्यूटर सुरक्षा का पालन नहीं करता है। कंप्यूटर सुरक्षा के संदर्भ में क्रैकर्स को कहा जाता है तो ब्लैक हैट हैकर्स कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, शब्द क्रैकर का आशय है तो एक ऐसा व्यक्ति जो बिना किसी प्राधिकरण के कंप्यूटर सिस्टम में सेंध लगाकर घुसता है, जालसाजी के उद्देश्यों से जानबूझकर वेबसाइट को विस्तृत करता है, जो अनधिकृत पहुंच प्राप्त करता है, महत्वपूर्ण डाटा को नष्ट करता है और वैध उपयोगकर्ताओं की सेवा को अस्वीकार करता है या उनके लक्ष्यों के लिए समस्याएं पैदा करता है, कहलाता है क्रैकर कहलाता है। जब किसी वेबसाइट के ग्राहक नकली नेटवर्क यातायात के बाढ़ के कारण इसे एक्सेस करने में असमर्थ होते हैं तो इसे कहा जाता है डिनायल ऑफ सर्विस अटैक, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, साइबर क्राइमें हैं तो हैकिंग, स्टॉकिंग, सर्विस आघात, मनाही। साइबर अपराध की दो आवश्यक विशेषताएं हैं तो अपराधी की कंप्यूटर दक्षता तथा शिकार की कंप्यूटर प्रौद्योगिकी से अनभिज्ञता। वन्ना क्राई पेट्या और इटर्न इटर्नल ब्लू पद संबंधित है तो साइबर आक्रमण से, यानी वन्ना क्राई पेट्या और इटर्नल इटर्नल ब्लू पद संबंधित है तो साइबर आक्रमण से। Phishing, cyber squatting, identity theft और ऑनलाइन चैटिंग में वह जो एक साइबर अपराध नहीं है तो ऑनलाइन चैटिंग क्या है, साइबर अपराध नहीं है, बाकी सब है। अब नेक्स्ट देखिए, मूल निवेश निर्गम प्रणाली कंप्यूटर में विद्यमान रहती है तो हार्ड डिस्क में, हार्ड डिस्क पर। कंप्यूटर को जाल क्रमित करता है तो खतरों के अवसरों में बढ़ोतरी करता है, कंप्यूटरों की उपयोगिता बढ़ाता है और सूचना अधिगमन की संभावनाओं को बढ़ाता है, सही कथन है। योजना बनाने में प्रयुक्त डाटा यंत्र प्रायः कहा जाता है तो निर्णय समर्थक यंत्र। अब नेक्स्ट देखिए, कार में लगा हुआ गति मापक यंत्र निरूपित करता है तो एनालॉग कंप्यूटर को, ध्यान रखेंगे एनालॉग कंप्यूटर को। नेक्स्ट देखते हैं, सबसे कम एक्सेस समय है तो कैश मेमोरी का। सीपीयू तथा मुख्य स्मृति के बीच पाई जाने वाली अत्यधिक तेज छोटी आकार की स्मृति का नाम है तो कैश स्मृति। Hard disk, hard disk DVD ROM cache memory और स्टैटिक रैम में से वह सबसे तेज मेमोरी है तो कैश मेमोरी। लिखित प्रोग्राम जिसके कारण कंप्यूटर वांछित तरीके से कार्य करते हैं कहलाता है तो सॉफ्टवेयर। कंप्यूटर प्रोग्राम के लिए दूसरा नाम है तो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, Input unit, output unit, memory unit, basic unit में से कंप्यूटर का घटक भाग नहीं है तो बेसिक यूनिट भाग नहीं है, तो इनपुट यूनिट है, आउटपुट यूनिट है, मेमोरी यूनिट है। माइक्रोसॉफ्ट है तो सॉफ्टवेयर विकास करने वाली एक संस्था यानी कि कंपनी है। विप्रो कंपनी के संस्थापक चेयरमैन वर्तमान चेयरमैन कौन है? तो विप्रो के अजीम प्रेम जी संस्थापक हैं और चेयरमैन वर्तमान चेयरमैन कौन है? तो रिषद प्रेम जी हैं। यह क्योंकि 2022 का बुक है तो यह डाटा करेंटली है। भारत की सबसे बड़ी ई कॉमर्स कंपनी है तो एम जंक्शन, ध्यान रखेंगे। स्काई ड्राइव क्लाउड कंप्यूटिंग सेवा है तो माइक्रोसॉफ्ट की। अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें hardware as a service, platform as a service, software as a service, infrastructure as a service में से वह जो लेयर क्लाउड कंप्यूटिंग से अलग उपलब्ध नहीं होती है वह हार्ड हार्डवेयर एज सर्विस नहीं होती है, ध्यान रखें। कभी कभी समाचार पत्रों में दिखने वाला प्रोजेक्ट लून संबंधित है तो बेतार संचार प्रौद्योगिकी से। आईबीएम का पूर्ण रूप है तो इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। एचटीएमएल का विस्तृत रूप है तो hyper text markup language. URL का विस्तृत रूप है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, एफटीपी का पूरा नाम है तो file transfer protocol. SMPS का विस्तारण है तो स्विच्ड मोड पावर सप्लाई, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें ध्यान रखेंगे तो एसएमपीएस का विस्तारण है तो स्विच्ड मोड पावर सप्लाई, ध्यान रखेंगे यह प्रश्न। यूपीएस का विस्तृत रूप है तो अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई, ध्यान रखेंगे un uninterrupted power supply. Flash memory के बारे में सही कथन नहीं है तो यह सामान्य यांत्रिक डिस्क ड्राइव से अत्यधिक सस्ता है, यह सही बात नहीं है, सस्ता नहीं है। अब नेक्स्ट देखते हैं, कंप्यूटर का मुख्य पटल कहलाता है मदरबोर्ड। आईसी चिपों द्वारा निर्मित प्रथम डिजिटल कंप्यूटर जाना जाता है तो आईबीएम यानी सिस्टम 360। एक्सओआर फंक्शन प्राप्त करने के लिए आवश्यकता होती है तो न्यूनतम फोर नैंड की गेट की, ध्यान रखेंगे। व्यापक पैमाने पर लोगों का ध्यान आकर्षित करने वाले कंप्यूटर वायरसों में से एक की डिजाइन एम एस डॉस को 6 मार्च उन्नीस सौ बानवे को संक्रमित करने के लिए की गई थी। वायरस का नाम क्या है? तो Michael Angelo. Michael Angelo virus का नाम है, ध्यान रखेंगे, इसको एग्जाम में पूछा गया है। विश्व कंप्यूटर यानी संगणक साक्षरता दिवस मनाया जाता है 2 दिसंबर को। विश्व का सबसे सस्ता यानी टैबलेट पीसी होने का दावा किया गया है तो आकाश के बारे में। अब नेक्स्ट देखते हैं, भारत में पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर पदबंध प्रयुक्त किया जाता है तो डिजिटल सुरक्षा आधारभूत संरचना के प्रसंग में। डिजिटल भुगतान के संदर्भ में सही कथन है तो ध्यान रखेंगे भीम ऐप उपयोग करने वाले उपयोग करने वाले के लिए यह ऐप यूपीआई सक्षम बैंक खाते से किसी को धन हस्तांतरण करना संभव बनाता है। भीम ऐप में प्रमाणीकरण के तीन घटक होते हैं, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, ब्लॉकचेन तकनीक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसमें ध्यान रखेंगे कि यह एक सार्वजनिक खाता है जिसका हर कोई निरीक्षण कर सकता है, परंतु जिसे कोई भी एक उपभोक्ता नियंत्रित नहीं कर सकता है। ब्लॉकचेन के आधारभूत वैशिष्ट्यों पर आधारित अनुप्रयोगों को बिना किसी व्यक्ति के अनुमति के विकसित किया जा सकता है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, सभी के सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं। अब देखिए अंतरिक्ष और प्रौद्योगिकी आ गया, इससे तो प्रश्न प्रत्येक एग्जाम में बनते रहे हैं। विकास के लिए सूचना प्रौद्योगिकी का अधिकाधिक उपयोग रणनीति है तो आंध्र प्रदेश सरकार की। वेब पोर्टल यानी कि डैशनेट संबंधित है तो ई एग्रीकल्चर से। पोर्टल खोज क्षमता, ईमेल, समाचार, स्टॉक की कीमतें, मौसम संबंधी जानकारी, खेल और मनोरंजन जैसी सेवाएं प्रदान करती है पोर्टल खोज की क्षमता। विद्या वाहिनी परियोजना बल देती है कंप्यूटर शिक्षा पर। अब नेक्स्ट देखिए, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी। अंतरिक्ष में भेजा गया पहला यानी भारत का प्रथम उपग्रह आर्यभट्ट था और आर्यभट्ट का प्रक्षेपण किया गया था तो 19 अप्रैल 1975 को ध्यान रखेंगे। भारत ने अंतरिक्ष युग में प्रवेश किया तो आर्यभट्ट के प्रक्षेपण से। इनसैट थ्री सी को प्रक्षेपित किया गया है तो कौरू फ्रेंच गुयाना से। सुमेलित नहीं है, ध्यान रखेंगे, तो इसमें सुमेलित नहीं है। देखिए तो सभी सुमेलित हैं, सभी सुमेलित हैं और सही हैं, तो इसको देखेंगे हम लोग। तो कॉस्मिक बैकग्राउंड उपग्रह कार्यक्रम एक्सप्लोरर है और फेलकॉन समुद्रगत केबल तंत्र है और डिस्कवरी अंतरिक्ष शटल है और अटलांटिस तो अंतरिक्ष शटल है। सुमेलित है, इसको भी देखेंगे। क्यूरियोसिटी रोवर तो यूएस का मंगल ग्रह अन्वेषी अंतरिक्ष यान है। मैसेंजर तो नासा का बुध ग्रह अन्वेषी अंतरिक्ष यान है मैसेंजर। और रुस्तम वन तो डीआरडीओ का मानव रहित वायुयान है। डीआरडीओ की स्थापना कब होती है? तो होती है आपको उन्नीस सौ अंठावन में, और नासा की भी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में होती है और डीआरडीओ की भी, अमेरिका का नासा और भारत का डीआरडीओ। आकाश टू टैबलेट है। नासा का अंतिम अंतरिक्ष यान शटल रहा तो अटलांटिस। अब नेक्स्ट देखिए, सही सुमेलित है अंतरिक्षयान और प्रयोजन। कैसिनी हाइगेंस अंतरिक्षयान का उपयोग क्या था? तो शनि ग्रह पर भेजा गया, ध्यान रखेंगे, मानव रहित अंतरिक्षयान था। मैसेंजर, ध्यान रखेंगे कि किसी भी ग्रह पर मानव युक्त मिशन नहीं भेजा गया है, केवल अभी अंतरिक्ष में और चंद्रमा पर भेजा गया है। मैसेंजर तो बुध का मानचित्रण और अन्वेषण है। वायजर वन और टू तो वाह और परि वाह सौर परिवार का अन्वेषण करने वाला है वायजर वन और टू। अब नेक्स्ट देखिए, अंतरिक्ष में सूक्ष्म तरंगों की उपस्थिति का पता चलना और अंतरिक्ष में रेडशिफ्ट परिघटना का अवलोकन वैज्ञानिक जिस परिघटनाओं का ब्रह्मांड का निरंतर विस्तारण के साक्ष्य के रूप में उद्धृत होते हैं वह आपको एक और दो के वजह से। समाचारों में event horizon, singularity, string theory और स्टैंडर्ड मॉडल जैसे शब्द जिस संदर्भ में आते हैं वह है तो ब्रह्मांड का प्रक्षेपण और बोध। अब नेक्स्ट देखिए, टीम पीक को कहा जाता है तो अंतरिक्ष यात्री के रूप में। नासा का अंतरिक्ष यान कैसिनी शनि ग्रह के मिशन पर है। श्याम बीबर होता है तो सिमट गया तारा। नया नाम कल्पना वन दिया गया है तो मैटसेट को, और कल्पना जो चावला का निधन हो गया था उसी के रूप में मैटसेट को दिया गया है। अब नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो भारत ने सितंबर 2002 में अपने प्रथम पूर्ण मौसम विज्ञानी संबंधी उपग्रह मैटसेट का प्रक्षेपण किया, सही है। और पहली बार अंतरिक्ष वाहन PSLV polar satellite launch vehicle C four से भू समकालिक कक्षा में 1000 किलोग्राम से अधिक अर्जक भार लेकर प्रवेश किया, सही है। अब नेक्स्ट आगे देखिए, अंतरिक्ष में कई सौ किलोमीटर से गति गति की कई सौ किलोमीटर किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से यात्रा कर रहे विद्युत आवेशी कण यदि पृथ्वी के धरातल पर पहुंच जाए तो जीव जंतुओं को गंभीर नुकसान पहुंच सकते हैं। ये कण पृथ्वी के धरातल पर नहीं पहुंच पाते क्योंकि पृथ्वी की चुंबकीय शक्ति उन्हें ध्रुवों की ओर मोड़ देती है। सही कथन है तो सही कथन को देखेंगे कौन कौन सही है। तो पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र हर कुछ सौ हजार सालों में उत्क्रमित हुआ है। जब जीवित जीव पैदा हुए हैं तो उन्होंने पृथ्वी के आरंभिक वायुमंडल को बदल दिया है। अब आगे नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो तुल्यकारी उपग्रह लगभग एक हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित होते हैं, ध्यान रखेंगे केवल एक सही है। अब नेक्स्ट देखते हैं, दूरसंचार प्रसारण हेतु प्रयुक्त उपग्रहों की भू अप्रगामी कक्षा में रखा जाता है। एक उपग्रह ऐसी कक्षा में तब होता है जब कक्षा भूतुल्यकालिक होती है, कक्षा वृत्ताकार होती है तथा कक्षा पृथ्वी की भूमध्य रेखा के समतल होती है। भूस्थिक स्थिति है तो भूस्थिक स्थिति जब कोई पदार्थ पृथ्वी के चारों ओर पृथ्वी की गति के समानुपाती उस गति से चलता है कि वह पृथ्वी पर स्थित किसी स्थान से निश्चित दूरी पर होता है। अब नेक्स्ट देखिए, नासा अमेरिकी अंतरिक्ष अभिकरण अभिकरण ने केपलर नामक दूरबीन का परिवर्तन किया तो पृथ्वी तुल्य ग्रहों को जानने के लिए। अब इसमें देखते हैं, नहीं एक सही है नहीं दो, तो हम पढ़ेंगे क्यों जब सही है नहीं है तो। अब नेक्स्ट देखते हैं, जब इनसैट थ्री बी लॉन्च किया गया था तो उस समय इसरो के अध्यक्ष कौन थे? तो के कस्तूरी रंगन। और किस इसरो की स्थापना कब होती है? तो पंद्रह अगस्त, ध्यान रखेंगे आपको उन्नीस सौ उनहत्तर को। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के अध्यक्ष हैं तो डॉक्टर के सिवान। भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक थे तो डॉक्टर विक्रम साराभाई। कथन कारण, तो भारत के टेलीकम्युनिकेशन को उपग्रह से जोड़ दिया गया है और भारत स्टार वॉर की तैयारी कर रहा है। ध्यान रखेंगे स्टार वार की तैयारी नहीं कर रहा है, लेकिन ये सही है, जोड़ दिया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय उपग्रह श्रृंखला जो दूरसंचार तंत्र के लिए उपयोग में लाई जा रही है तो इनसैट है। भारत का पहला रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट छोड़ा गया था तो बीकानेर से। भारतीय दूरसंवेदन I R S उपग्रहों का प्रयोग किया जाता है तो इसका प्रयोग जो किया जाता है फसल की उपज के आकलन में, भौम जल ग्राउंड वाटर संसाधन में और स्थान निर्धारण में तथा खनिज के अन्वेषक में किया जाता है आपको भारतीय दूर संवेदन उपग्रह का। अब नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो उपरोक्त में से कथन कौन सही है? तो कोई भी नहीं है, तो जब नहीं है तो समय बर्बाद नहीं करना है। अब नेक्स्ट देखिए, वह आरेख जो अंतरिक्ष में तुल्यकारी उपग्रह के पथ का अधिकतम सही निरूपण करता है तो वृत्ताकार। भारतीय क्षेत्रीय संचालन उपग्रह प्रणाली आपको I N I R N S S के संदर्भ में सही कथन है तो I R N S तुल्यकाली यानी जियो स्टेशनरी कक्षाओं में तीन उपग्रह और भूतुल्यकाली जियो सिंक्रोनिस कक्षाओं में चार उपग्रह हैं। अब नेक्स्ट देखिए, वह वायुमंडल परत जिसमें संचार उपग्रह अवस्थित किए जाते हैं तो इग्जोस्फीयर में यानी बहिर्मंडल में सभी जानते हैं। एक भूस्थिर उपग्रह का परिभ्रमण काल होता है चौबीस घंटे। इसरो द्वारा 22 दिसंबर 2005 को सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया गया था तो इनसैट फोर ए का। P S L V C सैंतीस के द्वारा एक ही उड़ान में 15 फरवरी 2017 को सफलतापूर्वक प्रमोचित किए गए थे तो 104 उपग्रह। अब नेक्स्ट देखिए, एपोसिस, कैसिनी और स्पिट्जर तथा टेक्सार में से अंतरिक्षयान है तो कैसिनी अंतरिक्षयान है। कथन कारण, अंतरिक्ष यान पृथ्वी पर उतरते समय कुछ क्षण के लिए भू स्टेशन से रेडियो संपर्क खो देते हैं। कारण, तो जब एक अंतरिक्ष यान पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करता है तो यान की सतह का ताप बढ़ जाता है, जिससे उसके चारों ओर वायु आयनित हो जाता है। दोनों सही है और व्याख्या भी है। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, उपयुक्त भारतीय अंतरिक्ष प्रोग्रामों का सही कालानुक्रम है। तो सही कालानुक्रम में ध्यान रखेंगे, पहले आपको आ जाएगा साइट, उसके बाद आ जाएगा स्टेप, उसके बाद ध्यान रखेंगे आ जाएगा एप्पल, उसके बाद आ जाएगा आईजीएमडी। तो यह सही क्रम है। एप्पल उपग्रह को प्रक्षेपित किया गया था तो कौरू फ्रेंच गुयाना से। प्रथम भारतीय संप्रेषण सैटेलाइट एप्पल छोड़ा गया तो 19 जून 1981 को, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, भारत के इनसैट वन डी का प्रक्षेपण किया गया था तो 12 जून 1990 को। इनसैट टू ए छोड़ा गया तो 10 जुलाई उन्नीस सौ बानवे को। इनसैट फोर सी जो अपने निर्धारण कक्ष में प्रतिस्थापित नहीं हो पाई है तो उसका भार था तो इक्कीस सौ अड़सठ किलोग्राम। भारत का पहला संचालन उपग्रह I N I R N S S one छोड़ा गया तो श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से। अब नेक्स्ट देखिए, भारत के कुछ दशकों में उपग्रह प्रक्षेपण यानों को बनाया, उपयुक्त में से बनाने का सही क्रम क्या है? तो बनाने का जो सही क्रम है ध्यान रखेंगे, सबसे पहले एस एल वी को बनाया गया, उसके बाद आपको बनाया गया ए एस एल वी को, उसके बाद बनाया गया आपको पी एस एल वी को। पी एस एल वी का फुल फॉर्म ध्यान रखना है, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल होता है। और उसके बाद बनाया गया जियो सिंक्रोनाइज लॉन्च व्हीकल को, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। अब नेक्स्ट देखिए, अब नेक्स्ट देखते हैं, इसमें ध्यान दीजिएगा कि प्रक्षेपण यान से सैटेलाइट यानी किस प्रक्षेपण यान से कौन सैटेलाइट लॉन्च किया गया, तो उपग्रह प्रक्षेपण यान <clears throat> यानी कि थ्री एस एल वी थ्री से रोहिणी किया गया। और संवर्धित उपग्रह प्रक्षेपण यान से आपको ध्यान रखेंगे सरोस यानी कि सी किया गया। और ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान पी एस एल वी से चंद्रयान वन किया गया था। कब किया गया था? यह दो हज़ार आपको आठ में किया गया था। भू समकालिक उपग्रह प्रक्षेपण से आपको इसमें किया गया एडू सेट। और उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, इसमें यह एक भारत का मानचित्र दिया हुआ है, इसमें देखेंगे कि क्या दिया है प्रश्न। तो दिए गए मानचित्र में अंतरिक्ष संगठन इकाइयों की अवस्थिति एक दो तीन चार द्वारा अंकित है, तो इसमें क्रमशः स्थित है। तो ध्यान रखना है कि जो स्थित है आपको पहले तो इसरो देखेंगे, तो इसरो कहाँ है? बंगलौर में है। इसरो कहाँ है? बंगलौर में। और इसकी स्थापना आपको उन्नीस सौ उनहत्तर में होती है, पंद्रह अगस्त। उसके बाद देखेंगे आपको एन आर एस ए, अब इसमें नेक्स्ट देखते हैं, आपको ध्यान रखेंगे तो यहाँ फिर हो जाएगा आपको तीन, तो एन आर एस ए तो यहाँ आंध्र प्रदेश हो जाएगा। और उसके बाद आपको हो जाएगा एस ए सी तो यह गुजरात में हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ ध्यान रखिएगा आई आर एस ए तो यहाँ आपको हो जाएगा उत्तराखंड यहाँ है, हिमाचल प्रदेश यह हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं आपको, इसरो के मास्टर कंट्रोल सुविधा हासन में, हासन में है जो अवस्थित है तो कर्नाटक में। संस्थाएं और स्थान, तो इसरो कहाँ है? बंगलोर में। और आई you सी ए कहाँ है? तो पुणे में है। और आई यू ए सी कहाँ है? तो नई दिल्ली में है। वी एस एस सी कहाँ है? तो तिरुवनंतपुरम में है, ध्यान देंगे। अब नेक्स्ट देखिए, सही सुमेलित है तो अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र अहमदाबाद गुजरात में है। उसके बाद आपको राष्ट्रीय दूर संवेदी केंद्र कहाँ है? तो हैदराबाद तेलंगाना में है। और भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन बंगलुरु कर्नाटक में है, उपग्रह केंद्र है। उसके बाद विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र तिरुवनंतपुरम केरल में है। उसके बाद यू आर उपग्रह, यू आर उपग्रह केंद्र कहाँ है? सी, तो यह बंगलुरु कर्नाटक में है। उसके बाद भारतीय दूर संवेदी सुदूर संवेदी संस्थान कहाँ है? तो देहरादून उत्तराखंड में। अब नेक्स्ट देखते हैं, अब नेक्स्ट देखिए, त्रिवेंद्रम अवस्थित विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र मुख्यतः संबंधित है तो रॉकेट छोड़ने के लिए प्रणोदकों के अनुसंधान एवं उपग्रह प्रक्षेपण वाहनों के विकास के संबंध के लिए त्रिवेंद्रम अवस्थित है। अब कथन कारण दिया है तो कथन देखते हैं। तो एक हवाई जहाज के पंख की ऊपरी सतह उन्नतोदार बनाई जाती है और नीचे की सतह नतोदार बनाई जाती है। अब उसके बाद कारण देखते हैं। कारण देखिए, तो ये, ये पहला सही है और यह गलत है तो छोड़ दीजिए, गलत है। तो हवाई जहाज के ब्लैक बॉक्स का रंग सभी जानते हैं, नारंगी होता है, भले ही ब्लैक लिखा रहता है लेकिन नारंगी होता है। चंद्रयान वन का कक्ष पहुंचा तो 8 नवंबर 2008 को। भारत के चंद्र मिशन के प्रथम अंतरिक्ष यान का नाम है तो चंद्रयान वन। चंद्रयान वन का प्रक्षेपण किया गया था तो आंध्र प्रदेश से। और चंद्रयान टू की प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं तो ए वनीता डायरेक्टर हैं। चंद्रयान टू की मिशन निदेशिका हैं तो रितु करिधल जो हैं निदेशिका हैं। अब नेक्स्ट देखिए, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं इसे। जुलाई 2019 में अंतरिक्ष यान चंद्रयान टू को प्रक्षेपित किया गया था तो आंध्र प्रदेश से। चंद्रयान टू अंतरिक्ष यान को प्रक्षेपित करने के लिए इसरो द्वारा जिस जियो सिंक्रोनस उपग्रह प्रक्षेपण यान का प्रयोग किया गया था वह है तो G S L V mark third M I, इसे बाहुबली रॉकेट भी कहा जाता है। चंद्रमा पर जाने के लिए दुनिया की पहली प्राइवेट फ्लाइट योजना का नाम है तो मून एक्सप्रेस, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसरो द्वारा प्रमोचित मंगलयान तो मार्स ऑर्बिटर मिशन भी कहा जाता है, इसे मोम कहा जाता है। उसके बाद इसरो ने भारत को एकमात्र ऐसा देश बना दिया है जिसने अपने अंतरिक्ष यान को मंगल के चारों ओर चक्रमण कराने में पहली बार ही सफलता प्राप्त कर ली है। बहुत गौरव की बात है और सही भी है। और नेक्स्ट देखिए, चीनी अंतरिक्ष यान सेनझाउ सेवन के बारे में सही कथन क्या है? तो इसमें तीन अंतरिक्ष यात्री थे। इसको लॉन्ग मार्च टू एफ नामक रॉकेट से छोड़ा गया और पहली बार चीनी अंतरिक्ष यात्रियों ने अंतरिक्ष में स्पेस वॉक किया एवं अंतरिक्ष यात्री सकुशल पृथ्वी पर लौट आए। अगस्त 2016 में चीन ने मिसियस मिसियस उपनाम से एक प्रणाली विकसित की जो एक क्वांटम उपग्रह संचार प्रणाली है। नेक्स्ट देखिए, वह अंतरिक्ष एजेंसी जिसने उपग्रह को ले जाने वाले विश्व के सबसे छोटे रॉकेट का सफल प्रक्षेपण किया, जाक्सा जापान की है। सी एन ई एस जिस देश की अंतरिक्ष एजेंसी वह है फ्रांस की। नासा का जेट प्रोपल्शन लेबोरेटरी स्थित है पासाडेना की। ग्रिज लाइटिंग टेन जिसका हाल ही में समाचारों पत्रों में उल्लेख हुआ है तो नासा द्वारा परीक्षित विद्युत विमान है, ध्यान रखेंगे। नासा का डीप इम्पैक्ट अंतरिक्ष मिशन जिस धूमकेतु केंद्रक के विस्तृत चित्र लेने के लिए प्रयोग में लाया गया है वह है आपको टेम्पल वन। अब नेक्स्ट देखते हैं, फिनिक्स रोजर फ्लोरिडा और जॉन केनेडी में से नासा के मंगल ग्रह पर यान का नाम है तो फिनिक्स। मंगल ग्रह पर जनवरी 2004 में पहुंचने वाला प्रथम अमेरिकन रोवर था तो स्पिरिट था, ध्यान रखेंगे कहाँ पहुंचा था, मंगल ग्रह पर। मंगल, बुध, शुक्र, बृहस्पति में से वह ग्रह जो जीवन की अस्तित्व के लिए उपयुक्त हो सकता है तो मंगल हो सकता है, लेकिन अभी बहुत समस्या है। नासा के अनुसार मंगल <clears throat> ग्रह पर उपस्थित जीवन के अब तक पाए गए लक्षणों में सम्मिलित है तो जल, जिप्सम, मीथेन। चंद्रमा, सूर्य, मंगल, बृहस्पति में से जिन ग्रहों के वायुमंडल में मीथेन उपस्थित होता है वह है आपको मंगल तथा बृहस्पति, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, नासा के ऑब्जर्वेटरी जिसने चंद्रमा पर जिसने चंद्रमा पर जल के होने की पुष्टि की है तो सोफिया। अमेरिकी पत्रिका विज्ञान द्वारा 26 जुलाई 2018 को जारी रिपोर्ट के अनुसार वह ग्रह जहां एक विशाल भूमिगत झील का पता चला है मंगल ग्रह पर, ध्यान देंगे। अंतरिक्ष यान डिस्कवरी जिसे 4 जुलाई 2006 को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित किया गया के ईंधन टैंक को भरा गया था तो द्रव हाइड्रोजन तथा द्रव ऑक्सीजन के मिश्रण से। नेक्स्ट देखिए, वह जानवर जो 3 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को अंतरिक्ष में भेजा गया था तो लाइका नामक कुतिया कब भेजा गया था, उन्नीस सौ सत्तावन में। पहला आदमी जिसने चांद पर अपना पैर रखा था तो नील आर्मस्ट्रांग, और कब रखे थे तो यह आपको ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ उनहत्तर में ही रखे थे। और इस बात को भी ध्यान रखना है कि नील आर्मस्ट्रांग के साथ एल्ड्रिन बज जो गए थे दूसरा उतरने वाले व्यक्ति थे, और तीसरा व्यक्ति जो थे आपको आप माइकल कॉलिंस थे, माइकल कॉलिंस जो कि पायलट थे तो वो भी साथ में गए थे। अब नेक्स्ट देखिए, अंतरिक्ष खोज के लिए अपोलो एट छोड़ा गया तो 21 दिसंबर उन्नीस सौ अड़सठ को। चंद्र कक्षीय मिशन सेलिन वन है तो जापान का है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, इसमें जेट इंजन और रॉकेट के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो जेट इंजन अपनी ऑक्सीजन पूर्ति के लिए परिवेश की वायु का प्रयोग करता है, अतः यह अंतरिक्ष में गति के लिए अनुपयुक्त है। ध्यान रखेंगे, यह सही है। अब आगे नेक्स्ट देखते हैं। समताप मंडल के निचले भाग में जेट विमान बहुत आसानी और निर्विघ्नता से साथ उड़ सकते हैं। इसका उपयुक्त स्पष्टीकरण है तो इसका है कि समताप मंडल के निचले भाग में बादल जलवाष्प नहीं होते हैं तथा समताप मंडल के नीचे भाग में ऊर्ध्वाधर पवन नहीं होती है। जेट हवाई यान नीचे के स्ट्रेटोस्फीयर में बड़ी सरलता और आसानी से उड़ता है। इसकी निर्दिष्ट व्याख्या हो सकती है। तो नीचे के स्ट्रेटोस्फीयर में बादल और पानी की वाष्प नहीं होती है तथा नीचे के स्ट्रेटोस्फीयर में लंबी रूपी हवाएं नहीं होती है। अब नेक्स्ट देखिए, जेट इंजन का कार्य करता है तो रैखिक संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। स्ट्रेटोलाइट होता है तो अधिक ऊंचाई पर समताप मंडल में स्थापित वायु पोत होता है। अब नेक्स्ट देखिए, थुम्बा रॉकेट छोड़ने का केंद्र अवस्थित है तो केरल में। श्रीहरिकोटा द्वीप निकट अवस्थित है, सभी जानते हैं पुलिकट द्वीप <clears throat> Andhra Pradesh है। श्रीहरिकोटा रेंज जो कि भारत का उपग्रह छोड़ने का केंद्र है, स्थित है आंध्र प्रदेश में। फरवरी 2004 में एक विस्फोट हुआ भारत के अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा में। सही सुमेलित है तो काकरापारा न्यूक्लियर पावर रिएक्टर है, कहाँ है? गुजरात में है। और पोखरन कहाँ है? तो पोखरन परमाणु बम विस्फोट स्थल है, यह आपको राजस्थान में है। थुम्बा केरल में है, रॉकेट प्रमोचन केंद्र है। और श्रीहरिकोटा, तो श्रीहरिकोटा आप जानते ही हैं, आंध्र प्रदेश में उपग्रह प्रमोचन स्टेशन है। गैलीलियो परियोजना जो हाल में चर्चा का विषय थी, क्या है? तो यूरोपीय संघ द्वारा विकसित की जा रही एक बहु उपग्रह संचालन परियोजना। विकसित लेजर व्यतिकरण मापी अंतरिक्ष एंटेना परियोजना का प्रयोजन है तो गुरुत्वीय तरंगों का संसूचन करना। अब नेक्स्ट देखिए, यह प्रयोग तीन ऐसे अंतरिक्ष यानों को काम में लाएगा जो एक समबाहु त्रिभुज की आकृति में उड़ान भरेंगे, जिससे प्रत्येक भुजा एक मिलियन किलोमीटर लंबी है और थानों के बीच लेजर चमक रही होगी। कथित प्रयोग संदर्भित करता है तो ईबोल्ड, ईबोल्ड के संबंध में करता है, ध्यान रखेंगे ईबोल्ड। क्रायोजेनिक ताप से आशय है उस ताप से जो आपको माइनस एक सौ पचास डिग्री सेल्सियस से कम हो, और जो रॉकेट जाता है उसमें ध्यान रखेंगे कि जो तापमान रहता है बहुत ही कम पर रहता है। न्यून तापमानों क्रायोजेनिक का अनुप्रयोग होता है तो अंतरिक्ष यान में चुंबकीय प्रोत्थापन में और दूरमिति में। अब नेक्स्ट देखिए, निम्न तापी इंजनों का अनुप्रयोग होता है रॉकेट प्रौद्योगिकी में। निम्न तापी इंजन प्रयोग में लाते हैं तो द्रव ऑक्सीजन ऑक्सीकारक के रूप में तथा द्रव हाइड्रोजन ईंधन के रूप में। क्रायोजेनिक इंजन का इस्तेमाल होता है स्पेस शटल में। रॉकेट नोदक के रूप में प्रयोग किया जाता है तो द्रव हाइड्रोजन, द्रव ऑक्सीजन, द्रव हाइड्राजीन और मिट्टी के तेल का। रॉकेट कार्य करता है तो संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसमें ध्यान देना है कि रीसेट टू उपग्रह कक्षा में P S L V C बारह द्वारा अप्रैल 2009 में श्रीहरिकोटा से छोड़ा गया था। एक दूसरा उपग्रह अनुसैट भी P S L V C बारह द्वारा कक्षा में छोड़ा गया था। इसका निर्माण अन्ना विश्वविद्यालय चेन्नई द्वारा किया गया और अनुसैट एक परीक्षणीय संचार उपग्रह भी है, सही है। रीसेट टू एक खोजी उपग्रह है, वह देश की सीमाओं की चौकसी में सक्षम है। सभी के सभी चारों क्या हैं, सत्य हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय उपग्रहों और उनके प्रक्षेपकों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसमें ध्यान देना है कि पी एस एल वी का प्रयोग I R S श्रृंखला के उपग्रहों के प्रक्षेपण के लिए किया गया है। भारत ने जी एस एल वी के तीसरे चरण को शक्ति प्रदान करने के लिए पहली बार स्वदेश निर्मित शीत शीतजनित इंजनों का प्रयोग किया है। और उसके बाद देखते हैं, वह वर्ष 2001 में छोड़े गए जी एस टी अंकीय प्रसारणों और इंटरनेट सेवाओं को प्रदर्शित करने के लिए अर्जक भार पे लोड है, तो सही है और एक सही नहीं है। अब नेक्स्ट देखते हैं, भारत के उपग्रह प्रमोचित करने वाले वाहनों के संदर्भ में सही कथन है। तो पी एस एल वी से उपग्रह प्रमोचित किए जाते हैं जो पृथ्वी के संसाधनों की मॉनिटरिंग में उपयोगी हैं, जबकि जी एस एल वी को मुख्यतः संचार उपग्रह को प्रमोचित करने के लिए अभिकल्पित किया गया है। S L V three, R S D one, I R S D one D और इनसेट टू डी में अंतरिक्ष उपग्रह नहीं है, तो एस एल भी नहीं है, बाकी सभी हैं। G S L V D two जो हाल ही में कच्छ में प्रक्षेपित किया गया है, स्वदेशी उपग्रह प्रक्षेपण यान। नेक्स्ट देखिए, शैक्षणिक सेवाओं के लिए उपग्रह एजुसेट अंतरिक्ष में भेजने में भारत पहला राष्ट्र हो गया है। यह उपग्रह प्रक्षेपित किया गया था तो 20 सितंबर 2004 को किया गया था। भारत का अग्रवर्ती संचार उपग्रह जी सैट एट इक्कीस मई दो हज़ार इक्कीस ग्यारह को छोड़ा गया, ध्यान रखेंगे कोरू से। भारतीय उपग्रह जी सैट सेवन अनन्य रूप से बनाया गया है तो सैन्य संचार हेतु। नेक्स्ट देखिए, अंतरिक्ष तकनीकी के संदर्भ में भुवन जो हाल ही में चर्चित हुआ है वह इसरो का एक पृथ्वी विषयक पोर्टल है जिसमें थ्री डी फोटो लेने की क्षमताएं हैं। इसरो द्वारा निर्मित कुछ उपग्रहों की सूची उनके प्रक्षेपण के दिनांक के साथ नीचे दी गई है, ध्यान रखेंगे, जो कि इम्पोर्टेंट है।
तो जी सैट टू तो आठ मई 2003 को और जी सैट फोर तो पंद्रह अप्रैल 2010 को छोड़ा गया था। जी सैट फाइव पी तो पच्चीस दिसंबर 2010 को और जी सैट ट्वेल्व तो इसमें पंद्रह जुलाई दो हज़ार ग्यारह को प्रक्षेपित किया गया था, ध्यान रखेंगे। तो उपग्रह में से कौन सत्य है? तो कह रहा है कि दो और तीन, इसमें ध्यान रखेंगे कि जी सैट फोर है पंद्रह अप्रैल 2010 को छोड़ा गया था, यह सत्य है। और उसके बाद आप देखेंगे जी सैट फाइव पी तो पच्चीस दिसंबर 2010 को छोड़ा गया था, यह सही है और बाकी यह दोनों सही नहीं है। अब नेक्स्ट देखिए, वह उपग्रह जो उनतीस सितंबर 2012 को भारत द्वारा सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया था तो जी सैट टेन। रॉकेट वाहन जिससे इसरो ने G S A T six उपग्रह लॉन्च किया तो G S L V F eight, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, रक्षा प्रौद्योगिकी देखते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भारत की पहली स्वदेश एंटी रेडिएशन मिसाइल का नाम है रुद्रम। भारत की टैंक प्रतिरोधी मिसाइल है तो नाग। सुमेलित है, ध्यान रखेंगे। पृथ्वी क्या है तो सतह से सतह तक मार करने वाली मिसाइल है त्रिशूल। सतह से वायु मार करेगी पिनाका। बहुनाली रॉकेट प्रणाली है, शंकर जी के धनुष के नाम पर पड़ा है। निशांत युद्ध क्षेत्र के निरीक्षण हेतु दूरस्थ चालित यान है और नाग प्रति टैंक प्रक्षेपास्त्र है। अग्नि, आकाश, पिनाका, नाग में मिसाइल नहीं है तो ध्यान रखेंगे पिनाका मिसाइल नहीं है। और सुमेलित है तो त्रिशूल लघु परास सतह से वायु प्रक्षेपास्त्र है, पृथ्वी सतह से सतह प्रक्षेपास्त्र है, अग्नि माध्यमिक परास प्रक्षेपिक निकाय है, ध्यान रखेंगे, और नाग टैंक रोधी प्रक्षेपास्त्र है। अब नेक्स्ट देखते हैं, अस्त्र प्रक्षेपास्त्र के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए, ध्यान दीजिए। तो इसमें यह 90 किलोमीटर की दूरी तक शत्रु के विमान को मार गिराने में सक्षम है, ध्यान रखेंगे, तो यह सही है, यह अस्त्र प्रक्षेपास्त्र के बारे में है। अब नेक्स्ट देखिए, प्रक्षेपास्त्र अस्त्र है तो एक हवा से हवा प्रक्षेपास्त्र है। और भारत का पहला दृश्य सीमा से परे वी वी आर हवा से हवा में मार करने वाले स्वदेशी अभिकल्पित एवं रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन द्वारा डी आर डी ओ प्रक्षेपास्त्र है, अस्त्र, ध्यान रखेंगे। डी आर डी ओ के द्वारा मिसाइल कार्यक्रम बंद कर दिया गया है, वह है त्रिशूल। कम दूरी का प्रक्षेपास्त्र त्रिशूल जिसका चांदीपुर से परीक्षण किया गया था, एक है पराध्वनिक प्रक्षेपास्त्र था। नेक्स्ट देखिए, भारत का लघु दूरी प्रक्षेपास्त्र है नाग। अग्नि नाम जुड़ा हुआ है तो भारत द्वारा तैयार की गई मिसाइल से अग्नि नाम जुड़ा हुआ है, ध्यान देंगे। और उसके बाद देखते हैं तो उपयुक्त कथन में से असत्य कौन है, तो बी असत्य तो छोड़ देंगे उसे। तो इनफैक्ट बयासी भारतीय नौसेना का तेज आक्रमण यान है, टाइफा एक कंप्यूटर विषाणु है और ब्रह्मोस्त्र एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो वर्ष 2006 में भारत ने रॉकेट कार्य क्षेत्र में पूर्ण निम्न ताप अवस्था का सफल परीक्षण किया था। अब उसके बाद आगे देखते हैं, इससे प्रश्न निश्चित रूप से पूछे जाएंगे। थोड़ा सा इसे छोटा कर लेते हैं। तो इसमें ध्यान रखना है कि भारतीय सुरक्षा के संदर्भ में उपयुक्त कथन सही नहीं है, तो कौन सही नहीं है, तो यह सही नहीं है। तो देखते हैं अब, पृथ्वी दो से लैस होने पर आईएएफ विश्व के एकमात्र वायुसेना जिसका कमान जिसका कमान में जमीन से जमीन पर मार करने में प्रक्षेपित प्रक्षेपास्त्र मिसाइल है। अब उसके बाद देखते हैं, Sukhoi thirty M K I jet लड़ाकू हवा से हवा और हवा से जमीन पर मार करने वाले सक्षम सूक्ष्म प्रक्षेपास्त्र मिसाइल का प्रक्षेपण कर सकते हैं। उसके बाद स्वदेश में निर्मित I N S A प्रबल जमीन से जमीन पर मार करने वाले प्रक्षेपास्त्र मिसाइल का परीक्षण कर सकते हैं। अब नेक्स्ट देखिए, अब नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो नवंबर 2006 में डीआरडीओ ने पृथ्वी द्वितीय मिसाइल का प्रयोग कर सफलतापूर्वक अवरोधन परीक्षण किया, यह सही है। अब आगे देखिए, जो गलत है उसको नहीं पढ़ना है। C C one three zero J super Hercules भारतीय वायुसेना द्वारा प्रयोग में लिया जा रहा विश्व का अत्यधिक उन्नत एयरलिफ्टर यानी वायुयान है। ये वायुयान बनाए जाते हैं तो संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा बनाए जाते हैं। भारतीय वायुसेना का विमान जो हवा से हवा में पुनः ईंधन भरने का कार्य करता है तो यह इल्यूशन I L अठहत्तर करता है, ध्यान रखेंगे। सुमेलित है तो इसमें देखेंगे अरिहंत परमाणु पनडुब्बी है, अवाक्स इसराइल विकसित फाल्कन वायुसेना हेतु है और एटलस सेंटोर तो अमेरिकी निम्न तापिकी रॉकेट है। भारत की पहली स्वदेशी सशस्त्र परमाणु पनडुब्बी है तो I N S Arihant है। अब नेक्स्ट देखिए, I N S Solki, I N S Sindhuvir, I N S Shishumar और I N S चक्र में से भारतीय नौसेना की नाभिकीय ऊर्जा द्वारा संचालित पनडुब्बी है तो I N S चक्र नाभिकीय द्वारा संचालित पनडुब्बी है। अब नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय नौसेना की पनडुब्बी है तो I N S Sindhu रक्षक। अग्नि वन प्रक्षेपास्त्र जिसका जुलाई 2004 में परीक्षण किया गया और उसकी मारक क्षमता 7000 किलोमीटर से अधिक है परंतु 2000 किलोमीटर से कम, ध्यान रखेंगे। एक स्वदेश निर्मित मिसाइल जिसकी मारक क्षमता 7000 किलोमीटर है का मारक द्वारा मार्च 2010 में सफल परीक्षण किया गया, इसका नाम है अग्नि वन है।
छोट कर दिए ना।
अब इसमें नेक्स्ट देखते हैं तो प्रमुख वैज्ञानिक एवं आविष्कार देखिए। तो J L Baird, J L Baird, G Broussac, Carl Benz और जेम्स पकल में से मशीन गन के आविष्कारक कौन थे? तो जेम्स पकल सभी जानते हैं कि मशीन गन के आविष्कारक थे जेम्स पकल। थर्मोस्कोप प्रारंभिक थर्मामीटर का आविष्कार किया था तो गैलीलियो ने। दूरबीन का आविष्कार किया गया था तो गैलीलियो द्वारा। माइक्रोस्कोप का प्रयोग किया गया था तो सूक्ष्म एवं पास की वस्तुएं देखने के लिए और उसे बड़ी करके देखा जाए। विश्व की विशालतम दूरबीन है तो आइस क्यूब है, ध्यान रखेंगे। और टाइपराइटर का सोल्स किए थे, रेडियो का मार्कोनी और सेफ्टी लैंप का डेबी। यह कोयले के खानों में काम करने वाला एक लैंप होता है रोशनी के लिए। उस समय की बात है जब विद्युत का आविष्कार नहीं हुआ था। विल्हेम रॉन्टजन ने आविष्कार किया था तो एक्सरे मशीन की। अपने बेटे के साथ भौतिकी के नोबेल पुरस्कार का सह विजेता था तो विलियम हेनरी ब्रेग। आविष्कारक और आविष्कार देखते हैं तो जॉन गुटेनबर्ग ने प्रिंटिंग प्रेस किया था और माइकल फैराडे ने डायनेमो का और अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने तो सभी जानते हैं टेलीफोन का किए थे। अब नेक्स्ट देखिए, भाप इंजन के आविष्कार किया था जेम्स वाट ने, टेलीफोन का आविष्कार किया था तो ग्राहम बेल ने, इलेक्ट्रिक बल्ब की खोज की तो थॉमस एडिसन ने, गैस इंजन की खोज की तो डेमलर ने, फाउंटेन पेन के आविष्कारक थे तो वाटरमैन सभी जानते हैं। रडार के आविष्कारक कौन थे तो रॉबर्ट वाटसन। अल्फ्रेड नोबेल ने आविष्कार किया था डायनामाइट का और इन्हीं के इन्हीं की याद में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है और इसकी शुरुआत की गई थी 1901 में पांच क्षेत्रों के लिए, उन्नीस सौ आपको सड़सठ में अर्थशास्त्र के लिए और उन्नीस सौ उनहत्तर में पहली बार प्रदान किया गया था अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार। अब नेक्स्ट देखिए, जे एल बेयर्ड का नाम जुड़ा हुआ है तो टेलीविज़न के आविष्कार से। लेजर का आविष्कार किया तो थियोडोर मेनन ने। पेनिसिलिन के आविष्कारक थे तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग और रेडियम का मैडम क्यूरी और चेचक का एडवर्ड जेनर। अब नेक्स्ट देखिए, सुमेलित है तो वैज्ञानिक और आविष्कार, तो डायनामाइट का किए थे अल्फ्रेड नोबेल, विकासवाद का सिद्धांत दिए थे चार्ल्स डार्विन ने और भाप इंजन का जेम्स वाट। नेक्स्ट देखते हैं, यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में पूछे जाने योग्य है। तो उपयुक्त में उनकी खोज के अनुसार कालानुक्रम व्यवस्थित कीजिए। तो इसमें डेट याद रहेगा तब, इसमें ध्यान रखना है कि डेट याद रहेगा तब इसमें होगा कि पहले हुआ था आपको डायोड का, उसके बाद हुआ था आपको ट्रांजिस्टर का, उसके बाद हुआ था एस एम डी का और उसके बाद इंटीग्रेटेड परिपथ आई सी चिप का जिसमें सिलिकॉन की परत होती है। ब्लैक होल के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था तो एस चंद्रशेखर ने और इस प्रतिपादन के लिए उन्नीस सौ तिरासी में इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। वैज्ञानिक एस चंद्रशेखर को नोबेल पुरस्कार मिला तो भौतिकी के क्षेत्र में नक्षत्र के प्रयोग किए थे।
वह वैज्ञानिक जिसने यह सिद्ध किया कि सूर्य के द्रव्यमान से एक बटा चार चार गुना कम द्रव्यमान वाले तारे मृत होकर श्वेत वामन तारे यानी व्हाइट ड्वार्फ्स बन जाते हैं, तो एस चंद्रशेखर ने। और चंद्रशेखर सीमा कितना माना इन्होंने? एक दशमलव चार चार। विज्ञान के जिस क्षेत्र में व्हाइट ड्वार्फ के बारे में सीखेंगे वह है खगोल शास्त्र। प्रकाश वैद्युत प्रभाव के आविष्कार करता थे हर्ट्ज। वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टीन प्रसिद्ध हैं, तो प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया तो प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए। आइंस्टीन के ई बराबर एम सी स्क्वायर समीकरण में सी घोतक है तो प्रकाश की गति का। अल्बर्ट आइंस्टीन निपुण थे तो वायलिन बजाने में। भौतिक में चतुर्थ आयाम का परिचय दिया था तो आइंस्टीन ने। अल्बर्ट आइंस्टीन के आपेक्षिकता या सापेक्षिकता भी कहीं रहता है कि समानता सिद्धांत के सिद्धांत के भविष्य कथन जिनका प्रायः समाचार के माध्यम से विवेचना होती है तो होती है वह प्रकाश गुरुत्व द्वारा प्रभावित होता है, ब्रह्मांड लगातार फैल रहा है और पदार्थ अपने चारों ओर के दिक्काल के विकुंचित वार्प करता है। मधुमक्खियों की भाषा की पहचान के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था तो के बी फ्रिश को ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, सर सी वी रमन को सी वी रमन को भौतिक का नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ 1930 में। अट्ठाईस फरवरी को <coughs> इन्हीं के जन्मदिन पर रमन प्रभाव के आविष्कार में स्मृति दिवस में विज्ञान दिवस मनाया जाता है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस अट्ठाईस फरवरी को मनाया जाता है। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी में जन्म शताब्दी मनाई गई सी वी रमन का। हाल ही में बना the man who knew infinity शीर्षक वाला चलचित्र आधारित है एस रामानुजन के जीवन पर, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, नवीन सापेक्षता सिद्धांत प्रतिपादक किया तो जे बी नर्लिकर ने। अब नेक्स्ट देखिए, भारत में परमाणु ऊर्जा का जनक कहा जाता है तो होमी जे भाभा को, होमी जहांगीर भाभा को होमी जहांगीर भाभा पुरस्कार दिया जाता है तो नाभिकीय ऊर्जा के क्षेत्र में विशेष योगदान के लिए। स्टीफन हॉकिंस थे <coughs> तो एक वैज्ञानिक थे, ध्यान रखेंगे। भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान दोनों विषयों में अनुसंधान किया तो जगदीश चंद्र बोस ने, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्रेस्कोग्राफ का आविष्कार किए थे यह, और जो पौधों में वृद्धि मापता है। अब नेक्स्ट देखिए, डॉक्टर राज रमन्ना नाभिकीय भौतिकी से संबंधित हैं और उसके बाद हैं डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन कृषि वैज्ञानिक थे, हरित क्रांति उन्नीस सौ सड़सठ में लाए थे। प्रो you are Rao तो अंतरिक्ष अनुसंधान, प्रो मेघनाथ साहा तो उष्मागतिकी एवं खगोल भौतिकी। भारत के प्रथम अंतरिक्ष उपग्रह आर्यभट्ट को डिजाइन करने वाले वैज्ञानिक जिनका 24 जुलाई आपको 2017 को निधन हो गया, नाम था तो प्रोफेसर you are Rao. Bharat में अणु बम के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका है तो राजा रमन्ना का। इस बात को आप ध्यान रखेंगे, कई बार एग्जाम में इसे पूछा गया है। अब नेक्स्ट देखिए, Hargobind Khorana, C V Raman, S Chandrasekhar, Jagdish Chandra Bose में नोबेल पुरस्कार विजेता नहीं है तो जगदीश चंद्र बोस नहीं है, तो आपको हरगोविंद खुराना को मिला था उन्नीस सौ अड़सठ में, सी वी रमन को मिला था आपको 1930 में, और उसके बाद एस चंद्रशेखर को मिला था कब, तो उन्नीस सौ तिरासी में। सभी को याद रखना है, भारतीय वैज्ञानिक हैं। हरगोविंद खुराना को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया तो प्रोटीन के संश्लेषण के लिए। प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किया था तो हर हरगोविंद खुराना ने। ऊष्मीय आयनन सिद्धांत एक महत्वपूर्ण then है तो एम एन शाह की। आधुनिक रसायन शास्त्र का जनक कहा जाता है तो एंटोनी लेवोजियर को ध्यान रखेंगे। और उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है विविध से। अब नेक्स्ट देखिए, इसमें ध्यान दीजिए, तो भौतिक की वह शाखा जिसमें अति सूक्ष्म कणों की चाल का अध्ययन किया जाता है तो क्वांटम मैकेनिक्स है। विज्ञान का क्षेत्र जो मानव एवं यंत्र के मध्य स्वचलन एवं संचार का अध्ययन करता है कहलाता है तो साइबरनेटिक्स। बहुचर्चित गॉड बहुचर्चित गॉड पार्टिकल है तो हिग्स बोसान है। अब नेक्स्ट देखिए, सुमेलित है तो प्रकाश फाइबर, प्रकाश तरंगे इसमें यूज होता है। एंड्रॉयड में मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है और बृहत हेड्रॉन कोलाइडर में गॉड पार्टिकल है और ला, लाल ग्रह में मंगल कहा जाता है, सभी जानते हैं। एंड्रॉयड चल दूरभाष प्रचालन पद्धति सिक्स पॉइंट जीरो का नाम है तो मार्शमैलो। समय मापन विज्ञान है तो होरोलॉजी। घर्षण एवं स्नेह का अध्ययन है तो ट्राइबोलॉजी। नेक्स्ट देखिए, वायुयान के विशेष रबर के टायरों को थोड़ा सुचालक बनाया जाता है, ध्यान रखेंगे। इसमें ऑप्शन दिया होगा, पहले उसी को देख लेते हैं कि इसमें ऑप्शन क्या दिया है, तो ध्यान रखेंगे उपयुक्त में कथन जो सत्य है केवल बी है, तो हम लोग बी को देखेंगे, बाकी को क्या जब असत्य है तो देखना है उसे। नेक्स्ट देखिए, तो प्रकाश की नीली तरंगे बैगनी तरंगों की तुलना में अधिक प्रकीर्ण होती है, जिसके कारण आकाश नीला दिखाई देता है, न कि बैगनी, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय भौतिकी प्रयोगशाला स्थित है नई दिल्ली में। राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला अवस्थित है पुणे में। Tata institute of fundamental research स्थित है तो मुंबई में। लेजर का पूर्ण रूप है, इसको ध्यान रखना है, एक एक शब्द को ध्यान रखिएगा क्योंकि पूछ दिया जाता है कि ए का अक्षर क्या होगा, ई का अर्थ क्या होगा, तो light amplification by stimulated emission of radiation होता है। फिर से light amplification by stimulated emission of radiation. Laser एक युक्ति है जिसके द्वारा उत्पन्न किया जाता है तो उद्दीप उद्दीपित विकिरण।
विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित दूरबीन वेधशाला है तो चिली में यूनिवर्सिटी ऑफ टोक्यो अटकामा वेधशाला है। चिली की राजधानी कहाँ है? सेंटियागो। चंद्रा एक्सरे दूरबीन का नाम रखा गया है तो सुब्रमण्यम चंद्रशेखर के सम्मान में। अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम अंतरिक्ष यात्री था तो यूरी गागरिन। यूरी गागरिन कब गया था? तो उन्नीस सौ इकसठ में। विश्व की सबसे पहली महिला अंतरिक्ष यात्री वेलेंटीना तेरेस्कोवा कब गई थी? यह तिरसठ में, दो साल बाद। चंद्रमा है एक उपग्रह है पृथ्वी का। न्यूक्लियर रिएक्टर टाइम बम के लेखक कौन है? देखिए इसको तो हंड्रेड परसेंट याद रखना है, तकाशी हीरोज हैं। नेक्स्ट देखिए, रिवाल्वर का आविष्कारक कोल्ट हैं, डायनामाइट का अल्फ्रेड नोबेल, शीतलता का न्यूटन के नियम से संबंधित है और दाब के नियम पास्कल हैं। वह युग्म जो साधारण टॉर्च सेल में टर्मिनलों को बनाता है तो जिंक कार्बन। जी I F का आशय है तो ग्राफिकल इंटरचेंज फॉर्मेट। जीपीएस प्रयुक्त होता है तो ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम के लिए ध्यान रखेंगे। जीपीएस का फुल फॉर्म याद रखना है कि ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम। जीपीएस तकनीक का उपयोग हो सकता है तो मोबाइल फ़ोन प्रचार, बैंकिंग प्रचार, पावर ग्रिडों के नियंत्रण में। एटीएम से तात्पर्य है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। श्याम बीबर है तो सौर विकिरण को जो इसके पास से प्रवाहित होते हैं उनका अवशोषण करता है। हाल ही में वैज्ञानिकों ने पृथ्वी से अरबों प्रकाश वर्ष दूर विशालकाय ब्लैक होलों के विलय का प्रक्षेपण किया। इससे गुरुत्वीय तरंगों का अभिज्ञान हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं, पुच्छल तारे की पूंछ की दिशा सदैव होती है तो सूर्य से दूर की ओर होती है। अत्यधिक घनत्व वाले नक्षत्रों को कहते हैं तो न्यूट्रॉन स्टार कहते हैं। भारत की संपूर्ण ऊर्जा उत्पादन में नाभिकीय ऊर्जा का प्रतिशत होता है तो लगभग एक दशमलव आठ होता है, ध्यान रखेंगे। और सबसे अधिक जो होता है आपको कोयला से होता है विद्युत उत्पादन भारत में। अब नेक्स्ट देखिए, इक्कीसवीं शताब्दी की वह तकनीक युक्ति जो लघुगणक लघुगणक के रूप में कमाल कर सकती है तो नैनो तकनीक। नैनो कण का आकार होता है तो एक एन एम से सौ एन एम के बीच होता है। एक कण जिसकी कम से कम एक बीमा दस घात माइनस सात मीटर से कम हो कहलाता है नैनो पार्टिकल कहलाता है। नैनो प्लग संबंधित है तो एक छोटे सुनने के यंत्र से। सत्य कथन है तो नैनो कण द्वारा साठ डेसिबल तक कम ध्वनि सुनाई देती है। नैनो टेक्नोलॉजी शब्द का प्रयोग नोरियो टानीगुची ने सर्वप्रथम उन्नीस सौ चौहत्तर में किया। अब नेक्स्ट देखिए, उसके बाद इसमें देखते हैं दोनों कथन सत्य है। तो नैनो टेक्नोलॉजी के द्वारा लक्ष्य युक्त औषधि प्रदान करना संभव कर दिया गया है, यानी कि target drug delivery. Nano technology gene उपचार में एक बड़ा योगदान दे सकती है। दोनों कथन क्या है? सत्य है स्वास्थ्य के संदर्भ में। अब नेक्स्ट देखिए, कार्बन नैनो ट्यूब में संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसमें ध्यान रखेंगे कि इनको मानव शरीर में औषधियों और प्रतिजनों के वाहकों के रूप में प्रयुक्त किया जा सकता है। इनका जैव रासायनिक संवेदकों में उपयोग किया जा सकता है, यह भी सही है और यह भी सही है। और कार्बन नैनो ट्यूब्स में जैव निम्नीकरणीय होती है, यह भी सही है। नेक्स्ट देखते हैं, ध्यान रखिएगा कि नैनो तकनीक में उपयुक्त उत्पादों उदाहरणों में नैनो तकनीक की चार पीढ़ियों को बढ़ते क्रम में व्यवस्थित कीजिए, यानी एक से चार के बीच में। तो ध्यान रखना है सबसे बढ़ते क्रम में एरोसोल हो जाएगा, उसके बाद आपको लक्षित दवाएं हो जाएगी, उसके बाद हो जाएगा थ्री डी नेटवर्किंग, उसके बाद हो जाएगा आणविक विनिर्माण। कथन देखते हैं, इसमें कथन कारण से तो निश्चित प्रश्न बनते रहे हैं। कथन कारण, अंतरिक्ष में मोमबत्ती जलाने पर ज्वाला उत्पन्न नहीं होती है, ठीक है। ज्वाला का अस्तित्व गुरुत्वाकर्षणीय के कारण होता है, दोनों सही है और स्पष्टीकरण भी है। भारहीनता की अवस्था में एक मोमबत्ती की ज्वाला का आकार हो जाएगा गोलाकार। एनरॉन शक्ति परियोजना है तो डाभोल कहाँ है? महाराष्ट्र में है, डाभोल महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट देखिए, हाइड्रोकार्बन विजन 2025 संबंधित है तो पेट्रोलियम उत्पादों के संरक्षण से। अब नेक्स्ट देखते हैं, इसमें निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो कथन कारण ध्यान रखेंगे, भारत के नाभिकीय नीति में निहित है कि वह अपने नाभिकीय संयंत्रों के अंतर्राष्ट्रीय इन्फेक्शन के लिए तैयार नहीं है, तो क्या है? सत्य है, ध्यान रखेंगे। भारत ने आणविक विस्तार संधि एनपीटी पर हस्ताक्षर करने से इनकार कर दिया है क्योंकि यह भेदभावपूर्ण है, तो कहाँ लिए हम हस्ताक्षर करेंगे। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित देशों पर विचार कीजिए। तो निम्नलिखित देशों पर विचार करना है, इसमें चीन, फ्रांस, भारत, इजराइल, पाकिस्तान। तो इसमें देखिए एक और दो हैं, यानी कि जो इसमें ध्यान रखेंगे एक और दो में आते हैं आपको चीन और फ्रांस। तो चीन और फ्रांस जो है कि उपयुक्त में से वह जो परमाणु संयंत्रों के अप्रसार विषयक संधि treaty on the non proliferation और न्यूक्लियर वेपन्स, जिसमें सामान्यतः परमाणु अप्रसार संधि nuclear non proliferation treaty NPT के नाम से जाना जाता है, कि मान्यता के अनुसार परमाणु शस्त्र संपन्न राज्य न्यूक्लियर वेपन्स स्टेट्स हैं। तो आप ध्यान रखेंगे यह आपको हो जाएंगे चीन और फ्रांस। अब नेक्स्ट देखते हैं, किसी देश की नाभिकीय पूर्तिकर्ता समूह के सदस्य बनने का परिणाम है कि इसकी पहुंच नवीनतम और सबसे कुशल परमाणु परमाणु प्रौद्योगिकियों तक हो जाएगी। परमाणु आपूर्ति समूह न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप का सदस्य नहीं है तो ईरान नहीं है। वह देश जिसने परमाणु आपूर्ति समूह द्वारा भारत पर प्रतिबंध हटाए जाने के पश्चात सर्वप्रथम भारत के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए, जिससे भारत को नागरिक परमाणु तकनीक की आपूर्ति की जा सकेगी, तो फ्रांस है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, नैनो हमिंग बर्ड है तो एक जेब के आकार का चालक रहित जासूसी वायुयान जिसका विकास संयुक्त राज्य अमेरिका में किया गया है। भारतीय विमान भारतीय विज्ञान कांग्रेस 2001 की विषय वस्तु थी तो खाद्य पोषण पर्यावरण सुरक्षा। सी एस आई आर का ग्रामीण विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी नवाचार पुरस्कार 2006 मिला तो सी एल आर आई को मिला, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, D S T, C S I R और आई सी एस एस आर तथा डी ए ई में विज्ञान और प्रौद्योगिकी से संबंधित संस्था नहीं है तो आई सी डबल एस आर नहीं है और बाकी D S T, C S I R और उसके बाद डी ए ई है। दोनों सही नहीं है, जब सही नहीं है तो समय बर्बाद क्या करना है। नेक्स्ट देखिए, स्वचालित कलाई घड़ियों में ऊर्जा मिलती है तो हमारे हाथ के विभिन्न संचलन से। अंतर्राष्ट्रीय ताप नाभिकीय प्रयोगशाला रिएक्टर परियोजना बनाई जाने वाली है तो दक्षिण फ्रांस में। ब्रिटेन के वैज्ञानिकों द्वारा निर्मित ग्रेविटी ट्रैक्टर है, ट्रैकर है तो एक अंतरिक्ष यान ऐसी यांत्रिकी के साथ जो क्षुद्र ग्रहों को पृथ्वी से टक्कर लेने से बचाएगा, यह ग्रेविटी ट्रैकर है। नेक्स्ट देखते हैं, एम्पटूथ, लुकोस्किन और नॉकडुर्ना एग्जिट में से वह पॉलीहर्बल उत्पाद जिसे रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ द्वारा विकसित नहीं किया गया है तो नॉकडुर्ना। अब उसके बाद देखते हैं इसमें ए और आर दोनों सही है, व्याख्या नहीं है तो इसमें ध्यान रखेंगे। अभिकथन है, कारण है तो सी ई आर एन यूरोपीय ऑर्गेनाइजेशन फॉर न्यूक्लियर रिसर्च विश्व में कणीय भौतिक शास्त्र की सबसे बड़ी प्रयोगशाला है, सही है। उपयुक्त संगठन में अस्तित्व में आने में दो वर्ष पूर्व स्थापित प्राविधिक निकाय के नाम का फ्रेंच संक्षेपीकरण है, ध्यान रखेंगे, दोनों सत्य है। नेक्स्ट देखते हैं, कभी-कभी समाचारों में देखा जाने वाला शब्द इंड ऑर्क है तो आर्कटिक क्षेत्र के वैज्ञानिक अध्ययन हेतु भारत की अंतर्जलीय वेधशाला अंडर वाटर ऑब्जर्वेटरी। अब नेक्स्ट देखते हैं, उसके बाद केवल एक देखिए सही है तो एन आई एफ केंद्रीय सरकार के अधीन विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग की एक स्वायत्त संस्था है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, भारत सरकार के डिजिटल इंडिया योजना का उद्देश्य है तो हमारे अनेक गांवों को इंटरनेट से जोड़ना तथा हमारे बहुत से विद्यालयों, सार्वजनिक स्थलों एवं प्रमुख पर्यटक केंद्रों पर वाईफाई का लाना। अब नेक्स्ट देखिए, डिजिटल हस्ताक्षर, तो डिजिटल हस्ताक्षर ध्यान रखिएगा तो इलेक्ट्रॉनिक दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक पद्धति है, सुनिश्चित करता है और मूल अंश अपरिवर्तित रहता है। उपयुक्त कथन में से केवल तीन सही है। अब नेक्स्ट देखते हैं, भारत की सभी एटीएम को जोड़ता है तो भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम, national payment corporation of India. Company प्रमुख कार्य क्षेत्र उत्पाद। सेवरान तेल से संबंधित है। ए टी एंड टी तो टेलीफोन इंटरनेट से संबंधित है। ए एम डी तो सूक्ष्म संसाधिक से है। और एन एनरकॉन तो पवन ऊर्जा से संबंधित है, एनरकॉन ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, अब नेक्स्ट देखिए इसमें तो दक्षिण गंगोत्री स्थित है तो अंटार्कटिका में। स्थापना कब हुआ था? तो उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था। दक्षिणी ध्रुवीय शोध के लिए स्थापित प्रथम भारतीय स्टेशन का नाम है तो दक्षिणी गंगोत्री। भारत द्वारा अंटार्कटिका में निर्मित तीसरा शोध स्टेशन कहलाता है भारतीय। स्थापना कब हुआ था? तो ध्यान रखेंगे 2012 में हुआ था, 2012 सही है। नेक्स्ट देखिए, आइसोबार से वायु दाब मापा जाता है, आइसोहाइट से ऊंचाई और आइसोहेलाइन से लवणता और आइसोबाथ से गहराई। किसी जल निकाय में घनत्व प्रवणता को दर्शाती है तो पिक्नोक्लाइन, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, जगुआर और डोर्नियर 228, सारथ बीएमपी 2 और मिंग 27 एम में से एक वायुयान नहीं है तो सारथ बीएमपी 2 नहीं है, बाकी जगुआर हैं। मैं आकाशगंगा का नागरिक हूँ, उक्त कथन का श्रेय दिया जाता है कल्पना चावला को निधन के बाद ही कहा गया था। प्रथम भारी प्रथम भारी पानी संयंत्र स्थापित किया गया है नांगल में। लौ हाइड्रोजन ऑक्सीजन नाइट्रोजन में से प्रकृति में अनुचुंबकीय है तो ऑक्सीजन क्या है? अनुचुंबकीय, सभी जानते हैं। लिथियम सोडियम फ्रेंसियम सीरियम में से कमरे के तापमान पर द्रव रूप में है तो फ्रेंसियम कमरे के ताप पर द्रव रूप में है। अब नेक्स्ट देखते हैं, लोहा निकेल कोबाल्ट एल्युमिनियम में से वह धातु जो चुंबक द्वारा आकर्षित नहीं होती है तो एल्युमिनियम चुंबक द्वारा आकर्षित नहीं होती है। निकेल कोबाल्ट क्रोमियम तांबा में से विद्युत चुंबकीय है तो तांबा क्या है? विद्युत चुंबकीय है। चुंबकीय सुई संकेत करती है तो उत्तर की तरफ संकेत करती है। टेप रिकॉर्डर की टेप लेपित रहती है तो फेरोमैग्नेटिक चूर्ण से। घड़ी में स्फटिक क्रिस्टल का कार्य आधारित है तो दाब विद्युत प्रभाव पर। नेक्स्ट देखिए, घड़ी में प्रयोग होने वाले क्वार्ट्ज क्रिस्टल होते हैं तो सिलिकॉन डाइऑक्साइड। किसी इलेक्ट्रिक घड़ी में लोलक घड़ी के लोलक के समतुल्य ऊर्जा होती है तो क्रिस्टलीय दोलित्र होती है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, द्रव क्रिस्टलों का सबसे महत्वपूर्ण प्रौद्योगिकीय अनुप्रयोग आंकिक प्रदर्शन है। और उसके बाद मोडेम एक ऐसी युक्ति है जो एक कंप्यूटर तथा फोन लाइन से जुड़ा होता है। नेक्स्ट देखते हैं, द्रव क्रिस्टल प्रयुक्त होते हैं तो कलाई घड़ियों में, प्रदर्शन युक्तियों में तथा पॉकेट कैलकुलेटरों में सुमेलित है। तो नेक्स्ट देखते हैं, National institute of oceanography Goa में है, समुद्र विज्ञान राष्ट्रीय संस्थान। और उसके बाद देखते हैं आपको Indian national centre for ocean information services यानी समुद्र सूचना सेवाओं का भारतीय राष्ट्रीय केंद्र हैदराबाद में है। और उसके बाद समुद्र प्रौद्योगिकी का राष्ट्रीय संस्थान चेन्नई में है। अंटार्कटिका अध्ययन केंद्र गोवा में सभी जानते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र तिरुवनंतपुरम में है। I S R O उपग्रह केंद्र है बंगलुरु में। एस एच आर केंद्र है श्रीहरिकोटा में और स्पेस एप्लीकेशन केंद्र है अहमदाबाद में, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं केंद्रीय उच्च तिब्बत अध्ययन संस्थान है वाराणसी में। इंदिरा गांधी विकास अनुसंधान संस्थान मुंबई में है। राष्ट्रीय मनोस्वास्थ्य एवं तंत्रिका विज्ञान संस्थान बंगलुरु में है। केंद्रीय अंग्रेजी विदेशी भाषा संस्थान हैदराबाद में है। Indian institute of नेचु-, naturopathy and yogic science स्थित है बंगलुरु में। अब नेक्स्ट देखते हैं भारत में इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड बेल इसरो के सहयोग से बनाता है तो गैलियम आर्सेनाइड सौर सेल सुमेलित है। तो केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान लखनऊ में, इसे तो आप हंड्रेड परसेंट ध्यान रखेंगे कि कई एग्जाम पूछा गया है। राकेट प्रक्षेपण केंद्र है तो थुम्बा तिरुवनंतपुरम। साइंस सिटी कोलकाता को कहते हैं। हाईटेक सिटी हैदराबाद को कहते हैं। अब नेक्स्ट देखिए विश्व की सबसे विशुद्ध घड़ी जो प्रति 300 मिलियन वर्षों में केवल एक, एक, केवल एक सेकेंड पीछे हो जाती है प्रयोग करती है तो एस्ट्रांशियम परमाणु का। एक कार्बन माइक्रोफोन सबसे श्रेष्ठ प्रयुक्त होता है तो टेलीफोन में। ग्रहों की गति के नियम प्रतिपादन किए थे जोहान्स केपलर। चुंबकीय अनुनाद बिंबीकरण आधारित है तो नाभिकीय चुंबकीय अनुनाद पर। अब नेक्स्ट देखते हैं चिकित्सा, चिकित्सा स्थितियों का निदान करने के लिए एम आ, एम आर आई तकनीक का उपयोग किया जाता है। चुंबकीय क्षेत्र, एक्स किरण, रेडियो तरंग तथा गामा किरण में से एम, एम आर आई में किसका उपयोग नहीं होता है तो एक्स किरण और गामा किरण का। माइक्रोवेव ओवन में जिस माइक्रोवेव ट्यूब का उपयोग होता है वह है तो मैग्नेट्रॉन ट्यूब। सोलेक्सा होता है सौर रिक्शा। साइटोट्रान ऐसा संयंत्र है जि-, जिससे उत्पन्न किया जाता है तो कृत्रिम मौसम, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं एशिया का प्रथम इंजीनियरिंग कॉलेज स्थापित किया गया था तो रुड़की में। भारत में मीट्रिक प्रणाली प्रारंभ की गई तो एक सात उन्नीस सौ सत्तावन को। टेकियान से तात्पर्य है प्रकाश की गति से तीव्र गति वाला कण। सुमेलित है व्यक्ति देखते हैं तो जॉन सी मेथर तो भौतिकी में नोबेल पुरस्कार 2006 के विजेता हैं। अब माइकल ग्रिफिन नासा के पूर्व प्रशासक हैं, ध्यान रखेंगे 2005 से 9 के बीच में रहे थे।
पॉल जी एलन तो माइक्रोसॉफ्ट के सह संस्थापक हैं और पियर्स सेलर्स अंतरिक्ष पदयात्री हैं। अब नेक्स्ट देखिए, लास्ट पेज है आपको। राजा रमन्ना के बारे में निम्न पर विचार कीजिए। तो आणविक उपकरण के परीक्षण करने वाले वैज्ञानिकों की टीम का वह निर्देशक अधिकारी थे, सही है। और उसके बाद 1975 में उन्हें पद्म विभूषण प्रदान किया गया था, ये भी सही है। 1990 में उन्हें रक्षा का संघीय राज्य मंत्री बनाया गया, ये भी सही है। और उन्हें the structure of music in the raga western system नाम की पुस्तक की लेखन किया, यह भी सही है। नेक्स्ट देखिए, वाटर जेट तकनीक का उपयोग किया जाता है तो खदानों के वेधन में। यह कोई सूचना टेलीफोन द्वारा डायल करके अन्यत्र टेलीविज़न स्क्रीन पर देखी या पढ़ी जा सकती है, उसे कहते हैं टेलीफैक्स। लेजर बीम का उपयोग होता है तो आँख, कैंसर, गुर्दे की पथरी आदि की चिकित्सा में। अब नेक्स्ट देखिए, सुमेलित है तो शुष्क बर्फ ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को कहते हैं। और जीन थेरेपी रक्त रोगों के उपचार होता है। और क्रायोनिक्स तो पुनर्जीवित करने हेतु जीवित पिंडों का जन्म होता है। और कोबाल्ट साठ कैंसर का उपचार होता है। नेक्स्ट देखिए, सत्य कथन है तो कार्बन मोनोऑक्साइड गैस से अधिक वायु प्रदूषण होता है। ऑटो हॉर्न से अणुबम की खोज की गई थी नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर। एटम बम के सिद्धांत का आधार है तो नाभिकीय विखंडन, और जो हाइड्रोजन बम होता है नाभिकीय संलयन पर होता है। 1945 में नागासाकी जापान में गिराए गए बमों में प्रयुक्त किया गया था विस्फोटक, तो प्लूटोनियम सभी जानते हैं। अब नेक्स्ट देखिए, आईफोन फोर एस की अनन्य विशेषताएं क्या है? तो इसमें थ्री जी, थ्री जी में आठ घंटे टॉक टाइम है और उसके बाद इसमें वाणी पहचानने वाला, बात करने वाला सहायक है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, इंटरनेट ऑफ थिंग्स भौतिक उपकरणों, वाहनों, घरेलू उपकरणों आदि का एक नेटवर्क है जिसकी सहायता से गृह स्वचालनीकरण संभव होता है तथा सुदूर निगरानी क्षमताएं उपलब्ध हो जाती है। प्रथम थ्री डी दूरदर्शन प्रसारण प्रायोगिक तौर पर प्रवृत्त किया गया तो अमेरिका में, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, उसमें देखते हैं आप थ्री डी मुद्रण का प्रयोग होता है तो ध्यान रखेंगे मिष्टान की चीज़ें बनाने में, जैव इलेक्ट्रॉनिकरण के निर्माण में, ऑटोमेटिव उद्योग में, पुनर्निर्माणकारी शल्यक्रम में और दंत यानी संसाधन प्रौद्योगिकी में। परिधेय प्रौद्योगिकी के संदर्भ में परिधेय उपकरणों द्वारा किया जा सकता है तो क्या किया जा सकता है? तो किसी व्यक्ति का अवस्थापन, लोकेशन निर्धारण, किसी व्यक्ति का निद्रा मॉनिटरिंग और श्रवण दोषयुक्त व्यक्ति की सहायता। नेक्स्ट देखिए, इसमें दोनों सही नहीं है, तो दोनों सही नहीं तो पढ़ना भी नहीं है। अब नेक्स्ट देखिए, खेत में फसल पर पीड़कनाशी छिड़कना, ध्यान रखेंगे। तकनीक के वर्तमान स्तर में उपयुक्त से गतिविधियों से जिन्हें ड्रोन के प्रयोग से सफलतापूर्वक किया जा सकता है, क्या? तो खेत में फसल पीड़कनाशी छिड़कना। सक्रिय ज्वालामुखी के मुखों का निरीक्षण करना ड्रोन से किया जा सकता है। और डीएनए विश्लेषण के लिए उत्क्षेपण करती हुई व्हेलों के श्वास के नमूने एकत्र करना सभी ड्रोन से किया जा सकता है। नेक्स्ट देखिए, ऊर्जा का रूपांतरण युक्ति प्रक्रम, तो ऊष्मा से वैद्युत ऊर्जा सौर सेल होता है, वैद्युत से ध्वनि ऊर्जा लाउड स्पीकर होता है, और द्रव्यमान से ऊष्मा नाभिकीय रिएक्टर होता है, और रासायनिक से ऊष्मा का प्रकाश ईंधन दहन होता है। पॉलीग्राफ टरबाइन रेडिएटर क्वाड्रेट युक्तियों में से मोटर गाड़ियों के इंजन को ठंडा करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है तो रेडिएटर को। वैज्ञानिक प्रबंधन के जनक हैं तो डब्ल्यू एफ डब्ल्यू टेलर, ध्यान रखेंगे। इस तरह से आपको पूरे भौतिकी समाप्त हो गया। इसका एक एक सीरीज को बताया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।